Hello friends, a very warm welcome to BodhisattvaPCS। आज से आठवीं कक्षा NCERT science शुरू हो रहा है। पहला चैप्टर है फसल उत्पादन एवं प्रबंधन। कि हम अपने जीविकोपार्जन के लिए या यूँ कहें पोषण के लिए हर एक जीव जंतु को पोषण की आवश्यकता होती है और हम कहाँ से प्राप्त करते हैं? फसल से प्राप्त करते हैं। तो जो शाकाहारी वगैरह लोग हैं मांसाहारी जंतुओं से प्राप्त कर लेते हैं और शाकाहारी लोगों के लिए ये फसल ही माध्यम है जो पेड़ पौधों के माध्यम से हम प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो फसल होता क्या है आपको पता होना चाहिए। जब एक ही जगह पे एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं ना, तो उसे फसल कहते हैं। ठीक है, जैसे गेहूं का फसल का मतलब क्या हुआ कि खेत में उगाए जाने वाले सभी पौधे गेहूं के हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट कुछ तथ्य है कृषि पद्धतियों के बारे में, और ये जो जिन तरीकों से हम कृषि करते हैं, फसल का उत्पादन करते हैं, वो कृषि पद्धतियां कहलाती हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा, आज से इसमें बताया गया है कि दस हजार ईसा पूर्व मनुष्य घुमंतु थे और भोजन के लिए, आवास के लिए यहाँ से वहाँ घूमते रहते थे, अपना मतलब जीवन यापन करते रहते थे। धीरे धीरे इन्होंने फसलों की कृषि शुरू कर दी, मतलब फसल उत्पादन शुरू कर दिया और एक स्थान पे रहने लगे। इस इस तरीके से कृषि का प्रारंभ हुआ। ठीक है, इसमें आगे बताया गया है भारत की विविधता के बारे में कि भारत ही बहुत विविधतापूर्ण, यदि जलवायु परिस्थितियों से देखें तो बहुत ही विविधतापूर्ण देश है। ऑब्वियस नॉर्थ का कोई और आ, मतलब वहाँ का जलवायु कंडीशन है, साउथ का कुछ और है, सेंट्रल इंडिया का कुछ और है, ईस्ट का कुछ और है, वेस्ट का कुछ और है। इतना बड़ा देश और जलवायु विविधता अभी होना जो है लाजमी है। ठीक है, ऑब्वियस। लेकिन आप यदि देखो तो अनेक तरीके की फसल का उत्पादन किया जाता है देश के विभिन्न विभिन्न भागों में। लेकिन यदि मुख्य रूप से यदि बांटने की कोशिश करें तो पूरा जो हम फसल उगाते हैं उसको दो तरीकों से बांट सकते हैं। दो तरीकों में, दो पार्ट में, खरीफ फसल और रबी फसल। खरीफ फसल जिन्हें वर्षा ऋतु में बोया जाता है, जून से सितंबर तक वर्षा ऋतु होती है, आपको पता है। और रबी फसल जिन्हें शीत ऋतु में उगाया जाता है, अक्टूबर से मार्च तक जो है ये रबी फसल का सीजन है। ठीक है, तो खरीफ फसलों के उदाहरण हैं, यहाँ से प्री में क्वेश्चन अराइज होता है, धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली, कपास इत्यादि खरीफ फसल के उदाहरण हैं। वहीं रबी की बात करें तो गेहूं, चना, मटर, सरसों और अलसी, ये सब रबी फसल के उदाहरण हैं। ठीक है, अब देखिए, अब फसल उत्पादन करने को लेके कई सारी पद्धतियां हैं। मुख्यतः हम सबसे पहले फसल बुआई से पहले हम क्या करते हैं, मिट्टी तैयार करते हैं, उसके बाद बुआई करते हैं। फसल प्रॉपर रूप से उसका उत्पादन हो, वो फले फूले, उसके लिए खाद और उर्वरक डालते हैं। खाद और उर्वरक दोनों अलग अलग चीज़ है, मैं बताऊंगा। उसके बाद सिंचाई का उपयोग होता है। फसल को ऑब्वियस पानी की आवश्यकता होती है, हमें भी जीवन के लिए पानी चाहिए ना, तो फसलों के लिए भी यही चाहिए। फिर खरपतवार जो एक्स्ट्रा फसल के अलावा उग जाते हैं, जो फसलों के लिए हानिकारक होते हैं, तो उनकी सुरक्षा के लिए हम रसायन का उपयोग करते हैं या हाथ से निराई वगैरह करके जो है उस अनुवांछित पौधों को या खरपतवार को बाहर निकालते हैं। उसके बाद कटाई करी जाती है, हार्वेस्टिंग और भंडारण किया जाता है। तो पहला है इसका सबसे पहले मिट्टी तैयार करना। तो मिट्टी तैयार करना इंपॉर्टेंट है। ऑब्वियस ये एक प्रैक्टिकल है, एग्रीगेरियन सोसाइटी से हम आते हैं, लगभग सब लोग खेती देखे ही होंगे। तो सबसे पहले फसल को उगाने से पहले मिट्टी तैयार करा जाता है, ये प्राथमिक चरण है। इसमें क्या करा जाता है, मिट्टी को पोला बनाया जाता है। देखिए मतलब NCERT ना हार्डी हिंदी लिखता है, पोला का मतलब लूज करते हैं, मिट्टी को हम लूज करते हैं, मुलायम करते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें जब मुलायम मिट्टी रहती है, लूज मिट्टी रहती है, तो पौधे के जड़ें जो है ना गहराई तक जा सकती हैं, और जब गहराई तक जब जाएंगी तो ये श्वसन भी आसानी से कर सकती हैं लूज मिट्टी। तो इसी तरीके से पहले लूज मिट्टी करा जा, मिट्टी को लूज करा जाता है, उसके बाद पौधों की उसमें रुपाई और बुआई जो कुछ भी होता है करा जाता है। ठीक है, जो लूज मिट्टी होती है, that means loose soil होता है, मिट्टी में रहने वाले केंचुओं और सूक्ष्म जीवों की वृद्धि करने में भी सहायता प्रदान करता है। और जब ये वृद्धि करते हैं तो ये किसानों के मित्र कहे जाते हैं। ये करते क्या है, मतलब ये अपने तरीके से जो है नेचुरली मिट्टी के पलट पलटते रहते हैं, पोला बनाते रहते हैं। आपको पता है केंचुआ मिट्टी खाता है और फिर उसको एक मतलब मिट्टी को ही आ, वो कर देता है, परित्यक्त कर देता है अपने शरीर से, जो उर्वरक होती है। तो ऐसे ऐसे करके मिट्टी को बहुत ही मुलायम बनाते हैं ये लोग, जिसे हम किसान मित्र भी बोलते हैं। और तथा जब ये मर भी जाते हैं तो ये ह्यूमस के तरीके से जो है इनका यूज मिट्टी में होता है। तो ये बहुत ही आवश्यक है। मिट्टी में खनिज, जल, वायु, कुछ सजीव होते हैं। इसके अतिरिक्त मृत पौधे और जंतु भी मिट्टी में पाए जाते हैं। पाए जाने वाले जीवों द्वारा अपघटित होते हैं। इस प्रक्रम में मृत जीवों में पाए जाने वाले पोषक मिट्टी में निर्युक्त होते हैं और ये पोषक पौधों द्वारा अवशोषित कर दे। मतलब कहने का मतलब ये है कि जो जीव जंतु छोटे छोटे कीड़े मकोड़े केंचुए वगैरह रहते हैं, मान लो ये मर जाते हैं, तो अपघटन जब उनका होता है तो इनमें इनमें विद्यमान जो भी पोषक तत्व होते हैं वो मिट्टी में ही तो परित्यक्त हो जाते हैं, सॉइल में परित्यक्त हो जाते हैं। जब ये सॉइल में परित्यक्त हो जाते हैं तो ये पौधों के द्वारा इनका अवशोषण होता है और पौधों का पोषण होता है। ठीक है, देखिए इसमें मिट्टी में ये बताया गया है कि मिट्टी को लूज करना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऊपरी परत में कुछ सेंटीमीटर की मिट्टी ही पौधों की वृद्धि में सहायक होती है। इसे उलटने पलटने और पोला करने, that means loose करने से पोषक पदार्थ ऊपर आ जाते हैं और पौधे इन पोषक पदार्थों का उपयोग कर लेते हैं। अतः मिट्टी को उलटना पलटना एवं पोला करना फसल उगाने के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। बच्चों वाली बात आपने सीख ली, ठीक है। अब मिट्टी को जो उलटना पलटना एवं पोला करना, ये प्रक्रिया जो है जुताई कहलाती है, टिलिंग बोलते हैं पोला करना को, ठीक है। अब कृषि औजार इसमें दिया गया है कि किन किन तरीकों से हम मिट्टी को पोला करते हैं, मिट्टी को लूज बनाते हैं, कुदाली, हल, सैप्ट, ये सारी चीज़ें आप देख लेना, इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है।
फिर यहाँ पे बुआई की बात आती है। बुआई, अब फिर जब बुआई भी अपने अपने तरीकों से लोग करते हैं और जो उनके पास साधन होता है, ये बीज बोने का पारंपरिक तरीका है। ये हल के यहाँ पे एक की प्रकार की आ, मतलब ये कंटेनर होता है, इसमें बीज डाल देते हैं किसी भी फसल का और ये यहाँ से पाइप से जुड़ा होता है, जैसे जैसे बैल आगे बढ़ते हैं और ये पाइप का एक सिरा इसमें मिट्टी में धंसा होता है, गिरते रहता है। तो ऐसे पारंपरिक तरीके ये सीड ड्रिल जो है ट्रैक्टर से उपयोग करके इसी मिट्टी मिट्टी में फसलों की बुआई होती है। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसे क्वेश्चन अराइज नहीं हो सकता है। यहाँ पे देखो, यहाँ बात करें खाद एवं उर्वरक मिलाना, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने के लिए अक्सर उसमें खाद एवं उर्वरक बना मिलाया जाता है। होता क्या है कि हम फसल दर फसल उत्पादन करते रहते हैं मिट्टी में। अब मान लीजिए कि एक इसको कुछ ऐसे तरीके से समझ सकते हैं कि जब हम दिन भर काम करेंगे तो हमारे शरीर की एनर्जी लूज हो जा, हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। तो फिर उसको हम एनर्जाइज करने के लिए क्या करते हैं, भोजन की आवश्यकता पड़ती है, भोजन खाते हैं। इसी तरीके से मिट्टी से मिट्टी को मिट्टी में उर्वरता उर्वरता भी इसी तरीके से आप समझ सकते हो। होता क्या है कि हम आ, किसान जो है फसल दर फसल उत्पादित करते रहते हैं, तो क्या होता है तो मिट्टी की जो उर्वरा शक्ति होती है वो कम होती जाती है और उस उर्वरा शक्ति को सस्टेन करने के लिए, फिर से बहाल करने के लिए खाद एवं उर्वरक का प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ पे खाद एवं उर्वरक में आपको बहुत लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं और यहाँ से क्वेश्चन अगर अराइज हो तो ह्यूमन एरर के चांसेज भी बहुत अधिक होते हैं। तो ध्यान में रखना खाद एवं उर्वरक में अंतर। खाद क्या है? खाद एक कार्बनिक जैविक पदार्थ है, ठीक है। जैसे पौधे, जंतुओं का अवशिष्ट हो गया, गोबर वगैरह हम ले जाके रख देते हैं ना, उससे जो निर्माण होता है वो खाद का निर्माण होता है। वर्मी कंपोस्ट हमने देखा था पिछली कक्षा में, छठी कक्षा में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, जैविक खाद है, होती हैं, एक कार्बनिक पदार्थ होता है, ठीक है। और वहीं रसायन मतलब ये उर्वरक क्या होता है, ये रासायनिक पदार्थ होता है जो विशेष पोषकों से समृद्ध होता है। और ये खाद से कैसे भिन्न होता है, क्योंकि उर्वर उर्वरक जो है फैक्ट्रियों में उत्पादन होता है इसका। और इस उर्वरक के कुछ उदाहरण हैं urea, ammonia, sulphate, super sulphate, potash, NPK, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम आते हैं। अब उर्वरक के उपयोग से किसानों को गेहूं, धान, मक्का जैसी फसलों की अच्छी उपज होती है, प्राप्त होती है ऑब्वियस। लेकिन उर्वरकों का जब हम अधिक उपयोग करते हैं ना, तो मिट्टी की उर्वरता में भी कमी आ जाती है। इसके साथ साथ यह जल प्रदूषण का भी स्रोत बन जाते हैं, ठीक है। तो लोग क्या करते हैं, मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए या तो उसमें खाद डालते हैं जो ऑर्गेनिक खाद वगैरह होते हैं, या दो फसलों के बीच गैप छोड़ देते हैं। मान लीजिए एक धान का फसल करा, गेहूं के टाइम पे छोड़ दिया, तो उससे क्या होती है, उर्वरता जो है मिट्टी की गेन हो जाती है, ठीक है। इसके साथ साथ इसमें आगे बताया गया है कि खाद के उपयोग से मिट्टी के गठन मतलब टेक्सचर टेक्सचर और जल अवशोषण क्षमता में वृद्धि होती है। इससे मिट्टी के सभी पोषकों की प्रतिपूर्ति हो जाती है, ठीक है। मिट्टी में पोषकों की प्रतिपूर्ति का एक अन्य तरीका है क्रॉप रोटेशन, फसल चक्रण। अब ये क्या होता है, एक फसल के बाद खेत में दूसरे किस्म की फसल एकांतर क्रम में उगाकर इसे किया जा सकता है। बहुत लोग कर, क्या करते हैं, अपने खेतों में गन्ना बो दिए, फिर गन्ना काटे, फिर गन्ना, फिर गन्ना, फिर गन्ना। तो इससे क्या हो, ये फसल चक्रण का उदाहरण नहीं है। मान लीजिए कि आपको गेहूं बो दिए, धान बो दिए, नाइट्रोजन उन्होंने अवशोषित कर लिया आपके आप, आपके खेत के सॉइल से, तो आप क्या करोगे, अगले सीजन में आप अपने खेतों में जो है फसली जो लेग्यूम प्रजाति के पौधे होते हैं, that means जो दलहनी पौधे होते हैं, उनको मतलब उसमें डाल दोगे। उसमें होता क्या है, नाइट्रोजन फिक्सेशन हो जाएगा। आपको पता है राइजोबियम बैक्टीरिया हमने पढ़ा है पिछली कक्षा में, ये फलीदार that means leguminous पौधों की जड़ों में ग्रंथिकाओं में पाए जाते हैं और वायुमंडलीय नाइट्रोजन का ये स्थिरीकरण करते हैं। तो इस तरीके से नाइट्रोजन की प्रतिपूर्ति हो जाएगी। और ये उर्वरक और खाद का अंतर है, इसे देख लेना। खाद के लाभ क्या क्या हैं, इंपॉर्टेंट है। मिट्टी की जलधारण क्षमता में वृद्धि होती है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ से क्वेश्चन अराइज हो सकता है, बहुत ही नॉर्मल है ना, आप देख रहे होगे कि ये बहुत ही नॉर्मल है, खाद के क्या क्या लाभ हैं, लेकिन ये जो है मिट्टी की जलधारण क्षमता में वृद्धि होती है, यदि कोई थ्रो कर दे आपके सामने और आपने पढ़ नहीं रखा होगा पहले से, तो ये आप कंफ्यूजिंग हो कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना, इसीलिए NCERT का बहुत महत्व है और इसीलिए मैं लाइन बाय लाइन पढ़ा रहा हूँ। बहुत लोगों को लग रहा होगा कि क्या लाइन बाय लाइन हम खुद नहीं पढ़ रहे हैं, लेकिन आपको हाईलाइट करने के लिए और आपका थोड़ा बहुत जितना भी समय ये लगता है क्लास को मतलब फिगर आउट करने में और क्लास को पूरा करने में, तो वो जो है अटेंटिव रहते हो और आप जो मेन पॉइंट होता है वहाँ पे आपका फोकस होता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना कि खाद के उपयोग से मिट्टी की जल धारण क्षमता में वृद्धि होती है, मिट्टी भुरभुरी और संरंध्र हो जाती है, इसके कारण गैस विनिमय जो है सरलता से होता है, गैस एक्सचेंज सरलता से होता है। क्यों? क्योंकि मिट्टी भुरभुरी होती है और इसमें रंध्रता होती है। इससे मित्र जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि होती है, जैविक खाद से मिट्टी के का गठन भी सुधरता है, टेक्सचर सुधरता है। फिर बात आ, आ जाती है सिंचाई की। सिंचाई एक महत्वपूर्ण मतलब आयाम है फसल उत्पादन में। यदि देखिए हमें भी जीवन के लिए जल की आवश्यकता होती है, उसी तरीके से फसलों को जीवन के लिए जल की आवश्यकता होती है। पौधों में लगभग 90 फीसदी जल होता है, ठीक है। और ये भी आपको पता होना चाहिए कि बीजों का अंकुरण जो है शुष्क स्थिति में नहीं हो सकता, तो जल में इसका घुला होना मतलब जल की आवश्यकता होती है। इसके साथ साथ इसमें बताया गया है कि जल के घुले हुए पोषक, जल में जो है घुले हुए पोषक का स्थानांतरण पौधों के प्रत्येक भाग में होता है। होता क्या है कि पौधे के जो जड़ होते हैं जल, और जल में घुले हुए जो खनिज पदार्थ वगैरह होते हैं, पोषक पदार्थ होते हैं, वो जल के माध्यम से ही अवशोषित करते हैं और जल के द्वारा ही ये पौधों के विभिन्न हिस्सों में जाता है। तो ये जल जो है पौधों के लिए भी इम्पोर्टेंट है। निश्चित अंतराल पर खेत में जल देना सिंचाई कहलाता है। सिंचाई का समय और बारंबारता फसलों और मिट्टी एवं ऋतु पर जो है निर्भर करती है, ठीक है। तो ये हो गया सिंचाई। सिंचाई के बहुत सारे पारंपरिक तरीके हैं। स्प्रिंकल विधि, यह विधि वहाँ पे उपयोग की जाती है जहाँ पे असमतल भूमि होता है, ठीक है, मतलब ऊबड़ खाबड़ भूमि होती है जहाँ पानी एक मतलब तल में नहीं बह सकता, तो स्प्रिंकल सिस्टम का उपयोग होता है। वहीं ड्रिप सिस्टम, इस विधि से जल की बूंदें सीधे पौधों की जड़ों में गिरता है। फलदार पौधे, बगीचे, वृक्षों को पानी देने का यह सर्वोत्तम तरीका है। इससे पौधों को बूंद बूंद करके जल प्राप्त होते रहता है और पानी भी बर्बाद नहीं होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर खरपतवार से सुरक्षा के लिए या तो हम निराई करते हैं, निराई मतलब खर हटाने की, खरपतवार हटाने की प्रक्रिया है, ठीक है। और ये जो खरपतवार होते हैं पौधों के लिए हानिकारक होते हैं, क्योंकि उन उनका जो उनको पोषक पदार्थ मिलना चाहिए ये खुद अवशोषित कर लेते हैं। रसायनों के उपयोग से भी खरपतवार नियंत्रण किया जा सकता है, जिन्हें खरपतवार नाशी बोलते हैं, जैसे टू टू फोर डी ये खरपतवार नाशी है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। फिर बात आ, आ जाती है हार्वेस्टिंग की। कटाई करते हैं, फसल पक जाने के बाद उसको काटना जो है हार्वेस्टिंग की प्रक्रिया है। हाँ, ये हार्वेस्टर के द्वारा भी किया जाता है। देखिए थ्रेसिंग, जैसे हम मतलब अनाज के डंठल से अनाज निकालना, ये क्या कहलाती है, थ्रेसिंग कहलाती है। हमने देखा था, हमने विनोइंग भी देखा था, हवा के माध्यम से फसल और उसमें जो भूसी होती है उसको सेपरेट करना, ठीक है। इसके बाद भंडारण की आवश्यकता पड़ती है, तो भंडारण के लिए गांव में देखा होगा डेहरी, पता नहीं आप इस शब्द से वाकिफ हो गए या नहीं, मिट्टी का बनाया जाता था कंटेनर पहले, अम, मतलब गांव में अधिकतर लोग इसका उपयोग करते थे। हर एक घर में ये मिट्टी का कंटेनर जिसे डेहरी बोला जाता था, बनाया जाता था, ठीक है। धीरे धीरे अब बखार बन बनने लगा है, जो बांस के आ, बांस के उपयोग से बना जाता है। फिर आ, स्टील वाला जो कंटेनर उसका उपयोग होने लगा, जिसे हम साइलो बोलते हैं। बड़े पैमाने पे इसके बीज भंडारण या वैसे फसलों का भंडारण किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। इसके साथ साथ पशुपालन क्या है, देखिए बड़े पैमाने पर जब पशुओं को पाला जाता है, उनके भोजन, आवास और देखभाल की जाती है, तो उसे पशुपालन बोलते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि मिट मछली स्वास्थ्य के लिए अच्छा आहार है। इसमें मछली से कॉड लीवर तेल मिलता है, जिसमें विटामिन डी की अधिक मात्रा होती है। तो ये सारी चीज़ें हमने देखा। कृषि पद्धतियाँ, पशुपालन, फसल उर्वरक, भंडार गृह, कटाई, सिंचाई, खरीफ, खाद, हल, रबी, बीज, साइलो, बुआई, भंडारण, थ्रेसिंग, खरपतवार, खरपतवार नाशी और फटकना वगैरह, ये सारी चीज़ें देखा। तो ये देख लेना, इसमें जो भी सारांश है। हम मिलते हैं अगली कक्षा में इवनिंग में करंट अफेयर्स के साथ। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। आज हम पढ़ने वाले हैं छोटकू छोटकू जीव के बारे में, जिन्हें हम अपने नेकेड आई से नहीं देख सकते, जिन्हें साइंटिफिक रूप में कहा जाता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, that means सूक्ष्म जीव। हाँ, ये सूक्ष्म जीव कुछ तो हमारे लिए लाभदायक होते हैं और कुछ हानिकारक होते हैं। इस पूरे चैप्टर में इन्हीं के बारे में दिया गया है। काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बीपीएससी का फेवरेट है, यूपीपीसीएस का फेवरेट है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। तो watch this video from beginning to the last. और हाँ, हम चैप्टर के मतलब वीडियो लेक्चर के साथ साथ चैप्टर का पीडीएफ भी सेंड कर दे रहे हैं, क्योंकि आपको रिवीजन करने में आसानी होगी। बहुत लोगों के पास बुक नहीं है जो पीडीएफ से ही रिवीजन करते थे, तो पिछले टेस्ट में उनकी शिकायत थी कि सर एक दिन में पूरा बुक रिवाइज नहीं हो सकता तो मार्क्स कम आ रहे हैं टेस्ट में, तो इसीलिए उनकी शिकायत को दूर करने के लिए या कहीं वो बहाने मार रहे हैं इसको दूर करने के लिए मैं लगे हाथ पीडीएफ भी सेंड कर दे रहा हूं, ठीक है। तो वीडियो लेक्चर देखना जिसमें इन शॉर्ट मैं सारी चीजें आपको समझा देता हूं, क्या क्या आप इसमें क्लिक बीट हैं, क्या आपको देखने चाहिए, याद रखने चाहिए, और उसके बाद आप पीडीएफ नोट से रिवीजन कर लेना। काफी इंपॉर्टेंट है सिक्स टू टेंथ एनसीईआरटी, इसीलिए हम इस पूरे चैप्टर को chapter wise line by line हम कवर कर रहे हैं पूरे बुक्स को, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सूक्ष्म जीव, जैसा कि मैंने बताया कि मित्र और शत्रु दो, दोनों होते हैं। सूक्ष्म जीव होते क्या हैं, जिन्हें हम इतने छोटे छोटे होते हैं कि हम अपने नेकेड आई से उन्हें देख नहीं सकते, आवर्धक लेंस वगैरह की, सूक्ष्मदर्शी वगैरह की आवश्यकता पड़ती है, जिसकी सहायता से हम देखते हैं, ठीक है। देखिए, यदि आ, हमने देखा, आप, आपने प्रैक्टिकल किया होगा अपने हाई स्कूल में, इंटर वगैरह में, तो हमने बहुत सारे आ, मतलब सूक्ष्मदर्शी की सहायता से, आवर्धक लेंस की सहायता से हमने सूक्ष्म जीव देखे हैं। ऑब्वियस, चाहे वो सरकारी स्कूल की बात करें या प्राइवेट स्कूल की बात करें, तो दही में जो लैक्टोबैसिलस होता है उसको तो जरूर लोग दिखाते हैं उस बैक्टीरिया को, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सूक्ष्म जीवों को चार मुख्य भागों में बांटा जा सकता है, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ और शैवाल, ठीक है। जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ और शैवाल, ये सूक्ष्म जीवों के चार वर्ग हैं जिनमें सूक्ष्म जीवों को रखा जाता है, ठीक है। देखिए, विषाणु भी, जिन्हें हम वायरस बोलते हैं, कोविड नाइन्टीन का वायरस कितना खतरनाक था आपने देखा, ये भी सूक्ष्म जीव होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, परंतु वे अन्य सूक्ष्म जीवों से भिन्न हैं क्योंकि वे केवल परपोषी में ही गुणन करते हैं। अर्थात यदि जीवाणु की बात करें तो जीवाणु पौधों और जंतु कोशिका में गुणन करते हैं। देखिए यहाँ, ये यहाँ पे ना, ये जीवाणु नहीं होनी चाहिए, इन्होंने गलत यहाँ पे प्रिंट कर दिया है, विषाणु होनी चाहिए, ठीक है, विषाणु, ठीक है, यहाँ पे विषाणु होगा। तो यहाँ पे विषाणु सूक्ष्म जीव होते हैं, परंतु वे अन्य सूक्ष्म जीवों से भिन्न हैं, वे केवल परपोषी में ही गुणन करते हैं। अर्थात विषाणु, यहाँ पे विषाणु सही कर लेना, पौधे और जंतु कोशिकाओं में गुणन करते हैं। यहाँ पे विषाणुओं का नीचे यहाँ पे, यहाँ पे देखो, ये विषाणु का ये कितना खतरनाक विषाणु का फिगर दिया गया है, ठीक है। तो इसे ध्यान में रखना। देखिए एनसीईआरटी में भी, हिंदी मीडियम में भी गलतियां होती हैं, तो इसको पहचानना भी आना चाहिए, ठीक है। कुछ सामान्य रोग जैसे जुकाम, इन्फ्लुएंजा जिस, जिसे फ्लू भी कहते हैं अमूमन तौर पे, एवं अधिकतर खांसी विषाणु के द्वारा होते हैं, और कुछ विशेष रोग जैसे कि पोलियो, खसरा भी विषाणु के वायरस, मतलब विषाणु that means virus के द्वारा होते हैं। तो ये हमने विषाणु के बारे में जाना। इसके साथ साथ इसमें बताया गया है कि अतिसार, मलेरिया प्रोटोजोआ के कारण होता है। ऑब्वियस इंपॉर्टेंट है। यहाँ से ये जो स्टेटमेंट है ना, यहाँ से कई बार बीपीएससी के द्वारा या अन्य गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, सबके लिए इंपॉर्टेंट है साइंस तो ऑब्वियस। तो यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि मलेरिया किसके द्वारा होता है, तो प्रोटोजोआ के कारण होता है। अतिसार भी प्रोटोजोआ के कारण होता है। वहीं टाइफाइड या क्षय रोग, जिसे टीबी भी बोलते हैं, ट्यूबरकुलोसिस, ये जीवाणु के द्वारा होते हैं, ठीक है, जीवाणु के द्वारा होने। ये स्पाइरल जीवाणु देख देख रहे हो, ये छड़नुमा जीवाणु का यहाँ पे दिया है, यहाँ पे शैवाल के कुछ मतलब फिगर दिए हुए एग्जाम्पल दिया गया है, क्लेमाइडोमोनास और स्पाइरोगाइरा, ठीक है। इसके बाद प्रोटोजोआ के ये उदाहरण अमीबा और पैरामीशियम। यहाँ पे राइजोपस जो ब्रेड मोल्ड होता है, आप ब्रेड में देख रहे हैं, ब्रेड यदि सड़ता है तो उस पर फंगस टाइप के आ जाते हैं, तो भी ब्रेड मोल्ड होता है। ये कवक में पेनिसिलियम और एस्पार्जिलस, आपने देखा, राइजोपस, पेनिसिलियम और एस्पर्जिलस, ये सब कवक के उदाहरण हैं। इसके साथ साथ ये विषाणु ये भयानक तरीके से दिखाने की कोशिश करी गई है, ठीक है। और सूक्ष्म जीव रहते कहाँ हैं? देखिए सूक्ष्म जीव एक कोशिक भी हो सकते हैं, जैसे कि जीवाणु और कुछ शैवाल एवं प्रोटोजोआ, तथा बहुकोशिक भी रहते हैं। ये कहीं भी रहते हैं, हमारे इन्वायरमेंट में कहीं भी, इवन if हमारे शरीर में भी रहते हैं, हमारे मुंह में भी रहते हैं। तो ये कुछ लाभदायक होते हैं और कुछ हानिकारक होते हैं, उनके अनुसार ये इनका इनका अपना जो है स्थान है। अब सूक्ष्म जीव और मनुष्य के संबंधों के बारे में देख लेते हैं। सूक्ष्म जीवों का हमारे जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका है, ये हमारे लिए काफ़ी लाभदायक होते हैं। जैसे कि देखिए मित्रवत सूक्ष्म जीव की बात करें तो बहुत सारे ऐसे खाद्य पदार्थ होते हैं जिस जो सूक्ष्म जीवों के द्वारा ही हमारे लिए तैयार किया जाता है। जैसे दही, ब्रेड, केक बनाने में सूक्ष्म जीवों का उपयोग करा जाता है। प्राचीन काल में अल्कोहल बनाने के लिए भी सूक्ष्म जीवों का प्रयोग किया जाता है। इसमें अल्कोहल बनाने की विधि भी दी गई है, तो आप घर पे बैठ के अल्कोहल मत बनाने लगना बबुआ, क्योंकि ये <laughs> बिहार जो है ड्राई स्टेट है, यहाँ पे अल्कोहल बनाना, बेचना और कंज्यूम करना दोनों मतलब सारा चीज़ बैन है, तो आपको सजा हो सकती है और आप एग्जाम भी नहीं दे पाओगे, ठीक है। तो प्रैक्टिकल मत करने लगना, कुछ लोग खुरापाती दिमाग के होते हैं, कहते हैं कि चलो प्रैक्टिकल करते हैं, तो प्रैक्टिकल मत करना, ठीक है। पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए भी इनका उपयोग होता है। ऑब्वियस आप देखे होंगे कि जो जैविक अवशिष्ट पदार्थ होते हैं ना, उनको फेंक दो तो वो अपघटित हो जाते हैं, मतलब डिकम्पोज हो जाते हैं। वो किन के बदौलत होते हैं? वो बैक्टीरिया के बदौलत होते हैं my dear friend, ठीक है। तो यही सारी चीजें दी गई हैं। और कुछ जीवाणुओं का उपयोग औषधि उत्पादन और कृषि में मृदा में उर्वरता वृद्धि के लिए भी उपयोग किया जाता है। आपने प्रीवियस कक्षा में पढ़ रखा है, that mean जब छठी और सातवीं कक्षा में हमने देखा नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या होता है, ये बैक्टीरिया के बदौलत ही होता है। इसके साथ साथ दही और ब्रेड का बनना, दही में अनेक सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं जिनमें लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु प्रमुख हैं, ठीक है। जो अच्छा यहाँ पे एक क्लिक बीट है, यदि क्वेश्चन एनालिटिकल वे में और घुमा के पूछे ना तो आप गलत कर सकते हो कि दही में यदि यहाँ पे लिख दे कि दही में केवल लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु पाए जाते हैं, तो केवल जो है ना ये अतिरेक शब्द है। ऑब्वियस केवल केवल जिस स्टेटमेंट में लिखा हो उसके 99% फीसदी चांस ये होता है कि वो गलत होते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है दही में अनेक पर मतलब सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं, अनेक माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, जिसमें लैक्टोबैसिलस जो है, लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया प्रमुख है, ठीक है। तो यही लैक्टोबैसिलस दही, दूध से दही बनाने में सहायता करता है। तो ये ध्यान में रखना, केवल लैक्टोबैसिलस नहीं पाए जाते हैं, अनेक तरीके के पाए जाते हैं, लेकिन लैक्टोबैसिलस प्रमुखता से पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये क्लिक बिट दिमाग जिंदा रख के ये सारी चीजें पढ़ना, केवल यहाँ से फैक्ट्स गैदर करने की कोशिश में मत पढ़ना, ये जो घुमा घुमा के चीजें लिखी गई हैं ये सारी चीजें पढ़ना, इसीलिए तो मैक्सिमम लोगों का गलत हो रहा है। और देखिए पिछला टेस्ट में किसी ने पचासी मार्क्स को मतलब टच नहीं किया था, सौ क्वेश्चन थे, सातवीं कक्षा का एनसीईआरटी सब छक रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज को आप ध्यान में रखना। देखिए जीवाणु एवं यीस्ट चावल के आटे के किण्वन में सहायक होते हैं, जिसमें इडली और डोसा बनता है। तो ये यही इसमें प्रैक्टिकल दिखाया गया है कि मैदा ले लीजिए, इसमें यीस्ट का या, या खमीर का कुछ पाउडर इसमें चुटकी डाल दीजिए, आटा गूंद के छोड़ दीजिए, आधे घंटे एक घंटे में आप ऐसा देखोगे। ऐसा क्यों होता है? यीस्ट तीव्रता से जनन करके श्वसन के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड उत्पादित करते हैं और गैस के बुलबुले खमीर वाले मैदे का आयतन बढ़ जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड उत्पादित करेंगे तो वो उसी में रहेगा ना, आटे में रहेगा, तो इसीलिए आटे का आयतन जो है बढ़ता जाता है, ठीक है। सूक्ष्म जीवों का वाणिज्यिक उपयोग भी होता है। बड़े स्तर पर अल्कोहल, शराब और एसिटिक एसिड के उत्पादन में सूक्ष्म जीवों का प्रयोग होता है। जौ, गेहूं, चावल, फलों, फलों के रसों में उपस्थित प्राकृतिक शर्करा में यीस्ट द्वारा अल्कोहल और शराब का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। अब इसमें दिया गया है कि आप 500 सौ एम एल का बीकर लेके तीन चार भाग तक जल भरिए, दो तीन चम्मच चीनी घोलिए और इसमें एक चम्मच यीस्ट पाउडर डालिए और चार से पाँच घंटों के लिए गर्म स्थान पर रख दीजिए और पाँच घंटे के बाद उसे सूंघ के देखिए, आपको बेहोशी आएगी, ठीक है। तो ये गंध किसकी होती है? अल्कोहल की होती है। चीनी के अल्कोहल में परिवर्तन करने की यह प्रक्रिया किण्वन अथवा फर्मेंटेशन कहलाता है। फर्मेंटेशन की खोज किसने की थी? लुईस पाश्चर ने करा था अठारह सौ सत्तावन में <clears throat> किण्वन की खोज, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। अब सूक्ष्म जीवों का औषधीय उपयोग भी होता है। सूक्ष्म जीव का उपयोग करके हम अपने बहुत सारे रोगों को दूर करते हैं अपने शरीर से या जंतुओं के शरीर से, तो ध्यान में रखना। आपने जब भी आप बीमार होते हो तो अक्सर अक्सर डॉक्टर जो है पेनिसिलिन का इंजेक्शन देते हैं या कोई अन्य एंटीबायोटिक कैप्सूल देते हैं जो आपको स्वस्थ होने में सहायता प्रदान करता है। ये बीमारी पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देती है अथवा इनकी वृद्धि को रोक देती है। इस प्रकार की औषधि को प्रतिजैविक या एंटीबायोटिक बोलते हैं। आजकल जीवाणु और कवक में अनेक प्रतिजैविक औषधियों का उत्पादन हो रहा है, मतलब जीवाणु और कवक से स्टेप्सोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन और एरिथ्रोमाइसिन नामक सामान्य रूप से उपयोग किए करे जाने वाले एंटीबायोटिक हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से कई बार प्रीवियसली प्रश्न पूछा जा चुका है कि इनमें से कौन से प्रतिजैविक हैं, ठीक है, तो इसमें ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछा जाता है, प्रीवियसली बहुत बार प्रश्न, प्रश्न पूछा जा चुका है। तो ये एक एक जो भी अंडरलाइन किया है ना, सारा पार्ट्स इसका इंपॉर्टेंट है। इसमें आगे बताया गया है, एक फैक्ट्स है कि 1929 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने जीवाणु रोगों से बचाव हेतु संवर्धन पर प्रयोग कर रहे थे और इन्होंने ही इसी प्रयोग के दौरान पेनिसिलिन बनाई थी। ठीक है, तो पेनिसिलिन किसने बनाई थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। ठीक है, पशु आहार और कुक्कुट आहार में भी प्रतिजैविक मिलाए जाते हैं। इनका उपयोग पशुओं में सूक्ष्म जीवों का संचरण रोकना और प्रतिजैविक का उपयोग उपयोग कुछ पौधों के रोग नियंत्रण के लिए भी किया जाता है। ठीक है, देखिए अमूमन होता क्या है कि आजकल देखे होंगे गांव में बहुत झोला छाप डॉक्टर होते हैं। इनको एक्चुअली उनको झोला छाप नहीं करना कहना चाहिए, मतलब प्रैक्टिस कहीं करते हैं, किसी डॉक्टर के साथ कुछ दिन रहते हैं और फिर अपना मतलब झोला और जो भी दवा दारू है बेचने लगते हैं। ये होता क्या है कि आपने ऑब्वियस देखा होगा सर्दी जुकाम और फ्लू जब हो जाता है तो लोगों को प्रतिजैविक दे देते हैं। तो लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि सर्दी जुकाम और फ्लू जो है प्रतिजैविक से ठीक नहीं होता है, ये विषाणुजनित रोग होते हैं। ठीक है, तो एंटी वायरल कोई यदि टैबलेट दिया जाए तो वो ज़्यादा लाभदायक होगा, न कि प्रतिजैविक। ठीक है, तो ये एक गलत ट्रेंड है जो हमारी सोसाइटी में चलता है। ठीक है, अब वैक्सीन की बात करते हैं। वैक्सीन मतलब टीका, सबको टीका पड़ा होगा बचपन में। जब रोग कारक सूक्ष्म जीव हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं तो उनसे लड़ने के लिए हमारा शरीर प्रतिरक्षी उत्पन्न करता है और शरीर को यह स्मरण भी रहता है कि वही सूक्ष्म जीव अगर हमारे शरीर में पुनः प्रवेश करता है तो उसे किस प्रकार लड़ा जाए। अतः यदि मृत अथवा निष्क्रिय सूक्ष्म जीवों को स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में प्रविष्ट कराया जाए तो शरीर की कोशिकाएं उसी के अनुसार लड़ने के लिए प्रतिरक्षी उत्पन्न करके रोग कारक को नष्ट कर देती हैं। यह प्रतिरक्षी हमारे शरीर में सदा के लिए बना रहता है तथा रोग कारक सूक्ष्म जीव से हमारी सदा के लिए सुरक्षा होती है। इस प्रकार टीका कार्य करता है। ठीक है, तो टीका कैसे कार्य करता है आपने देख लिया। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके का आविष्कार किया था 1798 में। तो ये सारे क्लिक बीट हैं जो आपको याद रहना चाहिए। फिर यहाँ पे मिट्टी की उर्वरता में वृद्धि, कुछ जीवाणु और नील हरे शैवाल वायुमंडलीय नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं मिट्टी में, जिससे मृदा में नाइट्रोजन का संवर्धन होता है और यहाँ से उर्वरता की वृद्धि होती है और पौधे मृदा का अवशोषण कर, मृदा से नाइट्रोजन का अवशोषण करके जो उनका फ्रूट्स होता है उसमें प्रोटीन वगैरह का निर्माण करते हैं। ठीक है, कि साइनोबैक्टीरिया नील हरित शैवाल आपने देखा होगा। फिर पर्यावरण का शुद्धिकरण भी ऐसे बैक्टीरिया के द्वारा ही किया जाता है, आप सबको पता है। अब हानिकारक सूक्ष्म जीव जो हमारे शरीर के लिए, हमारे लिए हानिकारक हैं या किसी न किसी प्रकार से, उनके बारे में देख लेते हैं। That means जो हमें रोग ग्रसित करते हैं। तो रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवों को रोगाणु अथवा रोगजनक कहते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव भोजन, कपड़े, चमड़े की वस्तुओं को संदूषित कर देते हैं, जिसे हमें नुकसान होता है। मनुष्य में रोगकारक सूक्ष्म जीव के बारे में देखो। मनुष्य में रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीव श्वास, द्वारा पेयजल भोजन के द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं और संक्रमित व्यक्ति अथवा जंतु के सीधे संपर्क में आने पर भी रोग का संचरण हो जाता है, हो सकता है। सूक्ष्म जीवों द्वारा होने वाले ऐसे रोग जो एक संक्रमित व्यक्ति से स्वच्छ व्यक्ति में वायु, जल, भोजन और कायिक संपर्क द्वारा फैलते हैं, संचरणीय रोग कहलाते हैं। मतलब किसी माध्यम से एक सूक्ष्म जीव से मनुष्य के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं तो ये आ, आ, ये संचरणीय रोग कहलाते हैं। जैसे हैजा, सामान्य सर्दी जुकाम की बात करें, चिकन पॉक्स, क्षय रोग, ये आ, क्या है, संचरणीय रोग कहलाते हैं, इन्हें संचरणीय रोग कहते हैं, ठीक है। कुछ कीट एवं जंतु ऐसे भी हैं जो रोग कारक सूक्ष्म जीवों के रोग वाहक का कार्य करते हैं। जैसे घरेलू घरेलू मक्खी कहीं सड़े गले स्थान पे बैठी तो वहाँ पे जो मतलब विषाणु वगैरह हैं या जीवाणु हैं जो मनुष्य के लिए हानिकारक है, उनके शरीर में चिपक जाते हैं और वहीं मक्खी जब आपके खुले खाने पे आके बैठ जाती है तो उसका ट्रांसफर कर देती है उन जीवाणुओं को आपके खाने में। तो यदि कोई खाता है तो यदि ऐसा कुछ होता है कि मक्खी कहीं गंदा स्थान पे बैठी है, आके आपके खाने पे बैठ जाती है, तो खाने वाले व्यक्ति बीमार भी पड़ सकता है। अब बात इसमें कर लेते हैं, इसमें बताया गया है कि मादा एनफिलीज ये दिखाया गया है, मच्छर का एक अन्य उदाहरण है। मच्छर प्लाज्मोडियम का वाहक है। प्लाज्मोडियम क्या है? मलेरिया परजीवी। मादा एडिज की बात करें तो मच्छर डेंगू के वायरस का वाहक है, ठीक है। हम मलेरिया अथवा डेंगू का नियंत्रण किस प्रकार कर सकते हैं? आपने आसपास सफाई करके कूलर, टायरों, फूलदानों आदि में जहां भी जल को एकत्र एकत्र है वहां जल एकत्र न होने दें। ये सारे उप, मतलब उपयोग के द्वारा, उपचार के द्वारा इस माध्यम से जो है हम मलेरिया को रोक सकते हैं। अब देखिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट सूक्ष्म जीव दिए हुए हैं और उनसे होने वाले रोग, क्षय रोग जीवाणु के द्वारा होता है, खसरा virus, chicken pox virus, polio virus, हैजा जीवाणु, टाइफाइड जीवाणु, hepatitis A virus, malaria protozoa के माध्यम से होता है। तो ध्यान में रखना, इसे बचाव का भी उपयोग दिया गया है। जंतुओं में रोग कारक जीवाणु, जंतु में भी रोग होता है जीवाणुओं के माध्यम से। रॉबर्ट कोच ने 1876 में बैसिलस एंथ्रेक्स नामक जीवाणु की खोज की जो एंथ्रेक्स रोग का कारक है, ठीक है। एंथ्रेक्स मनुष्य एवं मवेशियों में होने वाला भयानक रोग है जो जीवाणु द्वारा होता है। गाय में खूर और मुंह का रोग वायरस के द्वारा होता है। बहुत सारे पौधों में रोग उत्पन्न करने वाले भी सूक्ष्म जीव होते हैं, जैसे नींबू कैंकर किससे होता है? जीवाणु से होता है। गेहूं में रस्ट पादप रोग है, किसके होता है? कवक से होता है। भिंडी की पीत किससे होती है? वायरस से होती है, ठीक है। तो ये याद रखना। फूड पॉइजनिंग भी आ, क्या होता है? सूक्ष्म जीवों के माध्यम से होता है। सूक्ष्म जीवों द्वारा संदूषित भोजन करने से खाद्य विषाक्तन हो सकता है, जिसे फूड पॉइजनिंग बोलते हैं। हमारे भोजन में उत्पन्न होने वाले सूक्ष्म जीव कभी-कभी विषैले पदार्थ उत्पन्न हो करते हैं और यह भोजन को विषाक्त कर देते हैं, जिसके सेवन से व्यक्ति भयंकर रूप से रोगी हो सकता है या कभी-कभी उसकी मृत्यु भी हो सकती है।
खाद्य परिरक्षण, खाद्य को प्रिजर्व करने में भी सूक्ष्म जीवों का उपयोग होता है जो हमारे लिए सहायता प्रदान करते हैं। अब हम देख लेते हैं खाद्य परिरक्षण के बारे में। देखिए, खाद्य परिरक्षण की अनेक विधियां हैं, रासायनिक उपाय के द्वारा भी करा जाता है। आप घरेलू में दे मतलब घरेलू उपयोग देखे होंगे कि जब अचार वगैरह को प्रिजर्व करने के लिए उसमें तेल और नमक मिलाया जाता है, नमक का द्वारा परिरक्षण किया जाता है। इसके साथ साथ चीनी के द्वारा जैम, जेली और स्क्वैश का परिरक्षण किया जाता है। तेल एवं सिरके के द्वारा भी परिरक्षण किया जाता है। सब्जियां, फल, मछली, मांस आदि का परिरक्षण इस विधि के द्वारा किया जाता है। गर्म एवं ठंडा करके जिस विधि को पाश्चरीकरण बोलते हैं, इसमें होता क्या है कि दूध में ऑब्वियस आपने देखा है कि बहुत सारे मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं, सूक्ष्म जीव रहते हैं। तो यदि दूध को 70 डिग्री सेल्सियस पर 15 से 30 सेकंड तक गर्म करते हैं और फिर एकाएक ठंडा कर देते हैं तो उसमें सूक्ष्म जीवों की वृद्धि रुक जाती है और वो सुरक्षित हो जाता है, उसके सारे सूक्ष्म जीव मर जाते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ नाइट्रोजन फिक्सेशन देखते हैं, अगला हमारा टॉपिक है। लेग्यूम पौधों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सहायक होता है। और स्मरण कीजिए कि लेग्यूम राइजोबियम लेग्यूम पौधों की ग्रंथिकाओं में रहते हैं, जैसे सेम और मटर, जो एक सहजीविता का उदाहरण है। और कभी-कभी तड़ित विद्युत के द्वारा भी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है आ, मिट्टी में, तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। फिर यहाँ पे नाइट्रोजन चक्र की बात करी गई है कि नाइट्रोजन कैसे आ, मतलब वायुमंडल से, मान लीजिए कि क्या होता है नाइट्रोजन चक्र को इन शॉर्ट में समझाऊं, आपको पता होना चाहिए कि 78% नाइट्रोजन गैस है हमारे वायुमंडल में, सबसे अधिक इसी की मात्रा है। मान लीजिए तड़ित के द्वारा नाइट्रोजन फिक्सेशन हो जाता है मिट्टी में, वहाँ से पौधों के द्वारा उनका अवशोषण होता है, आ, उससे क्या होता है, पौधे प्रोटीन वगैरह का निर्माण करते हैं, उसको मनुष्य खाता है, फिर उसको परित्यक्त करता है, या पौधे जो प्रोटीन बनाते हैं नाइट्रोजन अपने आप में ऑब्जर्व करते हैं, फिर यदि वो मर जाएं तो मिट्टी में ही मिल जाते हैं, तो उसे नाइट्रोजन निर्मुक्त होकर फिर वायुमंडल में चला जाता है। तो वैसे ही ये नाइट्रोजन चक्र का उदाहरण है जिसे नाइट्रोजन जो है हमेशा फिक्स रहता है। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखना, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी शैवाल, प्रतिजैविक, प्रतिरक्षी जीवाणु, वाहक, संक्रामक रोग, किण्वन, कवक, लैक्टोबैसिलस, सूक्ष्मजीव, नाइट्रोजन चक्र, नाइट्रोजन स्थिरीकरण, पाश्चरीकरण, रोगजनक, परिरक्षण, प्रोटोजोआ, राइजोबियम, टीका, विषाणु और यीस्ट। हेलो फ्रेंड्स, जब आपके मम्मी पापा कहते हैं कि चलो हम तुम्हारे लिए नए कपड़े खरीद दें, तो आपके चेहरे पे मुस्कान दौड़ जाती है, आप प्रफुल्लित हो जाते हैं। ऑब्वियस ह्यूमन नेचर है, सब खुश हो जाते हैं। लेकिन हम यहाँ पे बात करेंगे साइंटिफिक टेम्परामेंट की, साइंटिफिक टेम्परामेंट की और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू की। आपने कभी सोचा कि जो ये आप कपड़े पहनते हो किस तरीके के फाइबर से बना हुआ है? जी हाँ, आज का चैप्टर इसी के बारे में है। फाइबर्स दो तरीके के होते हैं। हमने छठी कक्षा और सेवेंथ कक्षा में हमने पढ़ा था फाइबर्स के बारे में, तो जो बेसिक है वो आपका क्लियर हो चुका होगा और आज के चैप्टर में हम एडवांस चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। Class eight chapter number three NCERT science संश्लेषित रेशे that means synthetic fibre और प्लास्टिक के बारे में पढ़ने वाले हैं। इंपॉर्टेंट है। देखिए, एग्जामिनेशन में हमेशा कहता हूं कि केवल पढ़ने लिखने से नहीं होगा, आपकी ऑब्जर्वेशन क्षमता जो है काफ़ी डेवलप होनी चाहिए। वर्तमान का जो कंटेम्प्रेरी डिमांड है बीपीएससी का, इस लिहाज से तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि 68 बीपीएससी मेंस में आपने देखा होगा कि सारी चीज़ें ऑब्जर्वेशन पे आधारित थी, करंट पे आधारित थी, तो आपका ऑब्वियस बेसिक तो क्लियर होना ही चाहिए, basic static topic from NCERT, और उसके ऊपर आप करंट को इंटरलिंक करके अपना एडवांस लेवल बना लो, ठीक है। ये बहुत ही ज़रूरी है if you are serious aspirants, तो ये बात आप समझो। और हाँ देखिए, एन NCERT पढ़ना लाइन बाय लाइन बच्चों वाली चीज़ थोड़ा सा मोनोटोनस होता है, तो यहाँ पे कुछ मज़ा हो सकता है कि बहुत लोगों को आनंदित महसूस ना हो, लेकिन डिसिप्लिन्ड वे में आपको पढ़ना जरूरी है, क्योंकि क्वेश्चन यहीं से आएंगे मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। इक्के दुक्के भले इधर उधर से पूछ दे तो वो बात है, वो बात अलग है, लेकिन 99% फीसदी NCERT से ही साइंस के क्वेश्चन आएंगे, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। तो हम बात करेंगे सिंथेटिक फाइबर की। सिंथेटिक फाइबर क्या है? देखिए, ऑब्वियस नेचुरल फाइबर के बने कपड़े पहनते हैं, जैसे कॉटन का कपड़ा हो गया, हम रेशम पहनते हैं, खादी का, तो ये सब नेचुरल फाइबर्स हैं जो पौधों से प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। संश्लेषित फाइबर क्या है, सिंथेटिक फाइबर क्या है? ऑब्वियस ये मानव निर्मित है, तभी तो सिंथेटिक की बात करी जा रही है, मानव निर्मित है। और इसमें क्या करा जाता है कि कुछ रसायनों को जोड़ के, उनके एलिमेंट्स को, उनके इकाइयों को, यूनिट्स को जोड़ के पॉलीमर का निर्माण करा जाता है। और एक अतः एक पॉलीमर या बहुलक बहुत सी इकाइयों को दोहराने से बनता है, मतलब कई सारे इकाइयों को आपस में मिला के, जैसे हमारे कई सारे सेल्स को मिला के हमारे शरीर का निर्माण होता है, इसी तरीके से ये बहुलक का निर्माण होता है। और इसी बहुलक का हम उपयोग जो है सिंथेटिक मतलब फाइबर बनाने में उपयोग करते हैं, ठीक है। तो सारे जो सिंथेटिक फाइबर हैं वो पॉलीमर हैं एक ना एक तरीके से। तो बहुलक प्रकृति रूप में, लेकिन आपको लग, लगेगा जो पॉलीमर्स होते हैं क्या वो हमेशा मानव निर्मित होते हैं? बिल्कुल नहीं, प्रकृति में भी तो पाए जाते हैं। जैसे कपास का एक बहुलक जिसे सेलुलोज बोला जाता है, सेलुलोज बड़ी संख्या में ग्लूकोज इकाइयों द्वारा निर्मित होता है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखना, क्वेश्चन यहीं से अराइज होगा। सारे जो छोटे छोटे क्लिक बीट्स हैं ये इंपॉर्टेंट है। आ, तो watch this video from beginning to the last, और उसके बाद लाइन करके अंडरलाइन करके जो मैं चैप्टर प्रोवाइड कराता हूँ उसको भी आपको रिवाइज करना इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं पहला कई तरीकों का, ये बीपीएससी का फेवरेट टॉपिक है, आए दिनों यहाँ से क्वेश्चन पूछ रहा है, तो प्री में एक क्वेश्चन रहना ही रहना है, एक से दो प्रश्न है, ठीक है। तो संश्लेषित रेशों के प्रकार, पहला है रेयॉन। देखिए, 19वीं शताब्दी के अंतिम छोर पर वैज्ञानिकों को रेशम समान गुणों वाले रेशे प्राप्त करने में सफलता प्राप्त हुई। इस प्रकार का रेशा काष्ठ लुगदी के रासायनिक उपचार से प्राप्त किया गया, मतलब जो मतलब काठ का लुगदी होता है ना, ब्लॉक्स होते हैं, उन्हीं के रस, उन्हीं पे केमिकल वगैरह डाल के इसे प्राप्त किया गया। और यह रेशा रेयॉन अथवा कृत्रिम रेशम, that means artificial रेशम कहलाया। यदि रेयॉन प्राकृतिक स्रोत, यद्यपि रेयॉन प्राकृतिक स्रोत काष्ठ लुगदी से प्राप्त किया जाता है, यह एक मानव निर्मित रेशा है क्योंकि उसमें केमिकल यूज होता है उसको बनाने में, ठीक है। रेयॉन को कपास के साथ मिलाकर बिस्तर की चादरें बनाने, उनके साथ मिलाकर कालीन या गलीचा बनाने वगैरह में उपयोग होता है। तो रेयॉन क्या है आपने देख लिया। फिर नायलॉन की बात करें, नायलॉन एक मतलब दूसरा आर्टिफिशियल रेशा है, फाइबर है। 1931 में बिना किसी प्राकृतिक कच्चे माल, that means पौधे या जंतुओं की सहायता लिए इसका, इसका मतलब इसे बनाया गया था, ठीक है। इसका निर्माण कोयले, जल, वायु से किया गया। यह प्रथम रूप से संश्लेषित पूर्ण रूप से जो सिंथेटिक फाइबर कहा जाएगा वो नायलॉन था। तो क्वेश्चन यहाँ से अराइज हो सकता है कि पूर्ण रूप से प्रथम संश्लेषित फाइबर कौन सा है, तो वो नायलॉन है। तो नायलॉन की बहुत सारी चीज़ें उपयोग में होती हैं, कर्टन, कपड़े, जुराबे, रस्से, तंबू, दांत साफ करने का ब्रश, कारों की सीट के पट्टे, स्लीपिंग बैग वगैरह वगैरह। क्या चीज़ नहीं बनती है नायलॉन से। रस्सियाँ बनाई जाती हैं बहुत सारे इसके थ्रेड्स को मिला के, ठीक है। तो ये आपने देख ला, देख लिया। अगला है पॉलिएस्टर और एक्रेलिक, इंपॉर्टेंट है। देखिए BPSC, BPSC, UPPSC, UPSC, MPPSC, JPSC सब में पूछता है, सारे आयोग का ये फेवरेट टॉपिक है, तो ध्यान में रखना। एक प्रश्न होता ही होता है साइंस से इस, इस चैप्टर से, ठीक है। तो पॉलिस्टर एक अन्य प्रकार का संश्लेषित फाइबर है, that means synthetic fibre है। इस रेशे से बने कपड़े में आसानी से सिलवटें नहीं पड़ती और चमकीले भी होते हैं। यह सपाट रहता है, शरीर पे छिछले छिछले से मतलब ऐसे लगता है कि ये गिर जाएंगे, फिसले फिसले से महसूस होते हैं। अतः यह वस्त्र जो है सामग्री हेतु उपयोग ही पदार्थ है और इसका उपयोग जो है कमीजें बनाने अन्य परिधान में होता है। टेरिलॉन एक अन्य लोकप्रिय पॉलिस्टर है। तो पॉलिस्टर का एक दूसरा मतलब रूप है टेरिलॉन, इसको ध्यान में रखना। इससे बहुत महीन रेशों में खींचा जा सकता है जिन्हें फिर किसी अन्य तंतु सामान बुना जा सकता है, मतलब इसका उपयोग किसी अन्य सामान को बनाने में किया जा सकता है। फिर पैट की बात करें, पीईटी पॉलीएथिलीन टर्थलेट, ठीक है, ध्यान में रखना। यह बहुत ही सुपरिचित प्रकार का पॉलिएस्टर है। इसका उपयोग बोतलें, बर्तन, फिल्म, तार और अन्य बहुत से उपयोगी उत्पादों के निर्माण में होता है। तो ये बर्तन वगैरह के निर्माण में क्या होता है, पॉलीएथिलीन टर्थलेट, कुछ ज़्यादा ही ट था ये उपयोग किया गया, टोंग ट्विस्टर हो गया एक तरीके से, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखना।
एस्टर क्या है? एस्टर वो, माफ कीजिएगा, एस्टर एक तरीके का रसायन है जो फलों को उसकी गंध प्राप्त करता है। हम सर्दियों में स्वेटर पहनते हैं तो स्वेटर किस तरीके से बना होता है? स्वेटर जो है ये संश्लेषित रेशे से तैयार किए जाते हैं, इसे एक्रेलिक कहा जाता है। ठीक है, इसका भी उपयोग बहुत तरीके से होता है। संश्लेषित रेशे that mean जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं, गर्म करने पर पिघल जाते हैं और ये वास्तव में संश्लेषित रेशों का एक हानिकारक गुण है। यदि इसका ड्रॉबैक्स देखा जाए जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं, तो ये मान लीजिए कोई व्यक्ति कपड़ा पहन के उसको शरीर में घटना घट गई, कोई आग उग लग गया तो वो चिपक जाता है। ठीक है, पिघल के जलते नहीं है, पिघल के चिपक जाता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा कष्टदायक होता है और आपदाजनक हो जाता है। तो इसीलिए प्रयोगशाला अथवा रसोई घर में कार्य करते समय जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं उनके वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। ठीक है, सभी जो सिंथेटिक रेशे होते हैं पेट्रोलियम मूल के कच्चे माल, जिसे पेट्रो रसायन कहा जाता है, से विविध प्रक्रमों द्वारा तैयार किए जाते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लिक बिट है, इसे ध्यान में रखना। अब यहाँ पे जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं उनके गुण धर्म के बारे में बताया गया है। आ, तो ये आप देख लेना, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। टिकाऊ होते हैं, चमकीले होते हैं, ये सारी चीज़ें हम जानते ही हैं, डेली उपयोग करते हैं। फिर बात आती है प्लास्टिक की, प्लास्टिक की। तो प्लास्टिक जो है संश्लेषित रेशे की तरह प्लास्टिक भी एक पॉलीमर है। सभी प्लास्टिकों में इकाइयों की व्यवस्था एक ही प्रकार की नहीं होती, कुछ एक रेखीय होती है और अन्य जो है क्रॉसबद्ध होते हैं, एक दूसरे से क्रॉस सेक्शन में जुड़े होते हैं। जो इकाई होती है ना प्लास्टिक की, उसकी बात करा जा रहा है बहुलक के निर्माण के लिए। ठीक है, तो ये रेखीय पैटर्न हो गया और ये क्रॉसबद्ध पैटर्न हो गया। तो इसे क्या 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 नहीं बनता है आपके घर में, सारी चीज़ें इसी से बनी होती हैं। कुर्सी, हम बच्चों के खिलौने, ग्लास, नहाने का मग्गा, फिर आ, मतलब टब वगैरह, बाल्टी वगैरह सब पॉलिस्टर का उपयोग करके बनाया जाता है, प्लास्टिक का उपयोग करके बनाया जाता है। माफ़ कीजिएगा, मैं पॉलिस्टर बोल रहा हूँ। प्लास्टिक जो गर्म करने पर आसानी से विकृत हो जाता है और सरलतापूर्वक मुड़ जाता है, उसे थर्मोप्लास्टिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसे? थर्मोप्लास्टिक। पॉलीथीन और पीवीसी थर्मोप्लास्टिक के कुछ उदाहरण हैं। इनका उपयोग खिलौने, कंघिया और विभिन्न प्रकार के पात्रों के बड़े पैमाने पर निर्माण हेतु किया जाता है। ध्यान में रखना, थर्मोप्लास्टिक किसे बोलते हैं? जो गर्म करने पर आसानी से विकृत हो जाता है और मुड़ जाता है। पॉलीथीन और पीवीसी इसके उदाहरण हैं। दूसरी ओर कुछ प्लास्टिक ऐसे होते हैं जिन्हें एक बार सांचे में ढाल दिया जाए तो उष्मा देकर गर्म नहीं किया जाता, ये जा सकता है, ये थर्मो सेटिंग प्लास्टिक कहलाते हैं। उदाहरण इनके बैकलाइट और मेलामाइन है। बैकलाइट उष्मा और विद्युत का कुचालक है। यह बिजली के स्विच, विभिन्न बर्तनों के हत्थे आदि बनाने में काम आता है। मेलामाइन जो है एक बहुउपयोगी पदार्थ है और ये आग का प्रतिरोधक है और अन्य प्लास्टिक की अपेक्षा उष्मा को सहने की अधिक क्षमता रखता है। यह फर्श की टाइलें, रसोई के बर्तन और कपड़े बनाने में उपयोग लाया जाता है। आग का ये प्रतिरोध भी करता है। ठीक है, तो मेलामाइन और दो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक हैं, बैकेलाइट और मेलामाइन, इसका आपने देख लिया, ठीक है। अब प्लास्टिक अभी क्रियाशील है। देखिए अब प्लास्टिक का इस, इसके तो बहुत सारे मतलब अच्छे गुण हैं कि प्लास्टिक टिकाऊ होता है, ये वो मतलब अनभिक्रियाशील है, इनएक्टिव होता है, पर्यावरण में खुले छोड़ दें, धातु से बने किसी चीज़ को पर्यावरण में खुले छोड़ दें तो ऑब्वियस उसमें से रस्टिंग आ जाएगी, वो डीको होने लगेगा। लेकिन प्लास्टिक ऐसा होता नहीं है। प्लास्टिक जल और वायु से अभिक्रिया नहीं करते, उसका संक्षारण आसानी से नहीं होता, इसलिए इसका उपयोग बहुत से रसायनों सहित विभिन्न प्रकार के पदार्थों के संचयन हेतु किया जाता है। प्लास्टिक हल्का, प्रबल और चिरस्थायी भी है, ठीक है। प्लास्टिक ऊष्मा और विद्युत का कुचालक है, इसलिए बिजली के तार प्लास्टिक से ढके होते हैं और खाना बनाने में वाले पात्रों के हत्थे भी इसके बने होते हैं। अब देखिए प्लास्टिक के बहुत सारे, ये पढ़ लेना, माइक्रो ओवन, ये ये सब सारी चीज़ें दी हुई हैं, ये पढ़ लेना। आ, कुछ ज़्यादा ये अग्नि सब प्लास्टिक को देख लो, मेलामाइन प्लास्टिक, जैसे कि मैंने ऊपर बताया कि यद्यपि जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं आसानी से आग पकड़ लेते हैं, परंतु यह जानना रोचक होगा कि आग बुझाने वाले कर्मचारियों के परिधानों पर मेलामाइन प्लास्टिक की परत चढ़ी होती है जो उसे अग्निरोधक बनाती है। तो मेलामाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, देखो अगर कोई कहे, देखो यहाँ पे किस तरीके से प्रश्न पूछ सकता है, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा आपको मैं क्या करता हूँ, एलोबरेट कर देता हूँ चीज़ें। एक तो सीधे सीधे प्रश्न पूछा जा सकता है कि आग बुझाने वाले कर्मचारियों के परिधानों पे आ, निम्न प्लास्टिक की परत चढ़ी होती है। तो ये तो हो गया कि इसमें कोई क्लिकबेट नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए कि मेलामाइन प्लास्टिक की परत चढ़ी होती है, ठीक है, ये पता होना चाहिए, सीधे सीधे फैक्चुअल क्वेश्चन अराइज। लेकिन यहीं पे घुमा के पूछे कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, तो बहुत सारे स्टेटमेंट के बीच यदि ये दिया रहो दिया गया हो कि आग बुझाने वाले कर्मचारियों के परिधानों पे प्लास्टिक की परत चढ़ी होती है, तो आप गलत कर दोगे। आप कहते हैं अरे कहाँ पूछ दिया बीपीएससी ने, तो गलत कर दिया, प्लास्टिक का उपयोग कैसे होगा, प्लास्टिक तो खुद आग पकड़ लेता है, आग के सामने पिघल जाएगा। लेकिन नहीं, प्लास्टिक के तो कई प्रकार हो सकते हैं और उस प्लास्टिक में यदि मेलामाइन प्लास्टिक की परत चढ़ी हो तो ये आगरोधी होता है। तो ये सारी चीज़ें हेर फेर के आपके दिमाग में ना, आप मतलब मैं क्या बताऊं, आप ऑपरेशनल बनाओ, बहुत ही मतलब घातक दिमाग बनाओ अपना, ठीक है। कोई चीज़ सीधा सोचो ही मत, सीधा उल्टा टेढ़ा उल्टा टेढ़ा सोचते रहो, ऐसे मतलब उल्टा जैसे नहीं बदमाश बच्चे होते हैं उल्टा सीधा सोचते रहते हैं, तो वैसे ही आप उल्टा सीधा सोचते रहो टॉपिक को लेके कि बीपीएससी या अगर क्वेश्चन पूछेगा तो कैसे पूछेगा यहाँ से, ठीक है, अगर घुमा के पूछेगा तो कैसे पूछेगा, क्या उससे ज़्यादा मैं घुमा सकता हूँ। तब जब खुद से आप चीज़ों को घुमाना सीख जाओगे ना, तब बीपीएससी कौन सी बड़ी चीज़ है भैया। बीपीएससी आपके सामने आईआईटी की बात करें, आईआईटी पूरा एक रिसर्च टीम बैठता है आईआईटी की क्वेश्चन सेट करने के लिए, और जो बच्चे क्रैक करते हैं वो जाके दो घंटे में क्वेश्चन क्रैक करके चले आते हैं और रिसर्च करते हैं, उनका महीनों का रिसर्च होता है। तो यही बात, क्योंकि जब आप उल्टा सीधा चीज़ें सोचने लगोगे किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कि उल्टा क्या हो सकता है, सीधा क्या हो सकता है, उल्टा से उल्टा क्या हो सकता है, तो सारी चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी, ठीक है। तो प्लास्टिक और पर्यावरण की बात करें तो ऑब्वियस प्लास्टिक जो है वो पर्यावरण हितैषी नहीं है। ये जै मतलब आपको पता है कि वैसे पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रिया के द्वारा, जीवाणुओं के द्वारा अपघटित हो जाते हैं, वो जैव निम्नकरणीय कहलाते हैं। जैसे मतलब मिट्टी का शरीर मिट्टी में मिल जाए तो वो कहलाया जाता है बायोडिग्रेडेबल, जैव निम्नकरणीय, ठीक है। और जो प्राकृतिक प्रक्रियाओं के द्वारा सरलता से विघटित नहीं होते हैं उन्हें बोलते हैं जैव अनिम्नकरणीय कहलाते हैं। तो प्लास्टिक इसी श्रेणी में आता है। तो प्लास्टिक को लेकर सिंगल यूज प्लास्टिक पे बैन लग चुका है, बिहार में भी लग चुका है, सबको पता है। प्लास्टिक को पुनः चक्रित करना बेहतर होगा। अधिकांश थर्मोप्लास्टिक पुनः चक्रित किए जा सकते हैं। तो प्लास्टिक का यही आप फेंको मत, सिंगल यूज करके प्लास्टिक इकट्ठा करो, कूड़े कबाड़े वाले कबाड़े वाले को दे दो, बोले जाके वहाँ पे कंपनियों में बेचता है, तो वहाँ से प्लास्टिक की रिसाइकिल वस्तुएँ हमें फिर से प्राप्त होती हैं जिसे उपयोग कर किया जा सकता है। तो प्लास्टिक से जो प्रदूषण होता है उससे बचने के लिए यहाँ पे फाइव आर सिद्धांत दिए गए हैं। ये फाइव आर सिद्धांत यदि कोई पॉल्यूशन से रिलेटेड टॉपिक पूछता है उसमें ये डालते हो तो यहीं से तो आएगा भैया। और फाइव आर ऐसे लिख के और यहाँ पे ये आर का मतलब ये आर का मतलब ये, यहीं तो लिखा गया है यहाँ पे रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल, रिकवर और रिफ्यूज, ठीक है। इस तरीके की आदतें यदि विकसित करें तो ये पर्यावरण हितैषी होंगी, ठीक है। तो ये आज का हमारा चैप्टर खत्म होता है। कल मिलते हैं फिर क्लास में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। आज का चैप्टर है धातु और अधातु। इसमें हम धातुओं और अधातुओं के गुण के बारे में पढ़ेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है यह, और यह BPSC, यूपीपीसीएस, आईएएस या अन्य किसी आयोग का ये फेवरेट टॉपिक है। तो यहाँ से साइंस वाले सेक्शन में एक से दो प्रश्न जरूर रहते हैं, तो पूरे वीडियो लेक्चर को ध्यान से लेक्चर को ध्यान से सुनना और उसके बाद दिए गए पीडीएफ से इसका रिवीजन भी कर लेना, या आपके पास फिजिकल बुक्स होंगे यदि NCERT science के छठी कक्षा से दसवीं कक्षा तक की, तो उसका जो है पार्टिकुलर चैप्टर का आप रिवीजन कर लेना अपने बुक से, ठीक है। पहला इसमें जो टॉपिक है धातुओं और अधातुओं के भौतिक गुणों के बारे में चर्चा करी गई है। इसमें बताया गया है कि धातु आघात वर्धनीयता पेश करते हैं, मतलब कि यदि धातु को आप पीटोगे, ठीक है, तो वे चपटे हो जाएंगे। पीट कर शीट में इन्हें परिवर्तित किया जा सकता है, जिसे धातु का आघात वर्धनीयता गुण बोला जाता है। इंपॉर्टेंट है, लेकिन अधातुओं के साथ ऐसा नहीं होता। जैसे मान लीजिए कि आप नॉर्मल एक अल्युमिनियम का अल्युमिनियम का एक ता वायर ले लो, ठीक है, या इसके साथ साथ ये दूसरे साथ साथ एक लकड़ी का टुकड़ा ले लो, तो दोनों पे यदि प्रहार करोगे हथौड़े से तो अल्युमिनियम का वायर जो है पिचक जाएगा, वहाँ पे जहाँ पे प्रहार पड़ेगा वहाँ पे चिपटा हो जाएगा, वहीं लकड़ी का कोयला या लकड़ी खुद जो है टूट जाएगा। तो आपने देखा कि जो धातु हैं उसको पीटने पे ये पतले चादर में परिवर्तित किए जा सकते हैं, लेकिन अधातु को नहीं परिवर्तित किए जा सकते। तो एक गुण ये हो गया आघातवर्धनीयता का। और दूसरा बताया गया है कि धातु जो है विद्युत और ऊष्मा के सुचालक होते हैं। धातु विद्युत और ऊष्मा के ऊष्मा के बच्चों वाला है, बट मैं आपको बता दे रहा हूँ, विद्युत और ऊष्मा के सुचालक होते हैं। वहीं जबकि धातु जो है अधातु विद्युत और उष्मा के कुचालक होते हैं मैक्सिमम तौर पे, ठीक है। इसके साथ साथ धातुओं की तन्य तन्यता की बात करी जा रही है कि धातुओं का वह गुण जिससे उन्हें खींचकर तारों में परिवर्तित किया जा सकता है, तन्यता कहलाता है। मतलब धातु को यदि खींचना चाहोगे, जैसे हम सोने का ऑर्नामेंट्स बनाते हैं, गोल्ड का, that means gold का या सिल्वर का, तो क्या होता है, उसे पतले पतले से महीन महीन से तार वगैरह खींच के, आप देखे होंगे कि औरतों के लिए जो गहना तैयार किया जाता है लेडीज़ के लिए, उसमें बहुत पतले पतले बारीकी वर्क होते हैं। तो ये किस लिए पॉसिबल हो हो सकता है? धातुओं के तन्यता के गुण के कारण पॉसिबल हो हो जाता है, ठीक है। धातु इसके साथ साथ निनाद ध्वनि और रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करते हैं, इसीलिए धातुओं को सोनरस बोला जाता है, that means धान्विक बोला जाता है, ठीक है। और धातुओं के अलावा कोई अन्य पदार्थ दुनिया में ऐसे हैं ही नहीं जो धान्विक हो, that means sonorous हो, और उन पे किसी ठोस पदार्थ से यदि उस पे प्रहार करा जाए तो वो निदान ध्वनि, that means ringing sound produce करें। तो इस तरीके से यहाँ पे कंक्लूड किया गया है। अभी तक के जो भी पैराग्राफ हमने पढ़ा कि उक्त क्रियाकलाप करने के पश्चात हम कह सकते हैं कि कुछ पदार्थ कठोर, चमकीले, आघातवर्ध, तन्य, धान्विक, उष्मा और विद्युत के सुचालक होते हैं, जिन्हें हम धातु कहते हैं, और ये धातुओं के सामान्य गुण हैं, ठीक है। धातु के उदाहरण की बात करी जाएगी तो यहाँ पे iron, copper, aluminium, calcium, magnesium आदि जो है धातुओं के उदाहरण है। तो देखिए ये कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि जब ये इंक्लूड कर देता है और पार्टिकुलरली आपको पता नहीं होता है कि ये धातु हैं अधातु हैं, तो आप गड़बड़ कर देते हो, ठीक है। इसके विपरीत यदि कोयले की बात करें, सल्फर जैसे पदार्थ नरम हैं तथा इसे देखने में ये मलिन होते हैं, हथौड़े की हल्की चोट से टूटकर चूरा हो जाते हैं, मतलब ये अधातुओं के गुण के बारे में बात करा जा रहा है, जो नॉन मेटल्स हैं वो देखने में मलिन होते हैं, यहाँ पे चमक वो नहीं होता, ठीक है। ये धान्विक भी नहीं होते, सोनरस भी नहीं होते तथा अमूमन ऊष्मा और विद्युत के कुचालक होते हैं। ये पदार्थ अधातु कहलाते हैं। अधातु के उदाहरण कौन कौन से हैं? सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन, फास्फोरस आदि जो है अधातु के <clears throat> माफ कीजिएगा उदाहरण हैं। यहाँ पे बताया गया है नोट हमेशा बीपीएससी या अन्य किसी आयोग के द्वारा पूछता है, ये ध्यान में रखना कि सोडियम और पोटेशियम धातु नरम होते हैं और उन्हें चाकू से भी काटा जा सकता है। मरकरी केवल एक ऐसा धातु है जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाया जाता है, ये अपवाद हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये लाइन दिया गया है, क्लिक बिट दिया गया है, यहाँ से हमेशा प्रश्न अराइज होता है, तो ध्यान में रखना, ठीक है। तो हमने धातुओं और अधातुओं के गुण के बारे में देख लिया। अभी धातुओं और अधातुओं की रासायनिक गुण के बारे में चर्चा करेंगे। ये फिजिकल गुण हमने देखा, यहाँ पे रासायनिक केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में देखेंगे, ठीक है। ऑक्सीजन से अभिक्रिया, देखिए किसी भी धातु का ऑक्सीजन से अभिक्रिया होता है ना, तो नॉर्मल इसमें बताया गया है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक प्रैक्टिकल दिया गया है। तो यहाँ पे आयरन का जो रस्ट होता है, that means iron पे जो अभिक्रिया आयरन ऑक्साइड बनता है, मतलब जिसको क्या बोलते हैं हम, जंग लगना, तो उस जंग का निलंबन एक घोल बना लो और उसे लाल लिटमस पत्र पे रखोगे तो ये क्या कर देगा, आ, ये क्षारक है ना, तो ये लाल लिटमस पत्र को नीला कर देगा, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए, मैं क्षारक पहले ही बोल दिया, ये लाल लिटमस पत्र को नीला कर देगा, that means ये क्षारक है। तो कोई भी धातु के जो ऑक्साइड होते हैं ना, वो बेसिक इन नेचर होते हैं, इसको आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ध्यान में रखना, ठीक है, क्वेश्चन यहाँ से अराइज हो सकता है। इसके साथ साथ ये यहाँ पे पूछा, बताया गया है कि कॉपर के जो बर्तन होते हैं, यदि वो लंबे समय तक नम वायु में खुला छोड़ दिया जाता है तो उन पर एक हल्की परत जम जाती है और यह हरा पदार्थ कॉपर हाइड्रोक्साइड का होता है, ठीक है। तो कॉपर हाइड्रोक्साइड यहाँ से प्रश्न अराइज हो सकता है, ठीक है, ध्यान में रखना। यही सारे प्रश्न तो पूछा जाता है अमूमन और बच्चे मैक्सिमम गलतियां कर देते हैं टेस्ट में, तो ध्यान में रखिएगा इन सारी चीज़ों का। जो कॉपर पे हरा परत होता है, नमी होती है, जो एक तरीके से बदबू भी करता है कॉपर टाइप का, तो उसे क्या बोलते हैं हम, उस उसे वो होता है कॉपर हाइड्रोक्साइड। नमी से रिएक्शन करके ये परत बन जाता है हरा। ये यहाँ पे इसका फॉर्मूला दिया हुआ है। कभी-कभी बीपीएससी जो है सीधे-सीधे इस फॉर्मूला को ही उठा के पूछ देता है। कॉपर, जल, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, इससे मिलता है कॉपर हाइड्रोक्साइड, फिर सी you C O three, ध्यान में रखना। तो इसका कंक्लूजन जो बताया गया है, ये बताया गया है कि लाल लिटमस पत्र जो मैग्नीशियम के ऑक्साइड की प्रकृति भी क्षारीय होती है, सामान्यतः धात्विक ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति के होते हैं। जो ये मैग्नीशियम की ऑक्साइड हमने पिछले कक्षा में पढ़ा था ना, सातवीं कक्षा में मैग्नीशियम के फीते को लेके बर्न कर रहे थे हम, ठीक है। तो ये यहाँ पे जो कंक्लूजन है वो हमेशा ध्यान में रखना, धात्विक ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति की होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है my dear friend, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न अराइज हो सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये इस चैप्टर का ये सेगमेंट है, पूरा कंक्लूजन निकाल दिया है, तो ध्यान में रखना। अब यहाँ पे बात कर, कर रहा है कि सल्फर और ऑक्सीजन की अभिक्रिया से बनने वाले उत्पाद का नाम सल्फर डाइऑक्साइड गैस है। जब सल्फर डाइऑक्साइड को जल में विलय करते हैं तो सल्फ्यूरिक अम्ल प्राप्त होता है और ये सल्फर डाइऑक्साइड प्लस जल सल्फ्यूरिक अम्ल मिलता है। यहाँ पे सल्फ्यूरस अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। सामान्यतः अधातुओं के ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति का होता है, ठीक है। तो ये तो हमें मतलब ये हमें उतना नहीं इंपॉर्टेंट है, जो इसका कंक्लूजन है ना वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और वो क्या है कि धातुओं के जो ऑक्साइड होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं my dear friend, ठीक है। और वो जब अधातुओं के ऑक्साइड की बात करें तो ये एसिडिक इन नेचर होते हैं, ठीक है। बात आ गई समझ में, बस यही था। तो अधातुओं के ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति के होते हैं, जबकि धातुओं के ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति के होते हैं, ठीक है। इसके बाद जल से अभिक्रिया की बात करी जा रही है। सोडियम धातु बहुत ही अभिक्रियाशील होता है।
यह ऑक्सीजन और जल के साथ अत्यंत तीव्र अभिक्रिया करता है और अभिक्रिया में बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसलिए यह मिट्टी के तेल में संचित करके रखा जाता है। आजकल आपने देखा होगा कि लोग बहुत ही प्रैक्टिकल दिखाते हैं, ऑनलाइन भी प्रैक्टिकल दिखाते हैं। सोडियम को यदि जल में आप रख दोगे तो बहुत ही जल्दी अभिक्रिया कर लेता है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना। सामान्यतः अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करते। देखिए धातु, फिर यहाँ पे हमने देखा कि धातु अमूमन जल से अभिक्रिया कर लेते हैं, जबकि अधातु जो है जल से अभिक्रिया नहीं करते। तो यही बता रहा है कि सामान्यतः अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करते, यद्यपि वे बहुत ही सक्रिय हो सकते हैं। इस आ, इस प्रकार के अधातुओं को जल में रखा जाता है। उदाहरण के लिए फास्फोरस एक बहुत ही सक्रिय अधातु है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्लिक बीट है, यहाँ से प्रश्न अराइज हो सकता है। वायु में खुला रखने पर यह आग पकड़ लेता है। फास्फोरस से वायुमंडलीय ऑक्सीजन का संपर्क न हो इसलिए उसे जल में रखा जाता है, ठीक है। तो फास्फोरस एक बहुत ही सक्रिय अधातु है, ठीक है, ध्यान में रखना, और इसे हमेशा जल में रखा जाता है। अब यहाँ से धातुओं और अधातुओं के अम्लों से अभिक्रिया के बारे में देख लेते हैं। इसका कंक्लूजन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें बताया गया है कि सामान्यतः अम्लों से अभिक्रिया, जो अधातु होते हैं ना, नॉन मेटल्स, वह अम्लों से अभिक्रिया नहीं करते, परंतु धातु अम्लों से अभिक्रिया करते हैं और हाइड्रोजन गैस भी उत्पन्न करते हैं, जो पॉप ध्वनि के साथ जलता है, ऐसे पॉप करके जलता है। तो ध्यान में रखना, ये इसका इंपॉर्टेंट क्लिक बीट है। विस्थापन अभिक्रियाओं के बारे में देख लीजिए, जो धातु और धातु का विस्थापन अभिक्रिया है। देखिए यहाँ पे दिखाया गया है कि कॉपर सल्फेट को जब जिंक से रिएक्शन कराएंगे तो ये जिंक सल्फेट का निर्माण होता है और कॉपर जो है विमुक्त हो जाता है। तो इस ये बताया गया है कि एक अधिक अभिक्रियाशील धातु, इसको अंडरलाइन कर दे रहा हूँ, एक अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रिया अभिक्रियाशील धातु को विस्थापित कर सकता है, परंतु कम अभिक्रियाशील धातु अधिक अभिक्रियाशील धातु को प्रतिस्थापित नहीं कर सकता, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, तो इसे ध्यान में रखना, ठीक है। अब बात कर लेते हैं धातुओं और अधातुओं के उपयोग के बारे में, इंपॉर्टेंट है। आपने सबने देखा होगा कि जो धातु होते हैं उनका उपयोग मशीनों, मोटर गाड़ियाँ, वायुयान, रेलगाड़ी, उपग्रह, औद्योगिक साजो सामान, खाना बनाने वगैरह में बहुत सारी चीज़ों में उपयोग होता है। अधातु भी हमारे जीवन के लिए आवश्यक हैं। सभी सजीव श्वसन के समय अंदर लेते हैं अधातुओं को ही। जैसे कार्बन डाई कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें, जो मतलब पौधों के द्वारा और शोषण किया जाता है, श्वास के समय लिया जाता है, ये अधातु है। इसके साथ साथ हम यदि ऑक्सीजन लेते हैं तो ये भी अधातु है। तो ये सारी चीज़ें दी गई हैं, आप इसे पढ़ लेना, बच्चों वाली चीज़ है, क्लिक बिट इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, तो हम इसका सारांश देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अधातुओं में सॉरी धातुओं में चमक होती है जबकि अधातुओं में चमक नहीं होती है। सामान्यतः धातु आघात वर्धनीय और तन्य होते हैं, अधातु नहीं होते। सामान्यतः धातु ऊष्मा और विद्युत के सुचालक होते हैं, परंतु अधातु नहीं होते। दहन करने पर धातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर धातु ऑक्साइड बनाते हैं जो क्षारीय प्रकृति के होते हैं। अधातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर अधातु ऑक्साइड बनाते हैं जो जिनकी प्रकृति जो है अम्लीय होती है। कुछ धातु जल से अभिक्रिया कर धातु हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस विमुक्त करते हैं, अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करते। धातु अम्लों से अभिक्रिया करते हैं, धातु लवण और हाइड्रोजन गैस बनाते हैं, सामान्यतः धातु अम्लों से अभिक्रिया नहीं करते। कुछ धातु क्षारों से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस देते हैं। इस अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातुओं को उनके धातु यौगिकों के जलीय विलयन में विस्थापित कर देते हैं। धातु और अधातुओं का दैनिक जीवन में व्यापक उपयोग होता है। तो ये सारी चीज़ें देखा हमने चैप्टर फोर में, बस यही था, इंपॉर्टेंट है। देखिए अब आठवां, नौवां और दसवां काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं इन्हीं सात तीनों बुक से पूछे जाते हैं। हालांकि छठी सातवीं भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैक्सिमम जो मतलब इंटेंसिटी होती है क्वेश्चन पूछने की साइंस वाले सेक्शन में इन चैप्टर से पूछी जाती है, इन क्लास के चैप्टर से, ठीक है। तो ध्यान में रखना, एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है। अब वो अपने बुक से पढ़ लेना, या आपके पास बुक नहीं है तो जो मैं पीडीएफ प्रोवाइड करता हूँ उन सारे पीडीएफ्स को भी पढ़ना, ठीक है। मिलते हैं अगली कक्षा में करंट अफेयर्स के साथ, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। अभी हम पढ़ने वाले हैं कोयला और पेट्रोलियम के बारे में। देखिए, प्राकृतिक संसाधन मानव का जो जीवन है, प्राकृतिक संसाधनों के बिना इसकी परिकल्पना नहीं की जा सकती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह चैप्टर यहाँ से प्रश्न राइज भी होते हैं, तो शुरू से लेके लास्ट तक जरूर देखना। आज हम दो चैप्टर कवर करेंगे, पहला कोयला और पेट्रोलियम, शायद दूसरा भी इसका कोयला और पेट्रोलियम से ही रिलेटेड है, छठा वाला चैप्टर, ठीक है। देखिए, यदि प्राकृतिक संसाधनों की बात करें तो इन्हें मुख्यतः दो वर्गों में रखा जा सकता है, अक्षय प्राकृतिक संसाधन और समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन। दोनों जो हेडिंग है अपने शब्दावली से ही, अपने हेडिंग से ही अपनी परिभाषा को प्रलक्षित कर रहे हैं। अक्षय प्राकृतिक संसाधन का मतलब क्या हुआ कि ये असीमित मात्रा में उपलब्ध हैं और मानव क्रियाकलापों के द्वारा ये कभी खत्म होने वाले हैं नहीं। चाहे आप कितना भी वायु अंदर खींच लो, वायु की उपलब्धता रहेगी। तो ये है सूर्य का प्रकाश और वायु जो है अक्षय प्राकृतिक संसाधनों के उदाहरण हैं। वहीं समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन, मतलब ऐसे प्राकृतिक संसाधन जो मानव जीवन में यदि उपयोग होता रहे, ढंग से उपयोग न करें तो वो समाप्त हो सकता है। जैसे वन, वन्य जीव, खनिज, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि, ये सब क्या है, समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन हैं। अब बात करते हैं कोयला के बारे में। कोयला का निर्माण कैसे हुआ, इसकी कहानी दी गई है। लगभग 300 मिलियन वर्ष पूर्व पृथ्वी पर निचले जलीय क्षेत्रों में घने वन थे। बाढ़ जैसे प्राकृतिक प्रक्रमों के कारण ये वन मृदा के नीचे दब गए और उनके ऊपर अधिक मृदा जम जाने के कारण वे संपीड़ित हो गए। और जैसे जैसे वे गहरे होते गए उन पर ताप भी बढ़ता गया। उच्च दाब और उच्च ताप पर पृथ्वी के भीतर मृत जो पेड़ पौधे थे धीरे धीरे कोयले में परिवर्तित हो गए, ठीक है। तो ये आपने देखा कि कोयले का निर्माण कैसे हुआ। कोयले में मुख्य रूप से कार्बन होता है। मृत वनस्पति के धीरे धीरे प्रक्रम के द्वारा कोयले में परिवर्तन को कार कार्बनीकरण कहते हैं, क्योंकि यह वनस्पति के अवशेषों से बना है, अतः कोयले को जीवाश्म ईंधन भी बोलते हैं। तो ये हमने कोयले के बारे में देख लिया कि कोयले का निर्माण कैसे हुआ।
अब यहाँ बताया गया है कि कोयले को जब वायु में गर्म करते हैं तो ऑब्वियसली <laughs> नॉर्मल चीज़ें हैं, बट मैं पढ़ दे रहा हूँ, रिसाइट कर दे रहा हूँ ताकि जो क्लिक बीट्स हैं आपसे छूटे ना। वायु में गर्म करने पर कोयला जलता है और मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न करता है। उद्योगों में कोयले के प्रक्रम द्वारा कुछ उपयोगी उत्पाद भी प्राप्त किए जाते हैं, जैसे कोक, कोलतार और कोयला गैस। तो देख लेते हैं कोक, कोलतार और कोल गैस के बारे में। कोक क्या है? ये कठोर, संरत्न और काला पदार्थ है। कार्बन का लगभग शुद्ध रूप है ये। कोक जो है कार्बन का शुद्ध रूप है। कोक का उपयोग इस्पात के औद्योगिक निर्माण और बहुत से धातुओं के निष्कर्षण में किया जाता है। वहीं बात करें कोलतार की तो ये अप्रिय गंध वाला काला गाढ़ा द्रव होता है। लगभग 200 पदार्थों का मिश्रण होता है यह, ठीक है। और कोलतार से प्राप्त उत्पादों का उपयोग प्रारंभिक पदार्थों के रूप में दैनिक जीवन में काम आने वाले विभिन्न पदार्थों के औद्योगिक निर्माण में तथा उद्योगों जैसे संश्लेषित रंग, औषधि, विस्फोटक, सुगंध, प्लास्टिक, पेंट, फोटोग्राफिक सामग्री, छत निर्माण सामग्री आदि में होता है। रोचक तथ्य यह है कि मौत या अन्य कीटों को भगाने हेतु प्रयोग में लाई जाने वाली नैफ्थलीन की गोलियाँ भी कोलतार से प्राप्त की जाती है। तो यहाँ जो क्लिक बीट है, मैं यहाँ से क्वेश्चन राइज हो सकता है, ध्यान में रखना। नैफ्थलीन की गोलियाँ प्राप्त की जाती है मौत और और अन्य कीटों को भगाने के रूप में। तो ये कहाँ से मिलती है? ये कोलतार से प्राप्त होती है, ठीक है। इसमें एक और क्लिक बीट है, देखो हेडलाइन ये मतलब डार्क एरिया में दिया गया है कि पक्की सड़कों के निर्माण में कोलतार के स्थान पर एक पेट्रोलियम उत्पाद बिटुमेन का उपयोग आजकल किया जाता है। अब बात कर लेते हैं, हमने को कोक देख लिया, कोलतार देख लिया, कोल गैस की। कोयले के प्रक्रमण द्वारा कोक बनाते समय कोयला गैस प्राप्त होती है। यह कोयला प्रक्रम संयंत्रों के निकट स्थापित बहुत से उद्योगों में ईंधन के रूप में उपयोग की जाती है, ठीक है। जब कोयले के प्रक्रमण द्वारा कोक बनाते हैं ना, तो ये कोल गैस का, इसमें कोल गैस निकलता है। देखिए इसमें बताया गया है आगे कि लंदन में 1810 ईस्वी में तथा न्यूयॉर्क में 1820 के आसपास कोयले गैस का उपयोग प्रथम बार सड़कों की रोशनी के लिए किया जाता था रात वगैरह में। आजकल इसका उपयोग रोशनी के बजाय उष्मा के स्रोत के रूप में किया जाता है। अब बात कर लेते हैं पेट्रोलियम की। तो पेट्रोलियम आप देखते हो कि हमारे जो हमारी जो बाइक है, एक मोपेड से लेके और बड़े बड़े हैवी वाहन तक ये पेट्रोलियम से ही चलते हैं। पेट्रोल और डीजल जो कि पेट्रोलियम का बाय प्रोडक्ट है, तो इसी से चलता है, ठीक है। आपको मैं बताना चाहूँगा, भारी मोटर वाहनों जैसे ट्रकों और ट्रैक्टरों को चलाने के लिए डीजल काम आता है। ये ईंधन प्राकृतिक स्रोत के रूप में प्राप्त होते हैं, जैसे जिसे पेट्रोलियम ईंधन कहते हैं। पेट्रोलियम का निर्माण समुद्र के नीचे रहने वाले जीवों से हुआ। जब ये मृत हुए तो उनके शरीर समुद्र के पिंडे में जाकर जम गए और फिर रेत और मिट्टी की तहों द्वारा ढक गए। लाखों वर्षों में वायु की अनुपस्थिति, उच्च ताप और उच्च दाब ने मृत जीवों को पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के में परिवर्तित कर दिया, ठीक है। तो हमने देखा कि जब पेड़ पौधे दबे तो कोयले का निर्माण हुआ, कोयले का निर्माण हुआ। और जब अजीव जंतु दबे ना जब जंतुओं के मृत शरीर मिट्टी के अंदर धंसता गया और ताप दाब बढ़ते गए तो उससे पेट्रोलियम का निर्माण होता है my dear friend, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, इसमें बताया गया है कि विश्व का पहला तेल कुआँ पेंसिल्वेनिया अमेरिका 1859 में प्रवेदित किया गया था, मतलब ड्रिल किया गया था, ठीक है। पेंसिल्वेनिया में वेदित किया जाता है पहला, मतलब विश्व का पहला तेल कुआँ। और उसके ठीक आठ साल बाद वर्ष अठारह सौ सड़सठ में असम में मामुक नामक स्थान पर तेल का पता चलता। भारत में तेल असम, गुजरात, बम्बे हाई और गोदावरी और तथा कृष्णा नदियों के बेल्ट में पाया जाता है, बेसिन में पाया जाता है। देखिए पेट्रोलियम से बहुत सारे इसके परिसंस्करण के द्वारा, परिष्करण के द्वारा बहुत सारे बाय प्रोडक्ट निकलते हैं। पेट्रोलियम एक एक्चुअली हरे रंग का तेलीय द्रव है, इसका गंध अप्रिय होता है, आप सबको पता है। यह विभिन्न संगठकों जैसे पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, जो मतलब लुब्रिकेंट होता है, स्नेहक तेल उसे बोलते हैं, पैराफिन मोम आदि का मिश्रण होता है। मैं आपको बताऊं, जो डेली आप वैसलीन यूज करते हो ना, वो भी पेट्रोलियम का बाय प्रोडक्ट है। पेट्रोलियम के विभिन्न संगठकों प्रभावों को पृथक करने का प्रक्रम जो है परिष्करण कहलाता है। यह कार्य पेट्रोलियम परिष्करणी से संपादित, पेट्रोलियम परिष्करणी में संपादित किया जाता है, ठीक है। आगे इसमें बताया गया है, इंपॉर्टेंट क्लिक बिट्स हैं। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस से अनेक उपयोगी पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं जिन्हें पेट्रो रसायन बोलते हैं। इनका उपयोग अपमार्जक रेशे, अपमार्जक रेशे, अपमार्जक मतलब डिटर्जेंट, रेशे मतलब फाइबर जैसे पॉलिस्टर, नायलॉन, एक्रिलिक आदि तथा पॉलीथीन, अन्य मानव निर्मित प्लास्टिक आदि के औद्योगिक निर्माण में किया जाता है। जैसे कि हम प्रीवियसली जब फाइबर वाला चैप्टर पढ़ रहे थे तो उसमें डिस्कशन किया था। प्राकृतिक गैस से प्राप्त हाइड्रोजन गैस का उपयोग उर्वरकों के उत्पादन हेतु किया जाता है, ठीक है। और पेट्रोलियम की महत्ता के कारण इसे ब्लैक गोल्ड भी बोला जाता है। अब बात कर लेते हैं प्राकृतिक गैस की। बहुत ही महत्वपूर्ण जीवाश्म ईंधन है और इसका परिवहन पाइपों द्वारा सफलतापूर्वक किया जाता है। पेट्रोलियम गैस को उच्च दाब पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस के रूप में भंडारित किया जाता है। सीएनजी, जो कि आजकल गाड़ियों में भी उपयोग होने लगा है, कंप्रेस नेचुरल गैस। सीएनजी का उपयोग ऊर्जा उत्पादन हेतु किया जाता है। अब इसका उपयोग परिवहन वाहनों में ईंधन के रूप में किया जा रहा है क्योंकि इसमें यह जो है पर्यावरण के लिए कम प्रदूषककारी है। तो ये सारी चीज़ें पढ़ लेना, ये पेट्रोलियम के संगठन और इसका उपयोग, माफ़ कीजिएगा, ठीक है। भारत में यदि प्राकृतिक गैस की बात करें तो ये इसका विशाल भंडार है। प्राकृतिक गैस त्रिपुरा, राजस्थान, महाराष्ट्र, कृष्णा गोदावरी डेल्टा में पाए जाते हैं। अब यहाँ पे कुछ प्राकृतिक संसाधन सीमित हैं तो उनके बारे में बताया गया है कि देखो हमें हमारी जो पीढ़ी है इसको प्राकृतिक संसाधनों को इतना ढंग से यूज करना चाहिए कि हमारी जो पीढ़ी है उसके लिए तो काम दे ही, साथ में आने वाली हमारी जो पीढ़ियाँ हैं उसके लिए भी हम कुछ छोड़ के जाएं, ये नहीं कि सब हम ही कंज्यूम करके जाएं। तो इसे प्राकृतिक संसाधनों का जो सही उपयोग होगा तभी हो पाएगा, ठीक है। और और ऐसे जो मतलब ऐसे विकास करते हैं जिससे कि प्राकृतिक संसाधनों का ज़्यादा दोहन नहीं होता है, तो उसे संवहनीय विकास बोलते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट बोलते हैं, ताकि चीज़ें जो है अभी भी हमारे लिए वर्तमान में रहे और आने वाली पीढ़ियों के लिए भी उपलब्ध रहे। तो यहाँ पे प्राकृतिक संसाधनों के रक्षण संरक्षण की भी बात करी गई है, ठीक है। भारत में पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ लोगों को सलाह देती है कि गाड़ी चलाते समय किस प्रकार पेट्रोल डीजल बचाएं। अनेक गुण हैं, जहाँ तक संभव हो गाड़ी समान और मध्यम गति से चलाएं। यातायात लाइटों पर अथवा जहां आपको प्रतीक्षा करनी हो गाड़ी का इंजन बंद कर दीजिए। टायरों का दाब सही रखिए, एवरेज सही मिलता है और गाड़ी का नियमित रख रखाव सुनिश्चित कीजिए। इससे क्या होगा, कम पेट्रोलियम की खपत होगी my dear friend, ठीक है। तो ये हमारा आज का ये चैप्टर समाप्त होता है। चलते हैं दूसरे chapter. Hello friends, a very warm welcome to BodhisattvaPCS. अभी पढ़ने वाले हैं हम दहन और ज्वाला। Class eight NCERT science chapter number six important है। देखिए, हम आए दिनों मतलब डेली के जीवन में किसी न किसी वस्तु को जलाते हैं, तो आपने देखा होगा बहुत सारी वस्तुओं को जलते हुए तो किसी में ज्वाला उत्पन्न होती है और किसी में नहीं होती है। तो ऐसा क्यों होता है, हम इस चैप्टर के बारे में पढ़ें, इस चैप्टर में पढ़ेंगे दहन क्या है, ज्वलन ताप क्या है, ईंधन क्या है, वगैरह वगैरह, इन सारी चीज़ों को पढ़ने वाला इंपॉर्टेंट चैप्टर है और यहाँ से अमूमन गवर्नमेंट एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो watch this video from beginning to the last. और चैप्टर का मैं पीडीएफ भी सेंड कर दे रहा हूँ लगे हाथ, तो आप उस पीडीएफ से इस चैप्टर का भी रिवीजन कर लेना, ठीक है। तो देखिए दहन क्या है। दहन एक तरीके की रासायनिक प्रक्रम है, रासायनिक क्रिया है जिसमें पदार्थ ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर ऊष्मा देता है तो वो दहन कहलाता है। तो देखिए दहन के लिए हम छठी कक्षा में भी पढ़ा, सातवीं कक्षा में भी हमने पढ़ा कि दहन के लिए हवा की अनिवार्यता, that means oxygen की अनिवार्यता बहुत ही ज़रूरी है। ऑक्सीजन की उपस्थिति के बिना जो है किसी भी पदार्थ को हम जला नहीं सकते हैं, या जलते हुए पदार्थ में जब ऑक्सीजन सप्लाई हम बंद कर दें तो वो पदार्थ बुझ जाएगा, ठीक है। और जिन पदार्थ, तो दहन क्या होता है हमने देख लिया, और जो पदार्थ जल जाते हैं ना, जिन, जिनका दहन होता है वो दाह्य कहलाते हैं, ठीक है, या इन्हें ईंधन भी कहा जाता है। ईंधन ठोस, द्रव या गैस हो सकते हैं। कभी-कभी दहन के समय ज्वाला के रूप में अथवा एक लौ के रूप में प्रकाश भी उत्पन्न होता है। तो वैसे पदार्थ जिनको हम जला सकते हैं वो दाह्य पदार्थ कहलाते हैं, जैसे मैग्नीशियम और काष्ठ कोयला का यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई है कि जैसे किसी व्यक्ति को आपने सुना होगा कि उसके कपड़े में आग पकड़ लेती है, पकड़ लेती है तो हम कंबल से, मोटे कंबल से उसे ढक देते हैं। क्यों ऐसा? क्योंकि ऑक्सीजन की सप्लाई उस आग तक नहीं हो पाती है और फिर वो आग बुझ जाता है और व्यक्ति जलने से बच जाता है।
इसके साथ साथ कुछ चीज़ें आपने देखी होगी कि कुछ वस्तुओं में बहुत ही आसानी से आग पकड़ लेता है, कुछ वस्तु में नहीं पकड़ता है। लकड़ी के कोयले, लकड़ी के का मतलब एक गुट्ठे को जलाने के लिए, लकड़ी को जलाने के लिए हमें क्या आवश्यकता पड़ती है, या तो कागज़ की आवश्यकता पड़ती है या मिट्टी के तेल की आवश्यकता पड़ती है। और कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जैसे कागज़ का टुकड़ा बड़ी ही आसानी से जब उस पर उसके पास कोई लौ ले जाया जाए, उष्मा ले जाया जाए तो आग पकड़ लेते हैं। माचिस की तिल्ली को एकदम से रगड़ते ही आग पकड़ लेती है। माचिस की तिल्ली जब जलती हुई कागज़ के टुकड़े के पास ले जाए जाए जाएगी तो उसमें आग पकड़ लेगा। तो ऐसा क्यों होता है? ये सारी चीज़ें, ये जो क्लिक बिट दिए हुए हैं आपके मना में, मन में प्रश्न उठा रहा है, ये सब ज्वलन ताप के कारण ही पॉसिबल होता है। तो ज्वलन ताप क्या होता है? वह न्यूनतम ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है उसका ज्वलन ताप कहा जाता है, ठीक है। तो ये न्यूनतम पदार्थ, हर एक पदार्थ, ये जो न्यूनतम आ, मतलब ताप है, जो मिनिमम टेम्परेचर है, ये हर एक वस्तु के लिए अलग-अलग तरीके की है। जैसे काष्ठ को जलाने के लिए उसका न्यूनतम ताप कुछ और अलग है, लकड़ी सॉरी कागज़ को जलाने के लिए, कागज़ को जलाने के लिए उसका न्यूनतम ताप कुछ अलग है, मिट्टी के तेल को जलाने के लिए, गैस को जलाने के लिए उसका न्यूनतम ताप कुछ अलग है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। देखिए माचिस की जो तिल्ली है ना, उस पर केवल एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोराइड लगा रहता है, ठीक है। और जो जो जिस पे हम रगड़ते हैं वो चूर्णित कांच और थोड़ा सा लाल फास्फोरस लगाते हैं, तो जो कि कम खतरनाक होता है। जब माचिस की तिल्ली को खुरदरी जगह पर रगड़ते हैं, जो कि लाल फास्फोरस और मतलब चूर्णित कांच से बना होता है, उसका पेस्ट लगाया जाता है, तो कुछ लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस में परिवर्तित हो जाता है और यह तुरंत माचिस की तिल्ली के सिरे पर लगे पोटेशियम क्लोराइड से अभिक्रिया कर प्राप्त ऊष्मा उत्पन्न कर देता है, जिसे एंटीमनी ट्राइसल्फाइड में दहन प्रारंभ हो जाता है। तो ये माचिस की तीली के बारे में आपको जानकारी मिली। अब यहाँ पे एक लौ और कागज़ के कप के बारे में बताया गया है कि आपने यहाँ पे बताया गया है कि का क्या इस कप का मतलब कोई एक कप है कागज़ का बना हुआ और उसमें हम जल भर दें और उसको मोमबत्ती के नीचे या किसी लौ के नीचे रखें तो क्या कागज़ का वो कप जल जाएगा? तो देखिए बचपन में जो आते थे ना हमारे स्कूल में, आपके स्कूल में भी आए होंगे बहुत सारे जादूगर आते थे ना, तो यही छोटी छोटी साइंस की क्लिक बीट दिखाते थे हमारे सामने और हमें लगता था कि ओ my God ये तो बहुत बड़ी जादू है, है ना। तो होता क्या है देखिए, जब हम किसी भी पदार्थ को जलाने के लिए हमें हमने देखा कि न्यूनतम ताप की आवश्यकता होती है। जब कागज़ का एक कप लेंगे और उसमें जल रख देंगे और नीचे से लौ प्रोवाइड करेंगे तो जो उष्मा मिलेगी ना, जो न्यूनतम उष्मा है वो कागज़ के कप को प्राप्ति नहीं हो पा हो पाएगी, क्योंकि संवहन के द्वारा ये उष्मा ट्रांसफ़र हो जाएगी जल में और जल गर्म हो जाएगा, लेकिन कागज़ का जो कप है वो गर्म नहीं होगा और वो जल ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो इसमें हम अंडे भी उबाल सकते हैं। तो ऐसे कागज़ के मतलब वो कप वगैरह में बचपन में जो जादूगर आते थे तो वो अंडे भी उबाल के दिखाते थे, हम सरप्राइज होते थे, ओ my God, ये देखो, ये तो कागज़ का मतलब कप है, ये जल भी नहीं रहा है और इसमें अंडा उबल जा रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ना, ये साइंस से रिलेटेड हैं। आप भी जादू दिखा सकते हो अपने छोटे भाइयों बहनों को। कागज़ को कागज़ के कप को दी जाने वाली उष्मा चालन द्वारा जल में चली जाती है, अतः जल की उपस्थिति में ताप कागज़ के ज्वलन ताप तक पहुंच ही नहीं पाता, इसलिए वह जलता नहीं है, ठीक है। जिन पदार्थों का ज्वलन ताप बहुत ही कम होता है, मतलब मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है ताप की, तो जो ज्वाला के साथ सरलतापूर्वक आग पकड़ लेते हैं उन्हें ज्वलनशील पदार्थ कहते हैं। ज्वलनशील पदार्थ के उदाहरण हैं पेट्रोल, एल्कोहल, द्रवित petroleum gas, that means LPG. ये सारे क्या कहलाते हैं, ज्वलनशील पदार्थ कहलाते हैं, क्योंकि इनको जलाने के लिए इनको जलाने के लिए न्यूनतम तापमान की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। आपने ये चीज़ें समझ ली, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आग पर कैसे नियंत्रण करते हैं इसके बारे में देखते हैं। देखिए, बहुत सारे अमूमन जब आपने देखा होगा कि कहीं आग पकड़ लेता है, कंट्रोल से बाहर जाता है, तो अमूमन तौर पे पानी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो क्या होता है, पानी जो है उस पदार्थ का जो ज्वलनशील पदार्थ है उसका ज्वलन ताप कम कर देता है, तो वो आग जो है बुझ जाती है, ठीक है। तो ये साइंस के नज़रिए से देखोगे तो ये आपको पता चलेगा, ठीक है। जल ज्वलनशील पदार्थों को ठंडा कर देता है, जिससे उसका ताप उसके ज्वलन ताप से कम हो जाता है। ऐसा करने से आग का फैलना रुक जाता है और जलवाष्प ज्वलनशील पदार्थ को घेर लेता है, जिससे वायु की आपूर्ति बंद हो जाती है और आग बुझ जाती है। लेकिन जल के लिए ना, जल से किसी आग को बुझाने के लिए बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस भी हैं। जैसे मान लीजिए बिजली के द्वारा आग लगी हो, पेट्रोल और डीजल या केरोसिन की आग लगी हो, तो इसको जो है हम पानी से नहीं बुझा सकते, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान में रखना। देखिए, ज्वलन के लिए क्या आवश्यकता है, पहला तो ईंधन, दूसरा वायु और तीसरा ऊष्मा। इनमें से ये जो तीन माध्यम है ना, किसी को एक एक की सप्लाई हम बंद कर दें तो किसी भी पदार्थ का जलना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो यही इसमें बताया गया है कि जल सबसे अधिक प्रचलित अग्निशामक है, परंतु जल तभी कार्य कर पाता है जब लकड़ी और कागज़ जैसी वस्तुओं पर आग लगी हो, ठीक है। लेकिन जब पेट्रोल, विद्युत उपकरण में आग लगी हो तो आग बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड सबसे अच्छा अग्निशामक है। ऑक्सीजन से भारी होने के कारण होता क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड आग को एक कंबल की तरह लपेट लेती है, जिससे ईंधन और ऑक्सीजन के बीच का संपर्क टूट जाता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा जैसे ये अभी हाल ही में दिल्ली की वो संस्कृति आईएएस में लगा था, लगी थी आग, तो आप देख रहे होंगे कि ऐसे फायर एक्सटिंग्विशर का लोग उपयोग कर रहे थे। तो इसमें क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड को हाई प्रेशराइज रूप में रखा जाता है, ठीक है।
और जब इसको स्प्रे किया जाता है ना तो ये मतलब ऑक्सीजन से भारी होती है तो CO2 जो है आग को एक कंबल की तरह लपेट देती है, जिसे ईंधन और ऑक्सीजन के बीच संपर्क टूट जाता है। और मैंने शुरुआत में बताया कि जलने के लिए ईंधन की और सॉरी ऑक्सीजन की आवश्यकता ज़रूर है, बिना ऑक्सीजन के जल ही नहीं पाएगा, अतः आग पर नियंत्रण हो जाता है। CO2 का अतिरिक्त लाभ यह है कि सामान्यतः यह विद्युत उपकरणों को कोई हानि भी नहीं पहुंचाता, ठीक है। और देखिए यहाँ पे जल का उपयोग क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि जल विद्युत का चालक होता है और यदि जल का हम उपयोग करके विद्युत से लगी आग को बुझाने की कोशिश करें तो खुद ही मर जाएंगे, बुझाने वाला भी मर जाएगा, उसको करंट लग जाएगा। सिलेंडर से छोड़े जाने पर CO2 बहुत अधिक फैलती है और ठंडी हो जाती है, अतः यह न केवल आग के चारों ओर घेर लेती है बल्कि ईंधन के ताप को भी नीचे लाती है, इसलिए यह अति उत्तम अग्निशामक है। CO2 प्राप्त करने का एक दूसरा तरीका है सोडियम बाइकार्बोनेट या पोटेशियम बाइकार्बोनेट जैसे रसायनों के पाउडर का भारी मात्रा में छिड़काव। आग के निकट इन पदार्थों में बहुत से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है जो आग को बुझा देती है। अब दहन के प्रकार के बारे में देख लेते हैं। कंबशन कितने तरीके का हिंदी होता है, इंग्लिश होता है इसका कंबशन। देखिए हम पा हम पाते हैं कि गैस जो है तेजी से जलने लगती है। गैस जो है तेजी से जलने वाली चीज़ है, मतलब एक पदार्थ है, तो और ये जलकर ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न करती है, तो इस प्रकार का दहन तीव्र दहन कहलाता है। मतलब ओवरऑल इन शॉर्ट यदि बच्चों के भाषा में समझे, जो जल्दी से आग पकड़ ले और ज्वाला और ऊष्मा उत्पन्न करे उसे तीव्र दहन कहते हैं। फास्फोरस जैसे पदार्थ जो कमरे के ताप पर खुद जलने लगते हैं उसे स्वतः जहन दहन कहते हैं। और जैसे पटाखों वगैरह में दहन होता है जो ऊष्मा प्रकाश और ध्वनि पैदा करते हैं, इन्हें विस्फोट कहा जाता है। अब यहाँ पे ज्वाला की बात करी गई है कि जिस भी पदार्थ से, वैसे पदार्थों से ज्वाला उत्पन्न होती है ना, जो जलने के बाद वाष्प का निर्माण करते हैं, जैसे कैंडल होता है तो कैंडल को जलाते हैं तो कैंडल वेपराइज भी होता है, तो इसीलिए ये ज्वाला के निर्माण में सहायक है वेपर। किरोसिन का तेल जलाते हैं जैसे लालटेन वगैरह, अब तो लालटेन का प्रचलन खत्म हो गया, लेकिन गाँव में अभी भी है। बचपन में, माफ़ कीजिएगा, बचपन में हमने पढ़ा था तो ये लालटेन से ही पढ़ा था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्यों पॉसिबल हैं, ये वेपर के रूप में, जैसे यहाँ पे दहन के समय जो पदार्थ वाष्पित होते हैं वे ज्वाला का निर्माण करते हैं। उदाहरण के लिए मिट्टी का तेल और पिघली हुई मोमबत्ती के साथ साथ जब ऊपर उठते हैं तो दहन के समय वाष्पित होकर ज्वाला का निर्माण करते हैं। इससे विपरीत लकड़ी का कोयला वाष्पित नहीं होता और कोई ज्वाला नहीं उत्पन्न होता। तो इसीलिए शुरुआत में देखा कि कुछ पदार्थों को जो जलते हैं तो ज्वाला नहीं उत्पन्न करते हैं और कुछ पदार्थ जो मतलब जलते हैं तो ज्वाला उत्पन्न करते हैं। तो मेन फीचर उनका क्या है, वाष्पित होने वाले पदार्थ जो है जलने के बाद ज्वाला उत्पन्न करते हैं और वाष्पित न होने वाले पदार्थ ज्वाला उत्पन्न नहीं करते हैं। ऑब्वियस ये पदार्थ ईंधन कहलाते हैं, ठीक है। बहुत सारे पदार्थ जिनका उपयोग मतलब ये दाह्य पदार्थ होते हैं ना, हमने ऊपर पढ़ा कि जो दाह्य पदार्थ होते हैं वही ईंधन कहलाते हैं, तो ये पदार्थ ईंधन कहलाते हैं। और अच्छा ईंधन वो है जो सहज उपलब्ध हो, सस्ता हो, वायु में सामान्य मतलब दर से सुगमतापूर्वक जलता हो और अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करता हो, जलने के कारण कोई उपरांत कोई उपरांत, जलने के उपरांत कोई अवांछनीय पदार्थ नहीं छोड़ता हो। तो ये क्या है? ये अच्छा ईंधन का उदाहरण है, आदर्श ईंधन। एक्चुअली में आदर्श ईंधन कुछ होता नहीं है, लेकिन आदर्श ईंधन के एक एक ये सारे उदाहरण हैं। यहाँ से ये क्लिकबिट है, यहाँ से क्वेश्चन अराइज हो सकता है कि अच्छा ईंधन वही है जो सहज उपलब्ध हो, मतलब आसानी से मिल जाए, सस्ता हो, मतलब ज़्यादा कॉस्टली ना हो। इसके साथ साथ वायु में सामान्य दर से सुगमतापूर्वक जलता हो, मतलब वायु की उपस्थिति में एक ही बार तुरंत जल के खत्म ना हो जाए, लेकिन धीरे धीरे जले और सुगमतापूर्वक जले, तथा अधिक मात्रा में उष्मा भी उत्पन्न करे तथा जलने के उपरांत कोई अवांछनीय पदार्थ भी न छोड़े, ऐसे आदर्श ईंधन कहलाते हैं। और ईंधन दक्षता क्या है? किसी ईंधन के एक किलोग्राम पूर्ण दहन से प्राप्त उष्मा जो है, उष्मा की मात्रा उस का उष्मीय मान कहलाती है और यही ईंधन की दक्षता है। ईंधन के उष्मीय मान को किलो जूल प्रति किलोग्राम मात्रक के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन ध्यान में रखना, ठीक है। ईंधन के दहन से उत्पन्न हानिकारक पदार्थ इसके बारे में बताया गया है। लकड़ी, कोयला, पेट्रोल जैसे कार्बन ईंधन बिना जले कार्बन कल छोड़ते हैं। ये सूक्ष्म कण खतरनाक प्रदूषक होते हैं जो दमा और श्वास रोग उत्पन्न करते हैं, ठीक है। आ, बहुत सारे ईंधन ग्लोबल उष्मन का कार्बन डाइऑक्साइड विमुक्त करते हैं वायुमंडल में, जिसे वैश्विक ग्लोबल वार्मिंग होती है। इसके साथ साथ कुछ ईंधन अत्यंत विषैली गैस उत्पन्न करते हैं, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, जो बंद कमरे में यदि व्यक्ति सो रहा हो तो उसको वो घुटन कर देगा और व्यक्ति मर भी सकता है, ऑक्सीजन की सप्लाई खत्म हो जाएगी उसकी। अब देखिए यहाँ पे ईंधन दिया हुआ है और उष्मीय मान दिया हुआ है। हाइड्रोजन का उष्मीय मान सबसे अधिक है, डेढ़ लाख किलो जूल प्रति किलोग्राम के हिसाब से बताया गया। ये देख लेना, टेबल ऑफ कंटेंट इंपॉर्टेंट है। और देखिए कोयले डीजल के दहन से सल्फर डाइऑक्साइड गैस निकलती है, अत्यंत दम घोटू और संक्षारक गैस है। इसके अतिरिक्त पेट्रोल इंजन से नाइट्रोजन गैसीय ऑक्साइड छोड़ते हैं। सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड वर्षा जल में घुल जाते हैं और अम्ल वर्षा बनाते हैं। ऐसी वर्षा अम्ल वर्षा कहलाती है जो फसलों, भवनों और मृदा के लिए बहुत ही हानिकारक है। तो अम्ल वर्षा में सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड जो है घुले होते हैं। और देखिए जो वर्षा की सीजन की पहली, वर्षा ऋतु की जो पहली बारिश होती है ना, मना किया जाता है उसको नहाने से लेकर के लिए कि उसमें नहाना नहीं चाहिए बच्चों को। क्यों? क्योंकि होता क्या है कि अमूमन जो साल भर जो यहाँ से वाष्पीकृत गैस, मतलब गैसेज होती हैं जो वायुमंडल में जाके जल के कण से जो मतलब वाष्प है, वेपर है, उसे अभिक्रिया करके ये नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सल्फर ऑक्साइड जब घुलते हैं उसमें, तो वो अधिकतर अम्लीय प्रकृति के हो जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए मना करा जाता है कि शुरुआत के दो चार बारिश में नहाना नहीं चाहिए बच्चों को, क्योंकि फोड़े फुंसी निकल आते हैं, ठीक है। वहीं जब हमारे यहाँ आद्रा का पक्ष चलता है, जैसे अभी चल रहा है बरसात में, तो उसमें होता क्या है, उसमें रिकमेंड किया जाता है कि भैया आप बच्चों को नहलाओ, क्योंकि उसका पानी स्वच्छ होता है, साफ सुथरा होता है, मतलब कुछ हद तक, तो उसे बच्चों का घाव, फोड़ा फुंसी या मतलब कोई किसी अन्य प्रकार की आपको हानि नहीं होती है। तो ये सारी चीज़ें थी, हमने देख लिया सारी चीज़ें। अम्ल वर्षा, उष्मीयमान, दहन, विस्फोट, वनमूलन, ज्वाला, अग्निशामक, ईंधन, ईंधन दक्षता, विश्व उष्मन, उष्णन, आदर्श ईंधन, ज्वलन ताप और ज्वलनशील पदार्थ। मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय Bharat. Hello friends, a very warm welcome to BodhisattvaPCS class 8 NCERT science chapter number 7, पौधे एवं जंतुओं का संरक्षण। आ, कुछ टीचर्स अपने स्टूडेंट्स के साथ जाते हैं वन भ्रमण के लिए और वहाँ पे स्टूडेंट्स के द्वारा प्रश्न पूछा जाता है और टीचर जवाब देते हैं। इससे ज्ञानवर्धन होता है और ये चैप्टर इसी के बारे में है। पहला जो हमारा टॉपिक है वो है डिफॉरेस्टेशन, वनोन्मूलन। इसके कारण की बात करी गई है कि आ, मतलब लोगों के द्वारा पेड़ पौधों को काट के वन की भूमि जो प्राप्त होती है उसका किसी और तरीके से उपयोग करना वनोन्मूलन कहलाता है। और ये बहुत सारे कारणों से होता है। मनुष्य कृषि के लिए भूमि प्राप्त करता है, घरों एवं कारखानों का निर्माण करने के लिए, फर्नीचर बनाने या लकड़ी का ईंधन या किसी अन्य उपयोग के लिए जो है वन को काटता है। अब बता, एक तो वनोन्मूलन आपने समझ लिया, डिफॉरेस्टेशन समझ लिया। अब डिफॉरेस्टेशन के परिणाम क्या होते हैं, क्या इसके सकारात्मक परिणाम होंगे या नकारात्मक? तो इसके नकारात्मक परिणाम होते हैं और बहुत बड़े परिणाम होते हैं, बहुत मास लेवल पे। आपको समझना चाहिए वनोन्मूलन से पृथ्वी पर ताप और प्रदूषण के स्तर में वृद्धि हो सकती है। सारे क्लिक बीट्स हैं, यहाँ से क्वेश्चन अराइज हो सकता है, तो ध्यान में रखना। और आज कम से कम आपको तीन चैप्टर मिलेगा, मैं कोशिश करूंगा कि दो और प्रोवाइड करा दूं, लेकिन एटलीस्ट दो तो मिलेगा आपको, ठीक है, तो ध्यान में रखना। इवनिंग में मैं मिले, मिलेगा करंट अफेयर्स के साथ। वनोन्मूलन से पृथ्वी पर ताप एवं प्रदूषण के स्तर में वृद्धि होती है। इससे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ता है, भौम जल स्तर का भी निम्नीकरण हो जाता है। देखिए, आपको पता है कि पौधे जब सांस लेते हैं तो CO2 का यूज करते हैं। कम पौधे का मतलब CO2 की मात्रा में वृद्धि। जब CO2 की मात्रा में वायुमंडल में बढ़ेगी तो क्या होगा, ग्लोबल उष्मन का, ये ग्लोबल उष्मन का प्रभाव डालता है। ग्लोबल उष्मन का जब प्रभाव पड़ेगा तो क्या होगा, जल चक्र में जो वाटर साइकिल होती है उसका संतुलन बिगड़ेगा, वर्षा दर में कमी आएगी और इसके कारण ड्रॉट आएगा, सूखा पड़ेगा, ठीक है। तो ये वनोन्मूलन का कारण है। इसके साथ साथ देखिए, जब पेड़ पौधों को आप काट दोगे तो पेड़ जो मिट्टी का ऊपरी सतह होता है वो क्या होता है, नॉर्मल होता है, लूज होता है, ठीक है, इसमें ह्यूमस की मात्रा होती है। तो इसको जो संरक्षण प्राप्त किया जाता है, प्रदान किया जाता है पौधों के द्वारा, पेड़ पौधों के द्वारा, उनके जड़ों के द्वारा इनको बाइंड करके रखा जाता है। साथ में जब इस पे सूर्य की रोशनी, पेड़ पौधों के छांव से सूर्य की रोशनी धरती पे डायरेक्ट नहीं पड़ती है, वाष्पी मतलब तो इस मिट्टी में जो पेड़ पौधों के नीचे होती है वाष्पीकरण दर भी काफ़ी कम होता है। तो इससे क्या होता है, लेकिन जब पेड़ पौधे कट जाते हैं तो सब इसके विपरीत प्रभाव पड़ता है। दूसरा विपरीत प्रभाव में क्या क्या होंगे कि मृदा में ह्यूमस की कमी आ जाएगी, मतलब अपरदन अधिक होगा, और भी डायरेक्ट बारिश पड़ेगी और जो बाइंडिंग फोर्स का काम करते थे जड़, वो बाइंडिंग फोर्स अब रहा ही नहीं, तो मिट्टी और लूज हो जाएगी और बारिश के पानी से अपरदन हो जाएगी या हवा उसको डायरेक्ट उठा के ले जाएगी, उड़ा के ले जाएगी, तो ह्यू तो ऊपरी परत खत्म हो जाएगा, ह्यूमस में कमी आ जाएगी।
उर्वरता भी अपेक्षाकृत कम हो जाएगा और धीरे धीरे उर्वर भूमि मरुस्थल में परिवर्तित हो जाती है, जिसे मरुस्थलीकरण बोलते हैं। वनोन्मूलन से मृदा की जल धारण क्षमता, भूमि की ऊपरी सतह से जल के नीचे की ओर अंतःस्रावण पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है, जिसके परिणाम स्वरूप बाढ़ आती है और मृदा के अन्य गुण जैसे पोषक तत्व, गठन इत्यादि वनोन्मूलन के कारण भी प्रभावित होते हैं। ठीक है, तो ये तो हमने पढ़ लिया वन के बारे में। और डिफॉरेस्टेशन क्या होता है और डिफॉरेस्टेशन के जो प्रभाव पड़ते हैं उसके बारे में हमने देखा। अब देखिए वन में बहुत सारे जीव जंतु प्राणी भी रहते हैं, उनका संरक्षण आवश्यक है। टीचर बता रहे हैं यहाँ पे प्रोफेसर अहमद, और कह रहे हैं कि देखिए वन को संरक्षित करने के लिए कई तरीकों से वन को संरक्षित करा जाता है। वन्य जीव अभ्यारण्य बनाया जाता है, राष्ट्रीय उद्यान बनाया जाता है, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र बनाए जाते हैं। ये क्या क्या होते हैं देखिए इनका अंतर भी पूछ सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहीं से प्री में क्वेश्चन राइज हो सकते हैं, तो ध्यान में रखिएगा। वन्य जीव अभ्यारण्य क्या है और ये राष्ट्रीय उद्यान और जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, इन तीनों में क्या अंतर है। वन्य जीव अभ्यारण्य वह क्षेत्र जहाँ जंतु और उनके आवास किसी भी प्रकार के विक्षोभ से सुरक्षित रहते हैं। यहाँ पे लिख रहा है ना वन्य जीव अभ्यारण्य, जो वन्य के जीव हैं उनके लिए अभ्यारण्य सुरक्षित करने को बोलते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य वाला एरिया। ठीक है, इसमें इनके जो आवास है ना किसी भी तरीके से ह्यूमन इंटरफेरेंस से सुरक्षित रहते हैं। इसके बाद आता है राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जंतुओं के लिए आरक्षित क्षेत्र जहां पे वह स्वतंत्र रूप से आवास एवं प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग कर सकते हैं। इसके साथ साथ जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र क्या होता है, वन्य जीव, पौधों और जंतु संसाधनों और उस क्षेत्र के आदिवासियों के पारंपरिक ढंग से जीवन यापन करने हेतु विशाल संरक्षित क्षेत्र जो है जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कहे जाते हैं। ठीक है, तो आपने देखा जैवमंडल मतलब इसमें सब जैवमंडल के सारे घटक आते हैं। राष्ट्रीय उद्यान आपने देखा और वन्यजीव अभ्यारण्य देखा। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से इसके अंतर पर भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अब ये पे एक एक करके देख लेते हैं, इसको डिकोड करते हैं। जैवमंडल आरक्षण, तो आपने देखा कि जैव विविधता के संरक्षण के उद्देश्य से जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र बनाए गए हैं। पंचमढ़ी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में सतपुड़ा नामक एक राष्ट्रीय उद्यान, बोरी और पंचमढ़ी नामक दो वन्यजीव जंतु अभ्यारण्य आते हैं। ठीक है, पंचमढ़ी एक बहुत ही बड़ा एरिया है, बहुत ही बड़ा जय मतलब जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। मैं आपको यहाँ पे यहाँ पे दिखाया गया है, मध्य प्रदेश में, एमपी में, आप देख रहे होगे ना, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, बोरी अभ्यारण्य है, ये संरक्षित क्षेत्र है, फिर पंचमढ़ी अभ्यारण्य है। ये सारी चीज़ें हमने अभी जिसका एग्जाम्पल ऊपर देखा, मतलब डेफिनेशन देखा, ये सब मिला के एक पंचमढ़ी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र का निर्माण करते हैं। ठीक है, तो फिर पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं का भी संरक्षण जरूरी है।
जो कि मतलब हमारे जैव विविधता वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं, हमारे वायुमंडल में पाए जाते हैं, वन क्षेत्र में पाए जाते हैं। किसी विशेष क्षेत्र में इसमें बताया गया है कि किसी पार्टिकुलर क्षेत्र में पाए जाने वाले पेड़ पौधे उस क्षेत्र के वनस्पति जात एवं जीव जंतु प्राणी जात कहलाते हैं। मान लीजिए कि आपका कोई गार्डन है और वो आपने आर्टिफिशियली या ऐसे ही नेचुरल उगा हुआ है, तो उसमें जो भी वनस्पति मिलेगी उस गार्डन के लिए वनस्पति जात कहलाएगी, और जो भी उसमें प्राणी मिलेंगे, जीव जंतु मिलेंगे, वे क्या क्या कहलाएंगे, प्राणी जात कहलाएंगे। ठीक है, तो आपने इसे ध्यान से देखा। फिर विशेष क्षेत्र प्रजाति क्या है? पौधे एवं जंतुओं की वह स्पीसीज जो किसी विशेष क्षेत्र में विशिष्ट रूप से पाई जाती है, विशेष क्षेत्र स्पीसीज कहलाती है। पार्टिकुलर क्षेत्र में ही पाई जाती है, किसी अन्य क्षेत्र में नहीं, तो इसीलिए विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज कहलाई जाती है। ये किसी अन्य क्षेत्र के प्राकृतिक रूप से नहीं पाई जाती है। किसी विशेष प्रकार का पौधा या जंतु किसी विशेष क्षेत्र, राज्य या देश की विशेष क्षेत्रीय भी हो सकते हैं। ठीक है, तो ये हमने देखा। ये यहाँ से क्वेश्चन वगैरह कुछ ऐसे कुछ पूछने वाला तो है नहीं, बट हाँ आपके नॉलेज के लिए जरूरी है, जहाँ से कुछ क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मैंने वो क्लिक बिट आपको बता दिया है। अब बात आती है वन्य प्राणी अभ्यारण्य की, जहां वन्य प्राणी सुरक्षित एवं संरक्षित रहें उन्हें वन्य प्राणी अभ्यारण्य कहते हैं। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये जो तीनों मैंने डिफिनीशन आपको बताया ना, ये वन्य जीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान और जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, इन तीनों का अंतर आपको पता होना चाहिए, अलग अलग इसका इंपॉर्टेंस है। ठीक है, तो हमने वन्य प्राणी अभ्यारण्य देख लिया। अब इसमें होता क्या है कि इसमें प्राणियों का जो है, मतलब जो वन के प्राणी होते हैं उनका संरक्षण किया जाता है। फिर आता है राष्ट्रीय उद्यान। अब पर्यावरण के संपूर्ण संघटकों का संरक्षण करने के लिए पर्याप्त है। वे ये मतलब जो राष्ट्रीय उद्यान होते हैं इसे राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं। ये वनस्पति जात, प्राणी जात, दृश्य भूमि, ऐतिहासिक वस्तुओं का संरक्षण करते हैं। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भारत का प्रथम आरक्षित वन है। ठीक है, ध्यान में रखना, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ। भारत का प्रथम आरक्षित वन क्या है? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। देखिए प्रोजेक्ट टाइगर भी एक हमारा मतलब वन्य जीव को संरक्षित करने से लेके ये हमारा इनिशिएटिव है सरकार के द्वारा। वे जंतु जिनकी संख्या एक निर्धारित स्तर से कम हो जा, होती जाती आ रही है, होती जा रही है, वे विलुप्त भी हो सकते हैं कुछ वर्षों में। वे संकटापन्न जंतु, क्रिटिकली इंडेंजर्ड जंतु कहलाते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे एक क्लिक बिट दिया हुआ है, बाकी इसमें कुछ है नहीं। फिर प्रवास के बारे में आपको पता है, माइग्रेट करते हैं पेड़ पौधे, पेड़ पौधे कह रहे हूँ, जो जीव जंतु हैं वो माइग्रेट करते हैं। आपने पक्षियों को देखा होगा कि आपके इलाके में कोई सरोवर हो, ताल हो, तो जाड़े के दिन में किसी अन्य प्रकार के पक्षी वहाँ पे वास करते हैं, गर्मी में किसी अन्य प्रकार के पक्षी वास करते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? मान लीजिए कि आ, साइबेरियन क्रेन की बात करें या किसी अन्य पक्षी की बात करें तो मान लीजिए कि वो नॉर्थ ग्लो, ग्लोब में है, मतलब उत्तरी गोलार्ध में है और यहाँ पे सर्दी है, तो वो सर्दी में ही रहते हैं। तो ये क्या करेंगे, जैसे ही गर्मी पड़ेगी ना तो वहाँ से माइग्रेट होके किसी अन्य स्थान पे जाएंगे जहाँ पे उनको सर्दी मिले, मतलब ठंडक मिले। तो इसे क्या बोलते हैं, इसे प्रवासन बोलते हैं, ठीक है। या मतलब प्रजनन के लिए भी प्रवासन करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। कागज़ का पुनर्चक्रण करना चाहिए ताकि हम वन उन्मूलन से बच सकें, ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई है। इसके साथ साथ पुनः वन वन रोपण करना चाहिए ताकि अब वन को जो है फिर से स्थापित कर सकें। तो यही सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें थी। जैव विविधता देखा, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, वनोन्मूलन, मरुस्थलीकरण, पार, पारितंत्र, संकटापन्न स्थिति, विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज, विलुप्त प्राणी जात, वनस्पति जात, प्रवासी पक्षी, राष्ट्रीय उद्यान, रेड डाटा बुक, पुनर् वनरोपण और अभ्यारण्य। देखिए रेड डाटा बुक संकटापन्न स्पीसीज का रिकॉर्ड रखता है, ये आई you C N के द्वारा जारी किया जाता है, आई you C N के द्वारा जारी किया जाता है, International Union for Conservation of Nature. Red data book काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I S pre में भी ये प्रश्न 2011 प्री में पूछा जा चुका है my dear friend, ठीक है, तो ध्यान में रखना, इसको रिवीजन कर लेना। देखिए अब शाम तक आपको यूट्यूब पर आपको स्ट्रेटजी की वीडियो मिल जाएगी कि आपको अब 90 दिनों का कैसे यूटिलाइजेशन करना है। साथ में जो भी प्रीवियस कक्षाएं हो चुकी हैं उनका आप रिवीजन करना शुरू कर दीजिए। मैं करंट अफेयर्स प्रोवाइड कर रहा हूं तो करंट अफेयर्स भी पढ़ते जाइए। पहले मेरा वाला करंट अफेयर्स पढ़ लीजिए और सितंबर में किसी का कंपाइलेशन अगर मिलेगा ईयरली, हालांकि मैं ये सारी चीज़ें मंथ वाइज प्रोवाइड करा रहा हूँ तो धीरे धीरे ये कंपाइल हो जाएगा। बट यदि आपको मतलब लगता है कि कुछ अन्य पढ़ सको, जो स्पीडी वगैरह का आता है तो आप उसे लेकर पढ़ लेना, लेकिन पहले जो मैं करंट अफेयर्स पढ़ा रहा हूँ इसको फुलफिल कर लो। और सितंबर मंथ में, सितंबर के शुरुआत में जो कंपाइलेशन आपको मिलेगा, चाहे मार्केट से लो या मेरे से लो, तो वहां से उसको बैठ के रिवीजन कर लेना, ठीक है। और रिवीजन करना अब स्टार्ट कर दीजिए। इसके बाद जो मैं पीडीएफ इसका चैप्टर का पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगा उसे सरसरी निगाह से एक एक लाइन जो है चैप्टर का पढ़ लेना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि छठी से दसवीं NCERT आप कवर कर लेते हो तो साइंस के एक भी प्रश्न छूटेंगे नहीं, ठीक है। मिलते हैं इवनिंग में एक और क्लास और करंट अफेयर्स के साथ। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, ठीक है, जय हिंद, जय भारत। Hello friends, a very warm welcome to BodhisattvaPCS class 8 NCERT science chapter number 8 कोशिका के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसकी संरचना और प्रकार्य के बारे में देखेंगे। हमने प्रीवियस कक्षा में कोशिका से इंट्रोडक्शन कर लिया था। हमने देखा था कि हर एक सजीव की सजीव का निर्माण जो है एक मूलभूत इकाई से होता है जिसे हम कोशिका बोलते हैं, उसे हम सेल बोलते हैं। अब इसी का संवर्धित रूप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। कोशिका की खोज हमारा पहला टॉपिक है। रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में कॉर्क की स्लाइस का सामान्य आवर्धक यंत्र की सहायता से अध्ययन किया था और कोशिका की खोज इस तरीके से हुई थी।
कोशिका की बात करें तो देखो, आपने देखा होगा भवन का निर्माण एक एक ईंट को संजो के करा जाता है, उसी तरीके से मनुष्य का शरीर या जीव का शरीर जो है कोशिका से निर्मित होता है। कोशिका मन मतलब किसी भी जीव की संरचना की मूलभूत इकाई होती है, ठीक है। कभी-कभी एक ही कोशिका पूर्ण जीव में परिवर्तित हो जाता है और कभी-कभी बहुत कोशिकाओं से मिलकर किसी सजीव के शरीर का निर्माण होता है। तो इस चीज को आप ध्यान में रखना। जैसे मुर्गी का अंडा एकल कोशिका है, तो एकल कोशिका होते हुए भी यह आकार में इतना बड़ा है कि इसे नग्न आंखों से देखा भी जा सकता है। अब अगला टॉपिक है सजीवों में कोशिका की संख्या, आकृति एवं साइज में विभिन्नता होती है। कोशिका की संरचना का विस्तृत अध्ययन करने के लिए हम डाई वगैरह का उपयोग करके लोग कोशिका का अध्ययन कर सकते हैं। देखिए, हर एक सजीवों में अलग-अलग कोशिकाओं की संख्या होती है और कितने भी हो सकता है। कभी-कभी जिन मतलब जीव का शरीर एक से अधिक कोशिकाओं का बना होता है उन्हें बहुकोशिक कह, कहते हैं। और छोटे जीवों में कोशिकाओं की कम संख्या उनके क्रियाकलाप को किसी भी तरीके से प्रभावित नहीं करती। आपको जानकर यह आश्चर्य होगा कि अरबों कोशिकाओं वाले जीवों के जीवन का प्रारंभ भी एक कोशिका से होता है, या और जो एक कोशिका होती है वो निषेचित अंडा होता है और निषेचित अंडा गुणन करता है तथा वृद्धि और परिवर्धन के बाद कोशिकाओं की संख्या बढ़ती जाती है और इस तरीके से किसी विशालकाय सजीव का निर्माण होता है, जीव का निर्माण होता है, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे देखो अमीबा और पैरामीशियम का एग्जाम्पल दिया गया है, दोनों एकल कोशिका से बने होते हैं, बने हुए हैं। तो ये यूनिसेलुलर जीव हैं, यूनिसेलुलर, इन्हें एक कोशिकीय जीव बोला जाता है। एक कोशिकीय जीव भी वह सभी आवश्यक क्रियाएं करता है जो बहुकोशिकीय जीव के द्वारा की जाती है। एक कोशिक जीव जैसे कि अमीबा भोजन का अंतर्ग्रहण करता है, पचाता है, श्वसन, उत्सर्जन, वृद्धि एवं प्रजनन भी करता है। बहुकोशिक जीवों में यह सभी कार्य विशिष्ट कोशिकाओं के समूह द्वारा संपादित किए जाते हैं। कोशिकाओं का यह समूह ऊतक का निर्माण करता है तथा विभिन्न ऊतक अंगों का निर्माण करता है। तो बेसिकली ये देखिए, ये होती है कोशिका, कोशिकाओं के समूह के द्वारा ऊतक का निर्माण होता है, ठीक है, ऊतक का निर्माण होता है। और देखो ये मिट क्या, ये होती है आपकी कोशिका, कोशिका से निर्माण होता है ऊतक का और ऊतक से निर्माण होता है आपके शरीर का, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, इस तरह या शरीर या अंग आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा मतलब कोशिका का मतलब परिवर्धित रूप आपने देखा कि कई सारी कोशिकाएं मिला के ऊतक का निर्माण करती हैं, ऊतक से हमारे शरीर का अंग का निर्माण होता है और शरीर के अंग निर्मित होकर हमारे शरीर को आकार प्रदान करते हैं, ठीक है। अब कोशिका की आकृति देखो तो देखिए कोशिका की आकृति ऐसे कुछ फिक्स नहीं है। यहाँ पे अमीबा के बारे में दिखाया गया है, अमीबा की आकृति बहुत ही ज्यादा अनियमित होती है।
आपने देखा होगा कि इसके मुख्य शरीर से बाहर की ओर परिवर्तित लंबाई के प्रवर्ध ऊपरे हुए दिखाई देते हैं, जिसे पदाभ बोलते हैं। ये देखो यहाँ पे, ये ऐसे आर्म जैसी संरचनाएं होती है ना, इसी को बोलते हैं। तो ये सारी चीजें हम मतलब इसके द्वारा एग्जाम्पल में बताने की कोशिश करी गई है कि कोशिका जो है उसकी कोई फिक्स आकृति नहीं होती। जैसे मनुष्य के शरीर में डब्ल्यूबीसी की बात करी गई है, यह भी एक कोशिकीय संरचना का उदाहरण है जो कि अपनी आकृति बदल सकता है। डब्ल्यूबीसी एक कोशिका है, जबकि अमीबा एक पूर्ण विकसित जीव है जिसका स्वतंत्र अस्तित्व है। तो कोई ऐसा नहीं है कि एक कोशिक जीव नहीं होते हैं। एक कोशिका जो है अपने पूर्ण रूप में एक जीव भी हो सकता है और कभी-कभी ये मतलब यूनिट का काम करता है किसी सजीव के जीव के निर्माण में, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखना, यहाँ पे दी गया, दिया गया है डब्ल्यूबीसी मतलब गोलाकार रक्त कोशिकाएं दी गई हैं, फिर ये तुर्क रूपी पेशिका कोशिका दी गई है, फिर ये लंबी शाखान्वित तंत्रिका कोशिका दी गई है। ये सब एग्जाम्पल हैं, कोशिकाओं का आकार भिन्न भिन्न होता है। कोशिका के विभिन्न संगठक एक झिल्ली द्वारा परिरब्ध होते हैं, मतलब कोशिका जो भी कोशिका के भाग होते हैं ना, ये एक बाह्य आवरण द्वारा मतलब उसको घेर के रखा जाता है। यह झिल्ली पौधे एवं जंतुओं की कोशिका को आकृति प्रदान करती है। पादप कोशिका में मतलब कोशिका झिल्ली पौधे एवं जंतुओं की कोशिका को आकृति प्रदान करती है। पादप कोशिका में एक अतिरिक्त आवरण होता है जिसे सेल वाल या कोशिका भित्ति भी बोलते हैं। यह कोशिकाओं को आकार एवं दृढ़ता प्रदान करता है, ठीक है। तो सेल वाल किसमें होता है, कोशिका भित्ति किसमें होती है, ये बात ध्यान में रखना, केवल पौधों में होती है, ठीक है, पेड़ पौधों में होती है, न कि जंतु में होती है। अब कोशिका की साइज की बात करें तो ये भी कोई फिक्स नहीं है। सजीवों में कोशिका का साइज एक मीटर का दस लाखवें भाग, जैसे माइक्रोमीटर अथवा जिसे माइक्रोन भी बोलते हैं, के बराबर छोटा हो सकता है अथवा कुछ सेंटीमीटर लंबा भी, परंतु अधिकतर कोशिकाएं अति सूक्ष्मदर्शी होती हैं एवं नग्न आंखों से दिखाई पड़ती हैं। उन्हें सूक्ष्मदर्शी द्वारा बड़ा एवं आवर्धित करके देख सकते हैं। सबसे छोटी कोशिका का साइज 0.1 से 0.5 माइक्रोमीटर है, जो कि एक जीवाणु कोशिका है, जबकि सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा है, जिसका साइज 170 एम एम क्रॉस 130 एम एम होता है, ठीक है। अब यहाँ पे मुर्गी के अंडे के बारे में दिया गया है कि जब अंडे को उबालते हैं तो आप देखे होंगे कि जो बाह्य छिलका हटाते हैं तो हमें एक सफ़ेद भाग दिखाई देता है, जिसे एल्ब्यूमिन बोलते हैं, जो उबालने पर ठोस में परिवर्तित हो जाता है। पीला भाग को योक बोलते हैं, यह एकल कोशिका का भाग है, ठीक है। और इसे यह बड़ा होता है तो इसे बिना आवर्धक के भी देख सकते हैं my dear friend, ठीक है। अब यहाँ पे किसी कोशिका के साइज का संबंध किसी पौधे अथवा जंतु के साइज से नहीं होता। अच्छा अच्छा मतलब ये मतलब बच्चों को कितना बढ़िया से समझा रहा है। अमूमन खुरापाती दिमाग होता है ना बच्चों का, तो उनके मतलब दिमाग ये सोच सकते हैं कि मान लीजिए कोई हाथी है, तो हाथी का बहुत विशालकाय शरीर है, ये मैंने हाथी बनाया है, तो इसके इसका कोशिका की साइज भी बहुत बड़ा होगा। और कोई चींटी है तो को और क्योंकि वो हाथी के बनिस्बत काफ़ी कई लाख गुना छोटी है, तो उसकी सेल्स का आकार जो है छोटा होगा। तो ऐसा कुछ नहीं है, यही बताया गया है कि किसी कोशिका के साइज का संबंध किसी पौधे अथवा जंतु के साइज से नहीं होता। ऐसा बिल्कुल भी आवश्यक नहीं है कि हाथी की कोशिकाएं चूहे की कोशिकाओं से बहुत अधिक बड़ी हो। कोशिका का साइज का संबंध उसके प्रकार्य से बिल्कुल नहीं है। उदाहरण के लिए तंत्रिका कोशिकाएं हाथी एवं चूहे दोनों में ही लंबी एवं शाखान्वित होती हैं, वह संदेश के स्थानांतरण का कार्य करती हैं। ठीक है, ऑब्वियस तंत्रिका तंत्र संदेश का संवहन करता है, ये सबको पता है। अब कोशिका की संरचना एवं प्रकार्य के बारे में देख लेते हैं। प्रत्येक अंग छोटे भागों से बना होता है जिसे ऊतक बोलते हैं। ऊतक एक समान कोशिकाओं का वह समूह है जो एक विशिष्ट प्रकार्य करता है। ठीक है, अब कोशिका के भाग हम देख लें। कोशिका झिल्ली पहला है, यहाँ पे मैं ये पढ़ लेना आप, मैं यहाँ पे बता देता हूँ, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये मनुष्य के चीक का मतलब गाल की कोशिका बताई गई है। तो देखो कोशिका एक ये भाग है कोशिका का, ठीक है, ये एक सिंगल यून मतलब एक कोशिका है। तब कोशिका में क्या होता है, एक केंद्रक होता है जो अमूमन सर्कुलर होता है, ठीक है, तो इसे केंद्रक बोलते हैं। और केंद्रक जो है ये एक झिल्ली से, आवरण से मतलब ये ढका रहता है, जिसे केंद्रक झिल्ली बोलते हैं। ध्यान में रखना, केंद्र केंद्रक झिल्ली बोलते हैं, ठीक है। कभी-कभी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, एक दूसरे से कोरिलेशन है। केंद्रक को जो झिल्ली घेरे रहती है उसे केंद्रक झिल्ली बोलते हैं और केंद्रक सर्कुलर फॉर्म में होता है, ठीक है। इसके बाद केंद्रक को बहुत सारे द्रव के मतलब अंदर इसको इकट्ठा करके मतलब ये नेचर प्रिजर्व रखती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, कोशिका द्रव्य बोलते हैं, ठीक है। और पूरा कोशिका द्रव एक बाह्य आवरण से, एक झिल्ली से घिरा होता है जिसे कोशिका झिल्ली बोलते हैं। और अनेक कोशिकाओं से जब शरीर बनता है, किसी भी मनुष्य का अंग का निर्माण होता है, तो सारे कोशिका जो है कोशिका झिल्ली से घिरे होते हैं, एक दूसरे से अलग होते हैं। और ये जो केंद्रक झिल्ली है ना, ये कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य के बीच में वस्तुओं के आदान प्रदान को रेगुलेट करती है। तो इस चीज को ध्यान में रखना। तो यही दिया गया है कोशिका द्रव्य मतलब कोशिका का द्रव्य। कोशिका के अन्य संगठक अथवा कोशिकांग कोशिका द्रव्य में ही पाए जाते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी काय, राइबोसोम इत्यादि, ठीक है।
अब केंद्रक की बात करें तो ये कोशिका का एक महत्वपूर्ण संगठक है, सामान्यतः एक गोलाकार होता है और कोशिका के मध्य भागों में स्थित होता है। केंद्रक झिल्ली अथवा केंद्रक आवरण कहते हैं, जो ये मैंने ये बताया था, ये ये केंद्रक झिल्ली है, ठीक है। आ, और यह झिल्ली भी संलग्न होती है तथा कोशिका द्रव्य एवं केंद्रक के बीच पदार्थों के आवागमन को नियंत्रित करती है। केंद्रिका अथवा न्यूक्लियस कहते हैं, का मतलब ऑब्वियस केंद्रक को। इसके अतिरिक्त केंद्रक में धागे के समान संरचनाएं होती हैं। आप इसको इनलार्ज करो तो ये देखो, ये धागे के समान संरचनाएं होती हैं जिसे हम गुणसूत्र बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? गुणसूत्र या इंग्लिश में इसे क्रोमोजोम बोलते हैं। और यही गुणसूत्र में जीन होते हैं, मतलब जीन होते हैं, जीन के धारक हैं, और ये जीन अनुवांशिक गुणों अथवा लक्षणों को एक जनक से अगली पीढ़ी में स्थानांतरित करते हैं। तो गुणसूत्र कोशिका विभाजन के समय ही दिखाई देते हैं, हमने देखा, ठीक है। यहाँ पे जीन की, जीन की बात करी गई है, जीन नहीं, ये वाला जीन ना वो जीनाद होता है और ये जीन वो जेनेटिकली वाला जीन है। तो जीन सजीव में आनुवंशिक की इकाई है, यह जनक से संतति को आनुवंशिक लक्षण के स्थानांतरण का नियंत्रण करते हैं। वंशानुगत या आनुवंशिक गुणों के अतिरिक्त केंद्रक कोशिका के क्रियाकलापों का भी नियंत्रण करता है। सजीव कोशिका के सजीव कोशिका के समग्र संगठक को जीव द्रव्य बोलते हैं, ठीक है, प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। इसमें कोशिका द्रव्य और केंद्रिका द्रव्य दोनों सम्मिलित होते हैं। कहने का मतलब कि कोशिका द्रव्य और केंद्रिका द्रव्य के एकुमुलेटेड रूप को क्या बोलते हैं? प्रोटोप्लाज्म, that means जीव द्रव्य। जीव द्रव्य कोशिका का जीवित पदार्थ कहलाता है, ठीक है। अब ये कोशिका के बारे में, सेल्स के बारे में सब कुछ दिया हुआ है। तो देखिए, कुछ जीवाणु कोशिका का केंद्रक बहुकोशिक जीवों के केंद्रक के समान सुसंगठित नहीं होता। जो जीवाणु की कोशिका होती है ना, जो बहुकोशिक जीव होते हैं, उनके समान सुसंगठित नहीं होता। इसमें केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित रहती है, केंद्रक तो रहेगा। अब यहाँ पे मैं फिर यहाँ पे ये तो केंद्रक तो रहेगा केंद्रक, लेकिन ये जो बाह्य आवरण है ना, केंद्रक झिल्ली, ये अनुपस्थित रहती है किसमें? जीवाणुओं में, तो ध्यान में रखना। और ऐसे आ, मतलब कोशिकाओं से बने हुए जो जीव होते हैं उन्हें प्रोकैरियोटिक कोशिका मतलब कहलाती है उनकी, और प्रोकैरियोट्स कहलाते हैं ऐसे जीव। तो ऐसी कोशिकाएं जिसमें केंद्रक और केंद्रक पदार्थ और केंद्रक झिल्ली के बिना होते हैं वो क्या कहलाते हैं? प्रोकैरियोटिक कोशिका कहलाते हैं। जैसे जीवाणु और नील हरे शैवाल इसके उदाहरण हैं। और प्याज की झिल्ली और गाल की कोशिकाओं जैसी कोशिकाओं में झिल्ली युक्त सुसंगठित केंद्रक पाया जाता है। ये यूकैरियोटिक कोशिकाएं कहलाती हैं। ऐसी कोशिकाएं वाले जीव यूकैरियोट्स भी कहलाते हैं my dear friend, ठीक है। देखिए आप कोशिका द्रव्य के बीच ना बहुत सारे खाली स्थान भी दिखाई देते हैं। यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे देखो, ठीक है, ये खाली स्थान जो क्या होते हैं, इन्हें रिक्तिका बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिक्तिका बोलते हैं। तो वही नाम है नॉर्मल, जो खाली स्थान होता है उसे रिक्तिका बोलते हैं। ऑब्वियस, यह मात्र एवं बड़ी ए, यह मात्र एक एवं बड़ी हो सकती है, जैसे कि प्याज की झिल्ली की कोशिका में दिखाई देती है। गाल कोशिका में अनेक छोटी छोटी रिक्तिकाएं होती हैं। बड़ी रिक्तिकाएं आमतौर पर पौधों की कोशिकाओं में पाई जाती हैं और जंतुओं की कोशिकाओं में पाई जाने वाली ये रिक्तिकाएं बहुत छोटी होती हैं। देखिए, ट्राडेस्केंशिया पत्ती की कोशिकाओं में आपने अनेक छोटी रंगीन संरचनाएं देखी होगी। अब यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पादप कोशिका की बात करी जा रही है, तो पादप कोशिका की पत्ती की कोशिकाओं में यदि पादप में देखें तो पत्ती की कोशिकाओं में कोशिका द्रव्य छिद्री होती है और इसमें बहुत ही रंगीन संरचनाएं होती हैं जिसे प्लास्टिड बोलते हैं। तो ये देखिए, ये येलो संरचना है, तो ये प्लास्टिड बोलते हैं, येलो प्लास्टिड या कुछ भी बोल सकते हैं इसको। और यहाँ पे देखो जो ग्रीन वाला आ, मतलब संरचना है ना, इसी को बोलते हैं क्लोरोफिल। ठीक है, तो ये क्यों? क्योंकि ये रंगीन है, इसे क्लोरोप्लास्ट, ऐसे प्लास्टिड को क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं अथवा हरित लवक कहते हैं, और ये पत्तियों को हरा रंग प्रदान करते हैं। ठीक है, और इन्हीं के बदौलत पत्तियों का रंग लाल, पीला, नीला होता है। ठीक है, प्लास्टिड के बदौलत मान लीजिए नीला होगा तो नीला पत्ती होगा, ब्लू होगा तो ब्लू पत्ती होगा, तो और हरा होगा मतलब उसमें क्लोरोफिल होगा तो वो हरित लवक होगा और हरा पत्ती होगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपने देखा। अब देखिए पादप कोशिका और जंतु कोशिका की इसमें तुलना करी गई है। इसे आप होमवर्क के तरह पे आप करना। आपने पूरा चैप्टर करने के बाद कि कोशिका झिल्ली पादप का भाग है, हाँ उपस्थित है, जंतु में भी उपस्थित होती है, लेकिन सेल वाल अभी बताया कि केवल पादप कोशिका में होती है और जंतु कोशिका में नहीं होती है। वैसे ही केंद्रक, केंद्रक झिल्ली, कोशिका द्रव, प्लास्टिड और रिक्तिकाएं, आप इसका होमवर्क कर सकते हो। तो हम इसमें सारी चीजें हमने देखा और ये आ, मतलब सारांश है इसका, देख लेना, सारांश मैं मैं ही पढ़ दे रहा हूँ। अधिकतर जीवों में छोटी संरचनाएं दिखाई देती है जिसे अंग कहते हैं। सभी अंग और भी छोटे भागों से बना होता है। किसी जीव की सूक्ष्म जीवित रचना को कोशिका कहते हैं। सर्वप्रथम कार्क की कोशिकाओं की खोज रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में की। कोशिकाओं की विविध आकृतियां एवं साइज होते हैं। विभिन्न जीवों में कोशिकाओं की संख्या भी अलग अलग होती है। कुछ कोशिकाएं बहुत बड़ी और उन्हें नग्न आंखों से देखा जा सकता है, जैसे मुर्गी का अंडा। ये सारांश कुछ ज़्यादा बढ़िया नहीं है, बट आप मैं रिसाइट कर देता हूँ। कुछ जीव मात्र एक कोशिका के और अन्य जीव अनेक कोशिकाओं के बने होते हैं। एक कोशिका जीवों में एकल कोशिका एकल कोशिका ही वे सभी मूलभूत प्रकार्य करती है जो बहुकोशिक जीवों में विशिष्ट कोशिकाओं के एक समूह के द्वारा संपादित होते हैं। कोशिका के तीन मुख्य भाग होते हैं, कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य जिसे छोटी छोटी संरचनाएं पाई जाती हैं, एवं केंद्रक। केंद्रक और कोशिका द्रव्य को केंद्रक झिल्ली अलग करती है। कोशिका जिसमें सुसंगठित केंद्रक नहीं होता अर्थात केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होती है, वो प्रोकैरियोटिक कोशिका कहलाती है। पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न है क्योंकि इसमें कोशिका झिल्ली के बाहर कोशिका भित्ति होती है।
रंगीन संरचनाएं जिसे प्लास्टिड बोलते हैं केवल पादप कोशिका में पाई जाती हैं। हरे प्लास्टिड जिन्हें क्लोरोफिल पाया जाता है उन्हें क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। पादप कोशिका में एक बड़ी केंद्रीय रिक्तिका होती है, लेकिन जंतु कोशिका में अनेक छोटी छोटी रिक्तिकाएं हो सकती हैं। ठीक है, तो आप इसे देखना और टोटल इसमें जो भी क्वेश्चन आंसर है उसे समझने की, करने की कोशिश करना। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय Bharat. Hello friends, a very warm welcome to bodhisattvaPCS। जंतुओं में जनन, class eight NCERT science chapter number नौ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, जन, जनन जो है किसी भी स्पीसीज के निरंतरता बनाने के लिए नितांत ही आवश्यक है। मान लीजिए किसी स्पीसीज में जनन ना हो, प्रजनन ना हो, तो ये स्पीसीज जो है वह स्पीसीज धरती से विलुप्त हो जाएगी। अब जनन की विधियों के बारे में बात करें तो ये अमूमन दो तरीके के होते हैं, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। लैंगिक जनन में मेल और फीमेल मिल के जो है किसी नए संतति को जन्म देते हैं तो वो लैंगिक जनन कहलाता है। और इसमें बताया गया है कि जैसे पौधे में हमने पढ़ा था प्रीवियस कक्षा में, उसी के समान जंतु भी नर एवं मादा युग्मक बनाते हैं और जो संलयित होकर जाइगोट बनाते हैं, जिसे हिंदी में युग्मनज बता मतलब कहते हैं। और यह युग्मनज विकसित होकर एक नया जीव बनता है जिसको हम लैंगिक जनन कहते हैं। अब यहाँ पे मेल और फीमेल रिप्रोडक्शन ऑर्गन्स के बारे में इसमें जानकारी दी गई है। आपको ये पता है कि नर जनन अंगों में एक जोड़ा वृषण, दो शुक्राणु नलिका तथा एक पेनिस होता है, लिंग जिसे बोलते हैं। वृषण नर युग्मक उत्पन्न करते हैं जिन्हें शुक्राणु बोलते हैं, स्पर्म बोलते हैं। शुक्राणु का आकार ऐसे होता है, सूक्ष्मदर्शी में देखते हैं तो ये इसका हेड होता है, फिर मध्य भाग और ये इसका टेल होता है। ठीक है, वैसे ही मादा जनन अंगों में एक जोड़ी अंडाशय, ये अंडाशय है, ये ये अंडाशय है, ठीक है, और ये अंडवाहिनी नालिका है, ये इस, इसे डिम्ड वाहिनी भी बोलते हैं, तथा ये गर्भाशय है, ठीक है। और हर एक मास में मासिक धर्म के समय जो है यहीं से अंडा रिलीज होता है और इससे होके यहाँ तक आता है। और जब ये मेल शुक्राणु से ये दोनों एक दूसरे से मिलते हैं तो निषेचन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है और धीरे धीरे कोशिका परिवर्तित हो होती जाती है उत्तक में और उत्तक अंगों का निर्माण करके मनुष्य के बच्चे को जन्म देता है, ठीक है। आ, यही सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। और देखिए ये ऐसे ही निषेचन होता है, फर्टिलाइजेशन यही होता है। ये अंडाणु है, अंडाणु भी एक कोशिकीय होता है, यूनिसेलुलर होता है, और जो मेल का शुक्राणु भी होता है वो भी यूनिसेलुलर होता है। तो ये बहुत बढ़िया क्लिक बिट है, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है कि शुक्राणु जो है यूनिसेलुलर होता है या मल्टी सेलुलर होता है, तो ध्यान में रखिएगा। और जब दोनों एक दूसरे से मिल जाते हैं तो ये संलयित केंद्रक का निर्माण होता है, जिसे युग्मनज बोलते हैं, जायगोट बोलते हैं इसे इंग्लिश में, ठीक है, तो ध्यान में रखना। बाकी यही सारी चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें इसमें दी गई हैं।
फर्टिलाइजेशन क्या है? जनन प्रक्रम का पहला चरण शुक्राणु और अंडाणु का संलयन है, एक दूसरे से मिलते हैं। जब शुक्राणु अंडाणु के संपर्क में आते हैं तो इनमें एक शुक्राणु अंडाणु के साथ संलयित हो जाता है और शुक्राणु और अंडाणु का एक संलयन निषेचन कहलाता है, जिसे फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। निषेचन के समय शुक्राणु और अंडाणु संलयित होकर एक हो जाते हैं, जिसे जाइगोट का निर्माण होता है। ठीक है, और ये ही जाइगोट धीरे धीरे परिवर्तित होकर, जैसा कि मैंने बताया, जो ये सिंगल सेलुलर होते हैं, टिश्यूज का निर्माण होता है, फिर मनु-, मनुष्य के अंगों का निर्माण होता है और एक विकसित बच्चा जो है माँ के गर्भ से जन्म लेता है। ठीक है, तो इस तरीके का निषेचन, जो भी निषेचन होता है, फर्टिलाइजेशन यदि माँ के पेट के अंदर होता है, जो भी फीमेल होती है उसके शरीर के अंदर होता है, तो उसे आंतरिक निषेचन बोलते हैं। ठीक है, और, अ, यदि, अ, ज-, जैसे इसके उदाहरण कौन-कौन से हैं, मनुष्य, गाय, कुत्ते, मुर्गी इत्यादि जंतुओं के आंतरिक निषेचन हैं। ठीक है, अब आप सोच रहे होगे मुर्गी सर इसमें क्यों दिया गया है, मुर्गी तो अंडा देती है और बाहर उसका बच्चा वो होता है, लेकिन जो अंडा निकलता है ना उसमें पहले ही निषेचन फर्टिलाइजेशन हो चुका होता है और वो फर्टिलाइजेशन धीरे-धीरे नीचे आता है फर्टिलाइज रूप में अंडा, उस पर कठोर परत चढ़ जाती है उसके सुरक्षा के लिए और बाहर, अ, जो मादा मुर्गी होती है, मुर्गी होती है उसे निकाल देती है। ठीक है, अ, तो हमने देखा ये आंतरिक निषेचन के बारे में। देखिए आपने कभी-कभी देखा होगा कि कुछ, अ, मादाएं जो है माता नहीं बन सकती, क्योंकि उनका ये जो नलिका होती है ना, ये नलिका अंडवाहिनी जो है किसी न किसी तरीके से बाधित होती है, तो जो अंडा यहाँ से आ, मतलब रिलीज होता है ये आ ही नहीं पाता है गर्भाशय तक। ठीक है, तो और अस-, जब ये और ये जो वाहिका है ये कहीं ना कहीं बाधित होती है तो शुक्राणु भी नहीं पहुंच पाते हैं यहाँ से निषेचन करने के लिए, ठीक है, इसे मिलने के लिए। तो, अ, या एक विधि है जिसे परखनली शिशु के विषय में आपने सुना होगा। इसमें होता क्या है कि ऐसी स्थिति में डॉक्टर जो है ताज़ा अंडाणु एवं शुक्राणु एकत्र करके मेल से और फीमेल से उचित माध्यम से कुछ घंटों के लिए एक साथ रखते हैं, जिसे आईवीएफ अथवा इन विट्रो निषेचन बोलते हैं। शरीर के बाहर कृत्रिम रूप से यदि फर्टिलाइजेशन कराया जाता है, आ, जैसे माँ का अंडाणु ले लिए और पिता का शुक्राणु ले लिए और उसको बाहर किसी उचित माध्यम में अगर फर्टिलाइजेशन कराया जाता है तो उसी को आईवीएफ बोलते हैं, इन विट्रो निषेचन बोलते हैं। अगर, अ, फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो युग्मनज को लगभग एक सप्ताह तक विकसित किया जाता है, उसके पश्चात उसे माता के गर्भाशय में फिर से स्थापित कर दिया जाता है। माता के गर्भाशय में पूर्ण विकास होता है और अंततोगत्वा माता जो है सामान्य शिशु की तरह जन्म देती है उसे, ठीक है, जैसे जन्म होता है नॉर्मल। और इस तकनीकी के द्वारा बच्चे जो जन्म लेते हैं इसे परखनली शिशु बोलते हैं, ठीक है। यह एक सूडोनेम है, सूडोनिमस है ये, ठीक है, क्योंकि, अ, शिशु का विकास परखनली में नहीं होता है, माँ के, अ, गर्भाशय में होता है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ, अ, मतलब और जंतुओं के इसमें वो दिए गए हैं आ, मतलब जो भी रिप्रोडक्शन उनका सिस्टम होता है, जैसे बसंत और वर्षा ऋतु में मेढक और टोड पोखर और तालाब में मंद गति से बह, बहते झरने की ओर जाते हैं। नर मादा जो होती है वो एक साथ पान, मतलब नर और मादा एक साथ पानी में आते हैं। मादा क्या करती है, सैकड़ों अंडे निषेचित कर देती है, ठीक है। जैसे ह्यूमन में देखा मासिक धर्म के पश्चात अंडा रिलीज होता है ना, तो वैसे ही इसमें मेढक जो है, मेढक ये जो मादा मेढक है वो अंडे रिलीज कर देती है, ठीक है। और इस अंडे को मतलब ये केवल प्योर अंडा होता है, मतलब फीमेल का अंडा होता है, ठीक है। आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मुर्गी के अंडे की तरह मेढक के अंडे कवच से नहीं ढके होते हैं, अपेक्षाकृत बहुत कोमल होते हैं और जेली की एक सतह मतलब एक नॉर्मल परत के द्वारा ढके रहते हैं, जो जिससे इसको सुरक्षा मिलती रहती है, ठीक है। तो हमने देखा मादा मादा जो है अंडे दे देती है पानी में और नर उस पर क्या करता है, शुक्राणु छिड़क देता है, शुक्राणु छोड़ देता है और प्रत्येक शुक्राणु अपनी लंबी पूंछ की सहायता से जल में इधर उधर तैरते रहते हैं और शुक्राणु अंड कोशिका के संपर्क में जब आते हैं, जिसके फलस्वरूप इन मतलब फर्टिलाइजेशन होता है। इस प्रकार निषेचन जो है, जिसमें नर और मादा युग्मक का संलयन मादा के शरीर के बाहर होता है, इसे बाह्य निषेचन बोलते हैं, ठीक है। तो जो मतलब फर्टिलाइजेशन है, अगर मादा के पेट के अंदर है तो वो आंतरिक निषेचन और पेट के बाहर तो उसे बाह्य निषेचन बोलते हैं। जैसे मछली, स्टारफिश, जो भी जलीय प्राणी होते हैं ना मैक्सिमम, वो सब लोग जो है बाह्य निषेचन ही करते हैं, ठीक है। अब यहाँ देख लेते हैं भ्रूण का परिवर्धन। देखिए निषेचन के परिणाम स्वरूप जो जायगोट बनता है वो विकसित होकर भ्रूण में परिवर्तित हो जाता है। ये ये 9.8 में यही विकास दिया गया है कि माँ के अंडाशय से रिलीज हो रहा है अंडा, और फिर ये जो मेल है, मेल के शुक्राणु से ये मिलता है और यहाँ पे युग्मनज का निर्माण होता है, फर्टिलाइजेशन होता है। धीरे धीरे ये टिश्यू, ये सेल्स विकसित हो जाते हैं, टिश्यू में परिवर्तित होते हैं और गर्भाशय में आके ये भ्रूण के रूप में परिवर्तित होकर यहाँ पे गर्भाशय की दीवार के सहारे विकसित होता है, ठीक है। और इसे भ्रूण कहते हैं। भ्रूण गर्भाशय की दीवार पे रोपित होकर विकसित होता है, ये यही है, ये दिखाया गया है इसमें, ठीक है। और फिर नौ महीना बाद जो पूर्ण विकास हो जाता है माँ के शरीर में बच्चे का, तो नौ महीना बाद जो है बच्चे का नया जन्म, मतलब बच्चे का जन्म होता है। मुर्गी में भी आंतरिक निषेचन होता है, परंतु क्या मनुष्य और गाय की तरह मुर्गी भी बच्चे को जन्म देती है? नहीं देती है। जो फर्टिलाइजेशन होता है उसके फौरन बाद ही जाइगोट लगातार विभाजित होता रहता है और अंडवाहिनी में नीचे की ओर बढ़ते रहता है। इससे नीचे बढ़ने के साथ साथ इस पर सुरक्षित परत चढ़ जाती है। मुर्गी के अंडे पर दिखाई देने वाला कठोर कवच भी ऐसा सुरक्षित परत है, ठीक है। अब जब बाह्य निषेचन वाले जंतुओं की बात करें तो इसमें भ्रूण का विकास जो है, भ्रूण का विकास मादा के शरीर के बाहर ही होता है और भ्रूण अंडावरण के अंदर विकसित होता रहता है। भ्रूण का विकास पूर्ण होने पर अंडोत्पत्ति होते, मतलब अंडे से जन्म होता है। और आपने तालाब अथवा झरने में मेढक के अनेक टैडपोल तैरते हुए देखे होंगे, जो इसी माध्यम से जो है तैर, मतलब इनका जन्म होता है।
अब बात कर लेते हैं जरायुज और अंड प्रजक के बारे में, मतलब वीवी पैरस और ओवी पैरस मतलब के बारे में। तो इसमें कुछ जंतु विकसित शिशु को जन्म देते हैं, जबकि कुछ जंतु अंडे देते हैं जो बाद में शिशु में विकसित हो जाते हैं। तो जो जंतु सीधे ही शिशु को जन्म देते हैं, मतलब किसी चाइल्ड को जन्म देते हैं, उसको जरायुज बोलते हैं, वीवी पैरस बोलते हैं, ठीक है। जबकि वे जंतु जो अंड प्रजक जंतु कहलाते, मतलब जो अंडे देते हैं और उससे उनके बच्चे का निर्माण होता है, वो ओविपेरस कहलाता है, मतलब अंड प्रजक जंतु कहलाते हैं। तो ये सारी चीज़ें दी गई हैं। शिशु से वयस्कता की ओर इसमें बताया गया है कि कुछ जंतुओं में नवजात जंतु वयस्क से बिल्कुल अलग दिखाई देते हैं। रेशम कीट के जीवन चक्र का आप स्मरण कीजिए, पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था कि कैसे अंडा देती है, जो भी तितलियां होती हैं उसके बाद लर्वा का निर्माण होता है अथवा इल्ली जिसे बोलते हैं, और वो प्यूपा में कन्वर्ट होता है और फिर प्यूपा से जो है वयस्क में वो लोग परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है। तो हमने देखा कि जो वयस्कता है वो बिल्कुल ही अलग है, जो डिफरेंट स्टेज में ये अलग अलग तितलियों। फिर मेढक के अंडे की बात करें तो ये इसमें अंडा देते हैं, फिर टैडपोल लर्वा का निर्माण होता है, फिर वयस्क के रूप में ये विकसित होते हैं। ऐसे ही देखो वयस्क ये अंडे देते हैं, ऐसे अंडे बहुत सारे, फिर ये फर्टिलाइजेशन वगैरह होता है। आरंभिक टैडपोल ऐसे होते हैं, बचपन में हम कंफ्यूज हो जाते थे, यार ये तो मछली है, फिर बाद में बताया जाता था कि नहीं ये आ, क्या है, मेंढक के बच्चे हैं, ठीक है। और फिर बाद में टैडपोल ऐसे हो जाते हैं और फिर बाद में ऐसे हो जाते हैं, मतलब पूरा विकसित होने के बाद। तो ये जीवन चक्र है इनका, ठीक है। टैडपोल रूपांतरित होकर वयस्क में बदल जाता है, जो छलांग लगा सकते हैं और तैर सकता है। कुछ विशेष परिवर्तनों के साथ टैडपोल का वयस्क में रूपांतरण क्या मतलब क्या कहा जाता है, कायांतरण कहा जाता है, इसको मेटामॉर्फोसिस बोला जाता है इसे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करिए अपने लैंगिक जनन की, अब अलैंगिक जनन की बात कर लेते हैं। देखिए बहुत सारे छोटे छोटे जंतु जैसे हाइड्रा एवं सूक्ष्मदर्शीय जंतु हैं और अमीबा जो हैं, इसी प्रकार का जनन होता है इनमें, आई असेक्सुअल प्रोडक्शन होता है। That means इसमें नर और मादा का मिलन जो है आवश्यक नहीं है, ठीक है। देखिए प्रत्येक हाइड्रा एक और अधिक उभार, ये देख रहे हो ना, ये हाइड्रा का रिप्रोडक्टिव पार्ट है, यहीं से उभार होता है और धीरे धीरे नए हाइड्रा का हाइड्रा का मुकुलन होता है, बडिंग होती है, ठीक है। अब हाइड्रा में एक या अधिक उभार दिखाई दे सकते हैं। इस उभार विकसित, यह उभार विकसित होते नए जीव हैं जिन्हें मुकुल बोला जाता है, जिसमें बडिंग बोला जाता है। स्मरण कीजिए कि यीस्ट में भी मुकुल दिखाई देते हैं। हाइड्रा में भी एकल जनक से निकलने वाले ऊर्ध्व से नए जीव का विकास होता है। इस प्रकार के जनन को जिसमें केवल एक ही जनक नए जीव को जन्म देते हैं, अलैंगिक या यूं कहे कि असेक्सुअल प्रोडक्शन बोला जाता है। हाइड्रा में मुकुल से नया जीव विकसित होता है, इसलिए इस प्रकार के जनन को मुकुलन या बडिंग बोला जाता है। अब ये ये देखिए अमीबा का विभाजन, यूनिसेलुलर कैसे ये विभाजित हो जाता है। इसमें जो अमीबा का केंद्रक होता है दो भागों में विभाजन से जनन प्रक्रिया प्रारंभ होती है। इसके बाद कोशिका भी दो भागों में बढ़ जाती है और प्रत्येक भाग में केंद्रक होता है। परिणाम स्वरूप एक जनक से दो अमीबा बनते हैं। इस प्रकार के अलैंगिक जनन को जिसमें द्विविभाजित होकर दो संतति उत्पन्न करते हैं बाइनरी फिजन बोला जाता है या द्विखंडन बोला जाता है। ठीक है, तो द्विखंडन के माध्यम से किसका प्रजनन, किसमें रिप्रोडक्शन होता है, अमीबा में होता है। ठीक है, फिर यहाँ पे क्लोनिंग भी होती है। देखिए ये एक अन्य विधि है, किसी समरूप कोशिका या अन्य जीवित कोशिका या अन्य जीवित भाग अथवा संपूर्ण जीव को कृत्रिम रूप से उत्पन्न करने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, क्लोनिंग बोलते हैं। आ, किसी जंतु की सफलतापूर्वक क्लोनिंग सर्वप्रथम इयान विल्मट और उनके सहयोगी ने एडिनबर्ग स्कॉटलैंड के रोजलिन इंस्टीट्यूट में की थी। उन्होंने एक भेड़ को क्लोन किया था जिसका नाम डॉली रखा गया था, यही डॉली है। डॉली का जन्म पाँच जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को हुआ था। यह क्लोन आ, क्लोन किया जाने वाला पहला स्तनधारी था। ठीक है, ये भेड़ था डॉली, और इस पे बाद में इसको इन्फेक्शन हो गया, मतलब इसके हाँ मतलब उसमें फेफड़े वगैरह में इन्फेक्शन हो गया और बाद में 2003 में इसकी मृत्यु भी हो गई थी डॉली की। ठीक है, तो ये ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है। बाकी ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो जाता है और हम जो है आज दो चैप्टर कम से कम पढ़ने की कोशिश करेंगे। और आज करंट अफेयर्स का कोई वो नहीं आएगा। मैं जन मतलब आपको नवंबर से नवंबर से आपको फैब तक जो है, फैब 2023 तक, नवंबर 2022 से फैब 2023 तक इकोनॉमी का करंट अफेयर्स कल रात में प्रोवाइड करा दिया था, उसे पूरा याद कर लेना, कंठस्थ कर लेना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आज जो है दो चैप्टर करंट अफेयर्स के जगह पे मैं और पढ़ाऊंगा ताकि जल्दी जल्दी हम NCERT को ख़त्म करें। ठीक है, मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। Friends, a very warm welcome to bodhisattvaPCS। अभी हम पढ़ने वाले हैं विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, chapter number 14, class 8 NCERT science. और हाँ देखिए, इसमें चैप्टर नंबर 13 भी है जो साउंड से रिलेटेड है, तो इसके बाद हम उस वाले चैप्टर को पढ़ लेंगे। पहले देखिए विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का मतलब क्या, कि विद्युत धारा किसी द्रव से होकर गुजारी जाती है तो उसमें जो रासायनिक आ, मतलब परिवर्तन होते हैं वो विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव है। और ये पूरा चैप्टर इसी के बारे में है कि कौन से द्रव से विद्युत धारा प्रवाहित की जा सकती है और कौन से द्रव से नहीं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और इसमें सब एक्सपेरिमेंट बच्चों वाला दिया गया है और इसी एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट के माध्यम से डिसीजन मेकिंग तक हम मतलब डिसीजंस तक पहुंचते हैं कि फलाना चीज़ क्या विद्युत का सुचालक है या कुचालक है। तो देखिए, जिस भी द्रव में एसिड बेस और सॉल्ट हो, ये सारे द्रव जो है विद्युत के सुचालक होंगे, मतलब विद्युत के अच्छे सुचालक होंगे। जैसे नींबू का रस एसिडिक है, ऑब्वियस विद्युत का सुचालक है। सिरका विद्युत का सुचालक है। टोंटी का पानी पूर्णतः शुद्ध नहीं होता, तो ये भी क्या है, विद्युत का सुचालक है। वनस्पति तेल ये विद्युत का उतना अच्छा सुचालक मतलब चालक नहीं है। दूध, इसमें भी अशुद्धियाँ होती हैं, सॉल्ट वगैरह होता है, एसिड होता है, तो ये सब विद्युत के सुचालक हैं। शहद विद्युत के सुचालक नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने देखी, तो ये देखना बस यही है जो क्लिक बीट हैं छोटे छोटे। यही इसमें बताया गया है कि देखिए जब जो डिस्टिल्ड वाटर होता है ना, डिस्टिल्ड वाटर का आसुत जल का मतलब क्या, एकदम प्योर जल, जो मतलब उसमें कोई एसिड और लवण वगैरह कुछ भी नहीं हो, सॉल्ट वगैरह कुछ भी नहीं होते हैं। तो इस समय जब यदि आसुत जल की बात करें तो ये विद्युत का कुचालक होता है, कुचालक होता है, इससे विद्युत धारा होकर प्रवाहित नहीं हो सकती है। लेकिन यही जब इसमें नमक घोल देते हैं तो हमें नमक का घोल प्राप्त होता है और ये विद्युत का अच्छा चालक है। जो जल हमें नलों, हैंडपंपों, कुओं, तलों आदि से प्राप्त होता है वह शुद्ध नहीं होता और इसमें अनेक लवण घुले हो सकते हैं। खनिज लवणों की थोड़ी मात्रा इसमें प्राकृतिक रूप से विद्यमान होती है, इसलिए यह जल विद्युत का सुचालक होता है। इसके विपरीत आसुत जल लवणों से मुक्त होने के कारण ये विद्युत का हीन चालक है। ठीक है, तो यही सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं। बाकी ये छोटे छोटे से क्लिक बिट्स दिए गए हैं। ये देखिए कि एक अठारह सन अठारह सौ में एक ब्रिटिश रसायन विलियम निकलसन ने यह दर्शाया कि यदि इलेक्ट्रोड जल में डूबे हों तथा उनके द्वारा विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन के बुलबुले उत्पन्न होते हैं और ऑक्सीजन के बुलबुले बैटरी के धन टर्मिनल से जुड़े इलेक्ट्रोड पर तथा हाइड्रोजन के बुलबुले दूसरे इलेक्ट्रोड पर बनते हैं। तो ये मतलब ये एक्सपेरिमेंट याद रखना। अब इसमें अगला है विद्युत लेपन के बारे में। अब विद्युत लेपन क्या है? विद्युत के प्रभाव से किसी धातु के ऊपर किसी अन्य परत को चढ़ाना आ, क्या है, वो विद्युत लेपन की क्रिया है। तो देखिए विद्युत द्वारा किसी पदार्थ पर किसी वांछित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को विद्युत लेपन कहते हैं, या विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का एक सर्वाधिक सामान्य उपयोग है। तो यही सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं, ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, छोटा सा चैप्टर था, आप इसे चाहो तो आप एक्सपेरिमेंट भी पढ़ सकते हो। वैसे जो मुझे इंपॉर्टेंट लगा मैंने आपको ये बता दिया, ठीक है। बात कर लेते हैं ध्वनि के बारे में। देखिए ध्वनि कैसे उत्पन्न होती है, ध्वनि के कुछ प्रकार रिलेशंस वगैरह के बारे में एक दूसरे से दिखाया गया है। किसी वस्तु के माध्य स्थिति पर इधर उधर आगे पीछे होने की वाली गति को कंपन कहते हैं, प्रीवियस कक्षा में देखा। यदि मान लीजिए कि एक आपने रबड़ ले लिया, इसको खींच के तान के और बीच में इसको छोड़ दिया तो ये ऊपर नीचे ऐसे ऐसे वाइब्रेट करेगा और आप ध्यान से सुनोगे तो ये ध्वनि भी उत्पन्न करेगा। तो ये यही बताना चाह रहा है कि ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपन बहुत ज़रूरी है और जैसे रबड़ जो है धीरे धीरे जब कंपन करना बंद हो कर देता है तो ध्वनि भी बंद हो जाती है, ठीक है। तो ये कंपन कभी कभी इतना होता है कि हम किसी कंपन को मतलब वाइब्रेशन को अनुभव कर पाते हैं, किसी को नहीं कर पाते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक खाली थाली पे एक चम्मच से आप धीरे से मार दो तो ध्वनि तो उत्पन्न होगी, लेकिन हम कंपन देख नहीं सकते हैं, लेकिन जब उस पर हाथ रखेंगे तो वाइब्रेशन हमें अनुभव होता है, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें क्लिक बिट्स इसमें दी गई हैं। फिर मनुष्यों के द्वारा ध्वनि कैसे उत्पन्न की जाती है? मनुष्य ध्वनि का वाक्य यंत्र या कंठ जिसे लैरिंग्स बोलते हैं, इसी के द्वारा उत्पन्न होता है, ठीक है। ध्यान में रखना, इसमें क्रियाकलाप आगे दिया गया है कि ध्वनि संचरण के लिए क्या माध्यम की आवश्यकता होती है। जी हाँ, बिल्कुल माध्यम की आवश्यकता होती है। यदि मान लीजिए कि ये, ये इसमें बताया गया है प्रैक्टिकल कि आप एक सेलफोन ले लो और एक ग्लास में रख लो, उसमें से हवा निकाल दो और तो देखोगे कि सेलफोन की ध्वनि आपको सुनाई ही नहीं देगी। यदि रिंग वगैरह होगा तो रिंग होगा तो बाहर तक ध्वनि आपकी नहीं सुनाई देगी, ठीक है। तो यही इसमें बताया गया है कि ध्वनि के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है और ध्वनि पूरी तरह सुनाई देना, ये कारण, इसका कारण यह है कि ध्वनि को संचरण के लिए कोई माध्यम चाहिए। जब किसी बर्तन में वायु पूरी तरह निकाल दी जाती है तो वहाँ पे निर्वात उत्पन्न हो जाता है, ध्वनि निर्वात में संचरित नहीं कर सकती है, ठीक है। तो इसीलिए चंद्रमा पे मान लीजिए कोई माध्यम नहीं मिल पाता है, चंद्रमा पे हमारा एयर अवेलेबल नहीं है, मून पे बहुत गंदा लिख रहा हूँ मैं तो, मून पे एयर अवेलेबल नहीं है तो वहाँ पे क्या होगा, हम ध्वनि नहीं सुन सकते। ध्वनि के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। तो थोड़ा बहुत कोई माध्यम ये होता है कि ज़्यादा ध्वनि का तीव्र वहन करेगा, कुछ कम करेगा, जैसे द्रव हो गया या मेटल हो गया, मेटल अधिक हम इसमें ध्वनि इस माध्यम के तरीके से सुन सकते हैं इस माध्यम के द्वारा, ठीक है। और हम ध्वनि को अपने कानों के द्वारा सुनते हैं, जिसे कर्ण ईयर ड्रम पे जाके कोई भी जब ध्वनि की आवृत्ति जो है, ध्वनि का वाइब्रेशन ईयर ड्रम पे जाता है और वाइब्रेट होता है तो हमें उसकी वेद संवेदना मिलती है और हम उसे सुन सकते हैं। तो ये ईयर ड्रम के बारे में बताया गया है। फिर कंपन का आयाम, आवर्तकाल और आवृत्ति के बारे में बताया गया है कि देखिए जब ध्वनि के लिए कंपन आवश्यक है तो कंपन का आयाम, आवर्तकाल और आवृत्ति किस तरीके से ध्वनि से रिलेटेड है इसके बारे में बताया गया है। इसमें कहा गया है कि हम जानते हैं कि किसी वस्तु का बार बार इधर उधर गति करना कंपन कहलाता है। इस गति को दोलन गति भी कहते हैं, जो कि आप पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं, इसी के बारे में बताया गया है। प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को आ, क्या बोलते हैं, आवृत्ति बोलते हैं। आवृत्ति को हर्ट्ज में मापा जाता है, ध्यान में रखिएगा। इसका संकेतक एच जेड होता है। एच जेड आवृत्ति एक दोलन प्रति सेकंड के बराबर होती है, ठीक है, तो ध्यान में रखना। ध्वनियाँ विभिन्न प्रकार की हो हो सकती हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि कौन से कारक इन्हें भिन्न बनाते हैं? तो आयाम और आवृत्ति जो है किसी ध्वनि के दो महत्वपूर्ण गुण हैं जो इनको अन, अन, मतलब एक दूसरे में अंतर उत्पन्न करते हैं कि ये फलाने की ध्वनि है और ये किसी अन्य चीज़ की ध्वनि है। ध्वनि की प्रबलता उसके आयाम पर निर्भर करती है। जब किसी कंपित वस्तु का आयाम अधिक होगा उसके द्वारा उत्पन्न ध्वनि भी प्रबल होगी। जब आयाम कम होगा, that means amplitude, तो ध्वनि भी मंद होगी। ध्यान में रखिएगा रखिएगा, ठीक है। इसके साथ साथ इसमें आगे बताया गया है कि ध्वनि की प्रबलता ध्वनि उत्पन्न करने वाले कंपनों के आयाम के वर्ग के समानुपाती होती है, ठीक है। अर्थात यदि आयाम दोगुना हो जाए तो प्रबलता चार गुना अधिक बढ़ जाएगी, ठीक है। प्रबलता को डेसिबल में मापते हैं। तो सामान्य श्वास का डेसिबल कितना होता है? टेन डीबी, मंद फुसफुसाहट थर्टी डीबी, सामान्य बातचीत साठ डीबी, व्यस्त यातायात सत्तर डीबी, औसत फैक्ट्री अस्सी डीबी। अस्सी डीबी से ऊपर का प्रबल शोर जो है ये कष्टदायक होता है। आवृत्ति ध्वनि की तीक्ष्णता या तीक्ष्णता या तारत्व को निर्धारित करती है। यदि कंपन की आवृत्ति अधिक होगी तो हम कहेंगे कि ध्वनि तीखी है, और यदि कंपन की आवृत्ति कम होगी तो हम कहेंगे ध्वनि का तारत्व कम है। तो इसमें यही बताया गया है कि ढोल जो है मंद आवृत्ति से कंपित करता है, तो इसलिए कम तारत्व के कारण यह ध्वनि उत्पन्न करता है, डम डम, मतलब इसमें बेस होता है। दूसरी ओर सीटी की आवृत्ति अधिक होती है और इसलिए अधिक तारत्व की ध्वनि उत्पन्न करता है और बहुत जोर से तीक्ष्ण सुनाई देता है। लेडीज की ध्वनि भी ऐसे ही होती है। पक्षी उच्च तारत्व की ध्वनि उत्पन्न करता है, जबकि शेर की दहाड़ जो है इसमें तारत्व कम मंद होता है, तथापि शेर की दहाड़ अत्यंतिक प्रबल होता है, जबकि पक्षी की ध्वनि दुर्बल होती है। ठीक है, तो हमने ये आवृत्ति और एम्पलीट्यूड में ध्वनि से रिलेशन देख लिया। श्रव्य और अश्रव्य ध्वनियों की बात करें तो केवल मान लीजिए हम 20 हर्ट्ज से मतलब जो मिनिमम पॉइंट है, लिमिट है, वो 20 एच जेड है और अपर लिमिट है वो 20 एच जेड है। इसी के रेंज की ध्वनि हम सुन सकते हैं, बियॉन्ड इसके हम नहीं सुन सकते। इसे अश्रव्य ध्वनियाँ बोलते हैं, लेकिन कुत्ते वगैरह लोग बीस हज़ार एच जेड से भी अधिक की आवृत्ति की ध्वनियों को सुन सकते हैं। ठीक है, शोर और संगीत में क्या अंतर है? तो शोर सामान्यतः जो अप्रिय ध्वनियाँ होती हैं जो आपके मना मस्तिष्क को बेचैन करें वो शोर कहलाती हैं। सुरत्व ध्वनि जो आपको आनंद की अनुभूति कराती है, सुखद अनुभूति देती है, वो सुर मतलब सुस्वर ध्वनि कहलाती है, सुरत्व ध्वनि कह रहा हूँ। <clears throat> ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना। इसके बाद ध्वनि प्रदूषण की बात होती है तो देखिए हमने देखा कि 80 डेसिबल से ज़्यादा की ध्वनि जो है हमारे लिए सही नहीं होती है, और जो भी ये उत्पन्न करते हैं वो कहीं ना कहीं से क्या होता है उससे ये ध्वनि प्रदूषण होता है। जैसे हम कूलर चला रहे हैं, एसी चला रहे हैं, वॉशिंग मशीन चला रहे हैं, मिक्सी चला रहे हैं घर में, तो ये सब ध्वनि प्रदूषण करती हैं। ध्वनि प्रदूषण की क्या हानियाँ हैं? अनिद्रा, तो स्ट्रेस, चिंता, अन्य बहुत से स्वास्थ्य संबंधी ध्वनि प्रदूषण के कारण उत्पन्न होते हैं। ठीक है, तो इसलिए ध्वनि प्रदूषण के हानिकारक प्रभाव को कम करने के लिए सड़कों और भवनों के आसपास पेड़ लगाना चाहिए, जिससे कि ध्वनि आवासों तक ना पहुंच पहुंच सके। ठीक है, तो ये ये चीज़ें थी जो दो चैप्टर आपने ख़त्म कर लिया, और जो भी चैप्टर रिमेनिंग बचा हुआ है तो शाम को दो तीन चैप्टर और मैं प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। पिछली कक्षा रिवाइज करते रहिएगा, करंट अफेयर्स भी पढ़ते रहिएगा, और जो मैं डेली एक दो तीन चार जो भी चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं NCERT का, आप इसे आ, मतलब रिवाइज करते रहिए, खुद से भी पढ़ते रहिए। ठीक है, मिलते हैं अगली कक्षा में। Hello friends, a very warm welcome to BodhisattvaPCS. आज का पहला चैप्टर है कुछ प्राकृतिक घटनाएं, chapter number 15, class 8, NCERT science. देखिए, प्राकृतिक घटनाओं में इसमें तड़ित और भूकंप के बारे में बात करा गया है। विद्युत के, आपने देखा होगा कि जब विद्युत के तार ढीले हो जाते हैं तो विद्युत खंभों पर चिंगारियां देखी होंगी।
यह परिघटना उस समय बहुत अधिक हो जाती है जब पवन चलने पर तार हिलते डुलते हैं। आपने सॉकेट में प्लग के ढीले होने पर भी चिंगारियां निकलने देखती होगी। तड़ित भी एक विशाल स्तर की विद्युत चिंगारी है, ठीक है। देखिए इसके बारे में सबसे पहले 600 ईसा पूर्व से भी पहले प्राचीन यूनानी यह जानते थे कि जब एम्बर का फर से रगड़ते हैं, जब एम्बर एक प्रकार का रोल होता है, उसे फर से रगड़ते हैं तो बालों जैसी हल्की वस्तुओं को आकर्षित कर लेता है। आपने यह भी देखा होगा कि जब आप ऊनी अथवा पॉलिएस्टर के वस्त्रों को उतारते हैं तो आपके बाल खड़े हो जाते हैं। यदि आप अंधेरे में इन वस्त्रों को उतारते हैं तो चट चट की ध्वनि के साथ चिंगारी तक भी देख सकते हैं। सत्रह सौ बावन में अमेरिकी वैज्ञानिक बेंजामिन फ्रैंकलिन ने यह दर्शाया कि तड़ित तथा आपके वस्त्रों में उत्पन्न चिंगारी वास्तव में एक एक ही परिघटना है, परंतु इस तथ्य के साकार होने में लगभग 2000 वर्ष लगे my dear friend, ठीक है। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे जो बेसिक कंसेप्ट है वो तड़ित का है कि तड़ित होता क्या है और इससे कैसे बचाव किया जाता है। और ऑब्वियस आपने देखा होगा कि थंडर से बिहार में काफ़ी लोगों की मृत्यु हो जाती है तो सरकार पूरा बचाव वगैरह रखती है, ठीक है। तो यहाँ पे वो बाद में हम देखेंगे। यहाँ पे सबसे बे, जो बेसिक चीज़ है ना, बच्चों वाली चीज़ है। हम स्कूल में क्या करते थे, पेंसिल ले लेते थे और अपने बाल में खूब रगड़ के और कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े रख देते थे और पेंसिल को ऊपर रखते थे, तो कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े जो है कई तो चिपक जाते थे पेंसिल में और सारे खड़े हो जाते थे, ठीक है। तो ये कैसे हुआ, ये आवेशन के थ्रू हुआ। जब हम अपने बाल में रगड़ते थे तो पेंसिल जो है आवेशित हो गया और वो कागज़ के टुकड़े को अपनी तरफ आकर्षित करने लगा, ठीक है। इसमें अब आवेशों के प्रकार तथा इनकी अन्योन्य क्रिया के बारे में दिखाया गया है। तो इसमें यही है कि देखिए होता क्या है कि सेम आ, मतलब आवेश होता है ना, मान लीजिए धनावेश की बात करें तो धनावेश और धनावेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। तो वहीं बताया गया है, जो भी इसमें प्रक्षेपण करके दिखाया गया ना उसका सारांश यहाँ पे दिया गया है कि एक आवेशित गुब्बारे ने दूसरे आवेशित गुब्बारे को प्रतिकर्षित किया, एक आवेशित रिफिल ने दूसरी आवेशित रिफिल को प्रतिकर्षित किया, मतलब उसमें उसका अट्रैक्शन नहीं करा, ठीक है। और परंतु एक आवेशित गुब्बारे ने आवेशित रिफिल को आकर्षित किया है, ठीक है। यह क्या इंगित करता है कि हम कह सकते हैं कि सजातीय, सजातीय का मतलब एक ही प्रकार के आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, जबकि विजातीय भिन्न प्रकार के आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ठीक है। मान्यता के अनुसार रेशम से रगड़ने पर कांच की छड़ द्वारा अर्जित आवेश धनावेश कहते हैं और अन्य प्रकार के आवेश को ऋणावेश कहते हैं। तो ध्यान में रखिएगा, ये।
नॉर्मल पूछा भी जा सकता है और नहीं भी पूछा जा सकता है, ज़्यादा यहाँ पे क्लिक बिट है नहीं, बट आपको ध्यान में रखना चाहिए इस चीज़ को। आपके विचार से प्लास्टिक स्ट्रॉ पर किस प्रकार का आवेश होना चाहिए? आपका यह अनुमान कि प्लास्टिक स्ट्रॉ पर ऋण आवेशित होना चाहिए सही है। रगड़ने पर उत्पन्न विद्युत आवेश स्थैतिक होते हैं, वे स्वयं गति नहीं करते हैं। जब आवेश गति करते हैं तो विद्युत धारा बनती है। क्लास छठी कक्षा में हमने विद्युत धारा के विषय में अध्ययन करते आ रहे हैं छठी कक्षा से ही। परिपथ में प्रवाहित होने वाली यह विद्युत धारा जिसे बल्ब चमकता है अथवा तार गर्म हो जाता है, कुछ और नहीं वरन आवेशों का प्रवाह ही है, ठीक है। तो ये यहीं पे दिखाया गया, ये प्लास्टिक वाली आप कह रहे होंगे कि प्लास्टिक के स्ट्रॉ पे किस प्रकार का आवेश होना चाहिए, तो ये ऋण आवेश होगा। ये यहाँ पे देखा गया है कि जब आवेशित कांच की छड़ को पॉलीथीन में रगड़े गए तो आवेशित प्लास्टिक स्ट्रॉ के निकट लाते हैं तो दोनों के बीच आकर्षण होता है, ठीक है। तो ये देखना, जब जब यहाँ पे कांच के छड़ में धनावेश होगा तो ऑब्वियस प्लास्टिक के छड़ पे क्या होगा, ऋणावेश होगा, तभी तो एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। आवेश का स्थानांतरण के बारे में बात करा गया है इसमें कि आ, किसी वस्तु को हम देखते हैं कि यह आवेशित है अथवा नहीं, ये विद्युत दर्शी से पॉसिबल है। इस प्रकार हमें ज्ञात हुआ कि विद्युत आवेश को किसी आवेशित वस्तु से अन्य वस्तु में धात्विक चालक द्वारा भेजा जा सकता है, ठीक है। मतलब धात्विक चालक द्वारा किसी भी वस्तु के आवेश को आवेशित वस्तु से अन्य वस्तु में धात्विक चालक के द्वारा भेजा जा सकता है। ये छोटे-छोटे ये सारांश, मतलब जो एक्सपेरिमेंट हुआ है उसका आउटकम्स है, ठीक है। किसी आवेशित वस्तु से आवेश को पृथ्वी में भेजने की प्रक्रिया को भू संक्रमण कहते हैं। अर्थिंग नहीं बोलते हैं, अर्थिंग कि हाँ अर्थिंग चला गया। उससे क्या होता है कि जो भी आवेश होता है ना एक्स्ट्रा वो चला जाता है भूमि के अंदर, तो ये भू संक्रमण, भू संपर्कण के कारण होता है। अब तड़ित की कहानी देख लेते हैं, तड़ित क्या होता है। देखिए, गरज वाले तूफानों के बनते समय वायु की धाराएँ ऊपर की ओर जाती हैं जबकि जल की बूंदें नीचे की ओर जाती हैं, ठीक है। इस प्रबल गतियों के कारण आवेश का पृथक्करण होता है एक प्रक्रिया द्वारा जिसे हम अपनी अभी पूर्णतः नहीं समझा, मतलब अभी छोटे सातवीं कक्षा के बच्चों को आठवीं कक्षा के नहीं समझा सकते। इसमें बताया गया है कि बादलों के ऊपरी किनारे के निकट धनावेश एकत्र हो जाता है तथा ऋणावेश बादलों के निचले किनारे पर संचित हो जाता है। धरती के निकट भी धनावेश का संचय होता है। जब संचित आवेशों का परिमाण अत्यधिक हो जाता है तो वायु जो विद्युत की हीन चालक है आवेशों के प्रवाह को नहीं रोक पाती। ऋणात्मक और धनात्मक आवेश मिलते हैं और प्रकाश की चमक वाली धारियाँ तथा ध्वनि उत्पन्न करते हैं। इसे हम तड़ित के रूप में देखते हैं और जब ये उत्पन्न करते हैं तो इसको विसर्जित कर देते हैं और इस क्रिया को विद्युत विसर्जन कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपने देखा ऊपरी बादलों का हिस्सा जो है ये धनावेश हो गया और ये निचला हिस्सा ऋणावेश हो गया। जब ये एक दूसरे के संपर्क में आते हैं तो ये तड़ित का मतलब विद्युत का उत्पादन करते हैं और नीचे जो है धरती पर विसर्जित करते हैं इसे, ठीक है।
और धरती भी क्या होती है, धनावेशित होती है, तो ये एक दूसरे के प्रति आकर्षण होता है। तो ये बात ध्यान में रखना। और इसी के संपर्क में आने पे लोगों की मृत्यु हो जाती है, क्योंकि सीधे सीधे विद्युत की धारा उनके ऊपर गिर जाती है। तो ये ध्यान में रखना। अब तड़ित से सुरक्षा कैसे है? आए दिनों जैसे बरसात शुरू होती है, आप देखे होंगे न्यूज़ पेपर्स में बिहार सरकार के द्वारा जो है कई तरीके की सावधानियां बरतने की बात करी जाती है। तो ये किससे सुरक्षा करने की बात करी जाती है? तड़ित से सुरक्षा करने की बात करी जाती है, क्योंकि बहुत सारे लोग खेतों में काम करते समय या बाहर जब होते हैं तो अपने जान माल से हाथ धो बैठते हैं। देखिए, जैसे ही गरज आप सुनते हो किसी सुरक्षित स्थान पर तुरंत पहुंचने की यह चेतावनी है, क्योंकि पहले गरज होता है और उसके बाद विद्युत का विसर्जन हो जाता है। अंतिम गर्जन सुनने के बाद सुरक्षित स्थान से बाहर आने से पहले कुछ देर प्रतीक्षा करनी चाहिए। ठीक है, तो ये बात ध्यान में रखना, कहीं तड़ित वगैरह कहीं जा रहे हो और ऐसा कुछ गरज वरज हो तो आप सुरक्षित स्थान पे कैसे जाएंगे। सुरक्षित स्थान का पता कैसे लगाएंगे कि कौन सा स्थान सुरक्षित है? यदि आप किसी कार अथवा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट क्लिक बिट्स हैं। यदि आप किसी कार अथवा बस के द्वारा यात्रा कर रहे हो तो वाहन की खिड़कियां और दरवाजे बंद होने पर इसके भीतर आप सुरक्षित हैं। ठीक है, क्योंकि विद्युत के उससे होना मतलब प्रवाहित होने के लिए ऑब्वियस उसको चाहिए एयर जो है विद्युत का मतलब एक तरीके से कुचालक ही मानिए। ठीक है, और तो बॉडी से होके मतलब जो भी आप बस में या कार में बैठते होगे तो उससे बॉडी से होके विद्युत धारा नीचे धरती में चली जाती है और नीचे अंदर जो है वो निर्वात की स्थिति होती है एक तरीके से, उसको माध्यम नहीं मिल पाता है। तो जो भी व्यक्ति अंदर बैठा रहता है कार में या बस में तो उसको हानि नहीं पहुंचती है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। इसमें इसमें बात करी गई है कि डोरी वाले फ़ोन और मोबाइल फ़ोन का उपयोग नहीं करना चाहिए जब ऐसा मतलब चीज़ है। कंप्यूटर, टीवी जैसे विद्युत उपकरणों के प्लगों को सॉकेट से निकाल देना चाहिए जब भी तड़ित वगैरह का इंसिडेंट होता है। तो अब देखिए तड़ित चालक क्या होते हैं। देखिए आप भवनों को सुरक्षित करने के लिए, मंदिरों को, बड़े-बड़े ऊंची इमारतों को एक धातु का ये छड़ जो है थोड़ा सा ऊपर निकाल के और उसे सीधे भू संपर्क कर दिया जाता है, भूमि में डाल दिया जाता है, ताकि अगर यहाँ पे कहीं तड़ित वगैरह निकले भी, गिरे भी तो ये आराम से इसको अपनी तरफ आकर्षित कर ले और सीधे उसको भूक्षेपित कर दे, मतलब भूमि के अंदर भेज दे, तो इसे मकान वगैरह जो है सुरक्षित हो जाते हैं। अब बात आती है भूकंप की। इंपॉर्टेंट है भूकंप, ठीक है। एक्चुअली इसमें बच्चों वाला ही सारा क्लिक बीट है, बट मैं आपको बता दे रहा हूँ भूकंप होता क्या है। देखिए भूकंप जो बहुत कम समय तक रहता है, पृथ्वी का कंपन अथवा कोई झटका होता है या पृथ्वी की भूपर्पटी के भीतर गहराई में गड़बड़ के कारण उत्पन्न होता है। भूकंप हर समय सब जगह आते रहते हैं, तो ये बात सही है। आप कह रहे होगे ये कौन सी बला है, हमें तो पता ही नहीं चलता जी। तो बहुत सारे भूकंप जो है इंटेंसिटी that means उसकी आवृत्ति जो है वो काफ़ी कम होती है, तो इसलिए हमें पता नहीं चल पाता। और जो बड़े बड़े भूकंप होते हैं, ज़्यादा झटकों के जिसकी इंटेंसिटी हाई होती है, जब वैसे भूकंप आते हैं तो हमें पता चलता है। अब ये भूकंप का कारण क्या है, ये आ, इसमें बताया गया है आगे। पहले जब भूकंप की जानकारियाँ नहीं होती थी ना, तो लोग मनगढ़ंत कहानियाँ बनाते थे। जैसे मान लीजिए सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण की जानकारी नहीं थी हमें बचपन में, तो हम क्या कहते थे कि राक्षस भगवान जी को खा लिया है और अब इतना आधे घंटे तक खाए रखेगा, उसके बाद उगलेगा तो सूरज भगवान भी फिर रोशनी देंगे। तो ये बचपन बालमन हमारा था, हमें जानकारी नहीं थी। तो ये जो साइंटिफिक घटनाएँ होती हैं, ज्योग्राफिकल एस्ट्रोनॉमिकल घटनाएँ होती हैं, तो ये सारी चीज़ें हमें एक तरीके से कहानी और डरावनी लगती थी। तो जैसे जैसे जानकारी बढ़ती है, डर जो है आपके पर्सनालिटी से दूर भगता है। तो यही कॉन्सेप्ट है कि धीरे धीरे जब आप पढ़ाई करते जाओगे तो आपको बीपीएससी का डर जो है नहीं सताएगा, क्योंकि आपका धीरे धीरे कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। देखिए इसमें पृथ्वी की संरचना दिखाई गई है। ये सेंटर है आंतरिक कोण, उसके बाद बाह्य क्रोड़ होता है, उसके बाद ये प्रवार मेंटल होता है और अब ऊपरा जो लेयर होता है उसे भूपर्पटी बोलते हैं। एनसीईआरटी की ज्योग्राफी में मैंने सारी चीज़ें पढ़ा दी थी, अब प्रीवियस लेक्चर आप देख लेना, इंपॉर्टेंट है। बट यहाँ पे दिया हुआ था और एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन अराइज होते हैं तो इंपॉर्टेंट है, मैंने सोचा बता देता हूँ। पृथ्वी की तरह इस परत, पृथ्वी की तरह परत का एक खंड में नहीं है, पृथ्वी की यह परत एक खंड में नहीं है, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा जो ये भूपर्पटी है ना या प्रवार मेंटल, ये एक खंड में होते नहीं है, ठीक है। ये कई कई टुकड़ों के मतलब मिलने से बनते हैं, टुकड़ों में विभाजित होते हैं और प्रत्येक टुकड़े को प्लेट बोला जाता है, ठीक है। ये आप देख रहे हो पंद्रह दशमलव दस में ये दिखाया गया है, ये सारे प्लेट्स हैं। जो भी आप ये बाउंड्री देख रहे हो ना, इस प्लेट, ये अफ्रीकन प्लेट है, ये उत्तरी अमेरिकन प्लेट है, ये दक्षिण अमेरिकन प्लेट है, ये इंडो ऑस्ट्रेलिया प्लेट है, ये यूरेशियन प्लेट है, ये यू, तो ये सारे प्लेट्स हैं। तो कई सारे के प्लेट से जो है बन के पृथ्वी का निर्माण हुआ है, ठीक है। और प्रत्येक टुकड़े को प्लेट कहते हैं। ये प्लेट निरंतर गति करते रहते हैं और जब एक दूसरे से रगड़ खाते हैं, मान लीजिए ये किनारा हो गया, ये किनारा हो गया, एक दूसरे से रगड़ खाते हैं अथवा टक्कर के कारण होता क्या है कि एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे चली जाती है। ये दिखा रहे हैं ना, ये वाली प्लेट इस प्लेट के नीचे चली जा रही है, तो इसके कारण भूपर्पटी में विक्षोभ उत्पन्न होता है। जो भी ऊपरी क्रस्ट होता है उसमें विक्षोभ होता है और यही विक्षोभ पृथ्वी की सतह पर भूकंप के रूप में दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने देखा। आगे बताया गया है कि पृथ्वी पर भूस्पंद ज्वालामुखी के फटने अथवा किसी उल्का पिंड के पृथ्वी से टकराने अथवा किसी भूमिगत नाभिकीय विस्फोट के कारण भी होता है, परंतु अधिकांश भूकंप पृथ्वी की प्लेटों की गतियों के कारण भी होत, गतियों के कारण होते हैं। भूकंप प्लेटों की गतियों के कारण उत्पन्न होते हैं। जहां प्लेटों की समय सीमाएं दुर्बल होती हैं वहां भूकंप आने की संभावना अधिक रहती है। ठीक है, मतलब जहाँ पे मैं बताऊंगा कि मान लीजिए ये क्रस्ट है, आके यहाँ पे रगड़ खा रहे हैं, तो इसकी सीमाएं यदि दुर्बल हैं तो यहाँ पे ये भूकंप प्रोन एरिया होगा, यहाँ पे भूकंप आने की ज़्यादा संभावना होगी, वहाँ भूकंप आने की संभावना अधिक होती है। और इन दुर्बल क्षेत्रों की आ, को भूकंपी क्षेत्र आ, मतलब भूकंपी क्षेत्र अथवा भ्रंश फॉल्ट जोन भी कहते हैं, इसे भ्रंश क्षेत्र अथवा फॉल्ट जोन भी कहते हैं। भारत के अति भूकंप आशंकित क्षेत्र आपको मैं बताना चाहूँगा, ये है आपका जम, ये हिमालय वाला एरिया होता है, ठीक है, ये जम्मू कश्मीर वाला, ये टोटल हिमालय वाला, उत्तरी पूर्वी भारत जो है ये भी जो आ, आ, क्या है भूकंप प्रोन एरिया है, ठीक है। यहाँ ये ये वाला, ये पश्चिमी हिस्सा जो गुजरात का है ये भी भूकंप वाला है, यहीं बताया गया ना, कच्छ का रन, राजस्थान, सिंध गंगा के मैदान, दक्षिण भारत के कुछ भाग भी इस खतरे के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। किसी भूकंप की शक्ति का परिमाण को रिक्टर पैमाने पर रिक्टर पैमाने पर मापते हैं। अधिक विनाशकारी भूकंपों का रिक्टर पैमाने पर परिमाण जो है सात से अधिक होता है। भुज और कश्मीर में आए दोनों भूकंपों का परिमाण सात सात पॉइंट पाँच से अधिक था। भुज और जम्मू कश्मीर में जो भूकंप आया था उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। इसमें भूकंप से बचाव की बात करी जा रही है कि आ, कभी भी आप अपने मकान का ढांचा सरल रखें, किसी योग्य आर्किटेक्ट और संरचना इंजीनियर से परामर्श करके ही मकान का वो कीजिए। जब भूकंप वगैरह आए तो आप जब बेड पे आप घर में हों तो किसी मेज के नीचे आश्रय ले लें, झटकों के रुकने तक वहीं रहें। ऐसी ऊंची और भारी वस्तुओं से दूर दूर रहें जो आप पर गिर सकती है। यदि आप बिस्तर पर हैं तो उठे नहीं, अपने सिर का तकिए से बचाव करें। यदि आप घर से बाहर हों तो भवनों, वृक्षों और ऊपर जाती विद्युत लाइनों से दूर किसी खुले स्थान को खोजें और धरती पर लेट जाएं, ठीक है। यदि आप किसी कार अथवा बस में हैं तो बाहर ना निकलें, ड्राइवर से कहें कि वो धीरे धीरे किसी खुले स्थान पर भूस्पंदन के समाप्त होने से बाहर निकले, ना कि उससे पहले। तो ये था चैप्टर आज का, ठीक है। चलते हैं दूसरे चैप्टर नंबर 16 पे। Hello friends, a very warm welcome to BodhisattvaPCS। दूसरा चैप्टर है आज का चैप्टर नंबर 16 प्रकाश। प्रकाश के बारे में हम सातवीं कक्षा में भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं। इसमें हम देखेंगे कि प्रकाश प्रकाश वह भौतिक माध्यम है जिससे आ, किसी वस्तु को हमारी आंखें देखने की संवेदना प्राप्त करती हैं, ठीक है। तो वस्तुओं को दृश्य कौन बनाता है? प्रकाश बनाता है। यहाँ पे सातवीं कक्षा का एक सीख दिया हुआ है, लर्निंग्स दी गई हैं कि कोई पॉलिश किया हुआ या चमत्कार चमकदार पृष्ठ दर्पण की भांति कार्य करता है। दर्पण अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की दिशा को परावर्तित परिवर्तित कर देता है। क्या आप बता सकते हैं कि किसी पृष्ठ पर पड़ने वाला प्रकाश किस दिशा में परिवर्तित होता है? तो इसे परावर्तन का नियम जनरेट होता है और इसी के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो ये परावर्तन के एक एक नियम देख लो, इंपॉर्टेंट है।
दर्पण से टकराने के पश्चात मान लीजिए कोई ये दर्पण है, समतल दर्पण रखा हुआ है, तो कोई वस्तु इस पे, कोई प्रकाश इस पे आ, मतलब पड़ती है तो इसे आपतित किरण बोलते हैं। इस समतल दर्पण पर पड़ने वाले प्रकाश को आपतित किरण बोलते हैं और जो परिवर्तन होने के पश्चात जो रे निकलती है उसे परावर्तित किरण बोलते हैं, ठीक है। और इन दोनों के बीच जो लंब खींचा जाता है समतल दर्पण पे, इसे अभिलंब बोलते हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखना, दर्पण से टकराने के पश्चात प्रकाश किरण दूसरी दिशा में परावर्तित हो जाती है। किसी पृष्ठ पर पड़ने वाली प्रकाश किरण को आपतित किरण कहते हैं। पृष्ठ से परावर्तन के पश्चात वापस आने वाली प्रकाश किरण परावर्तित किरण कहलाती है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपने देखा आपतित किरण और परावर्तित किरण क्या होता है। प्रकाश, चूंकि यहाँ पे देखिए इसमें बताया गया है कि प्रकाश किरण का अस्तित्व जो है आदर्शीकरण है, ठीक है, क्योंकि प्रकाश एक साथ एक किरण के माध्यम से नहीं आता है, प्रकाश पुंज आता है। हमें प्रकाश का एक संकीर्ण किरण पुंज प्राप्त होता है जो अनेक किरणों से मिलकर बना होता है। सरलता के लिए हम प्रकाश के संकीर्ण किरण पुंज के लिए केवल किरण शब्द का प्रयोग कहते हैं, करते हैं, ठीक है। अब इसमें बताया गया, देखिए अब यहां से मैं पूरा कंक्लूजन आपको बता देता हूं कि ये आ, आपका ये दर्पण है, समतल दर्पण है, इस पे प्रकाश जो है सेंड किया गया, इस पे थ्रो किया गया, जिसे आपतित प्रकाश बोलते हैं, आपतित किरण बोलते हैं, और ये परावर्तित होके परा, मतलब जो जाती है उसे परावर्तित किरण बोलते हैं, ठीक है। अब इसको मैं लिख देता हूं, आपतित, आपतित किरण, ठीक है, और ये है परावर्तित किरण, ठीक है। इसे इंसिडेंस रे और इसे रिफ्लेक्शन रे बोलते हैं, ठीक है, हिंदी में। अब जो अभिलंब खींचा जाता है ना इन दोनों के बीच, तो परावर्तित आपतित किरण को आई से आपतित और आपतित किरण और अभिलंब के बीच बनने वाले कोण को आई से डिनोट करते हैं, तथा अभिलंब और परावर्तित किरण पे बनने वाले, इनके बीच बनने वाले कोण को आर से डिनोट करते हैं। तो और इसे बोलते हैं आपतित किरण और अभिलंब के बीच बनने वाला कोण क्या बोलता, बोला जाता है, आपतित कोण बोला जाता है। और आपतित अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच बनने वाला कोण जो है परावर्तन कोण बोला जाता है इसे, ठीक है। तो आपतन कोण और परावर्तन कोण सदैव बराबर होते हैं, that means I will be always equal to R, ठीक है। आपतित कोण हमेशा परावर्तित कोण के बराबर होता है, तो ये चीज ध्यान में रखना। इसे मिटा देता हूं ताकि आपको मैं पीडीएफ सेंड करूंगा तो आपको कोई हौच पौच क्रिएट ना हो, ठीक है। इसे आप ध्यान में रख लेना, ठीक है। इसके साथ साथ आप देख रहे होंगे कि आपतन कोण यहाँ पे जो आपतित किरण, अभिलंब और परावर्तित किरण तीनों जो है एक ही समतल में होते हैं, एक ही लाइन में होते हैं। इस चीज को भी ध्यान में रखना, ये भी जो है परावर्तन का एक नियम है। तो ओवरऑल तीन नियम होते हैं परावर्तन को। इसमें यही बताया गया है कि आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है या परावर्तन नियमों में से एक है, ठीक है। इसमें आगे क्या बताया गया है कंक्लूजन, आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब और परावर्तित किरण ये सभी एक ही तल में होते हैं, कि जो मैंने मैं, मैंने बताया वहीं, ठीक है। इसके साथ साथ ये देखिए यहाँ पे आभासी किरणों के बारे में बताया गया है कि देखिए यहाँ पे एक कोई वस्तु है, इससे रे निकलती है। ऑब्वियस मान लीजिए कि हम किसी वस्तु का प्रतिबिंब देखेंगे तो पूरा उसका, उससे रे पास थ्रू होनी चाहिए और प्रकाश जो है हमारे उसका प्रतिबिंब हमारे आइज पे पड़ना चाहिए, तभी हम उस वस्तु को देख पा, देख सकते हैं। तो ये आ, वो कोई वस्तु है, यहाँ से ये प्रकाश ये ए पे और सी पे जो है आपतित होती है और ये परावर्तित हो जाती है। फिर हम अभिलंब खींचते हैं और जहाँ पे ये परावर्तित होती है अभिलंब गिरता है, इसको जब पीछे मिलाते हैं तो ये मिल जाता है। जहाँ पे ये मिलता है यहीं पे इसी प्रकार का जो है ये प्रतिबिंब बनता है ओ का, ठीक है। और चूंकि यह डायरेक्ट आई पे नहीं बनता है तो ये आभासी प्रतिबिंब होता है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखना यही बताया गया है। आगे के क्लासेज में सारा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब वस्तु का बायां भाग दाईं ओर और दायां भाग बाईं ओर दिखाई पड़ता है। इस परिघटना को पार्श्व परिवर्तन कहते हैं। तो पार्श्व परिवर्तन क्या है? जब दर्पण पे किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है तो लेफ्ट राइट दिखेगा और राइट लेफ्ट दिखेगा, ठीक है। अब नियमित और विसरित परावर्तन, तो देखिए कोई जरूरी नहीं है कि जो भी लाइट हम थ्रो करते हैं या लाइट गिरती है वो जो मतलब तल हो, हमेशा समतल हो, मतलब प्लेन हो, कभी खुरदरा भी हो सकता है ना। तो खुरदरा पे जो आपतित किरण गिरेंगी वो हमेशा जो है इधर उधर परावर्तित हो जाएंगी, कोई इधर जाएगा कोई इधर जाएगा, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं अनियमित परावर्तन, या यूं कहें कि इसको बोलते हैं हम विसरित परावर्तन बोलते हैं, ठीक है। जबकि सभी समानांतर किरणें किसी खुरदरे या अनियमित पृष्ठ पर परिवर्तित होने के पश्चात समानांतर नहीं होती हैं, तो ऐसे परावर्तन को विसरित परावर्तन कहते हैं, याद रखिए। लेकिन विसरित परावर्तन में भी परावर्तन के नियमों का सफलतापूर्वक पालन होता है। इसमें भी I will be always equal to R और इंसिडेंस रे और आपका परावर्तित रे और साथ में जो उस पर खींचा गया अभिलंब है, ये तीनों जो हैं एक ही तल में होंगे, ठीक है। प्रकाश का विसरण गत्ते जैसे विषय वस्तु परावर्तित पृष्ठ पर अनियमितताओं के कारण होता है। अगला बताया गया है कि इसके विपरीत दर्पण जैसे चिकने पृष्ठ से होने वाले परावर्तन को नियमित परावर्तन कहते हैं। मतलब जो समतल किरणें यहाँ पे, सॉरी समानांतर किरणें गिरती हैं वो परावर्तन के पश्चात भी समानांतर हो जाती हैं, ठीक है। और ये भी परावर्तन के नियमों का पालन करते हैं अक्षरशः। इसमें बताया गया है कि आपके चारों ओर लगभग सभी वस्तुएं आपको परावर्तित प्रकाश के कारण ही दिखाई देती हैं। क्या हम सभी वस्तुओं को परावर्तित प्रकाश के कारण ही देख सकते हैं? तो जी बिल्कुल, यदि उससे प्रकाश का परावर्तन न हो तो हम उसे देख नहीं, जैसे ब्लैक होल की बात होती है तो ब्लैक होल को हम क्यों नहीं देख देख सकते हैं? क्योंकि वो प्रकाश को भी अपने तरफ ऑब्जर्व कर लेता है, इतनी ज़्यादा ग्रेविटी होती है, उसे रिफ्लेक्शन होता ही नहीं है, तो ब्लैक होल को नहीं देख सकते हैं, ठीक है। तो जो पिंड, इसमें आगे बताया गया कि जो पिंड स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करते हैं उसे दीप्त पिंड कहते हैं, ठीक है। अब इसमें बताया गया है आगे आगे अगला हमारा जो टॉपिक है वह है कि क्या परावर्तित प्रकाश को पुनः परावर्तित किया जा सकता है। जी हाँ बिल्कुल। देखिए आप जब दुकान में जाते हो नाई के पास बाल कटवाने, तो आपका पीछे का बाल हेयर कटिंग कैसा हुआ है, तो इसके लिए क्या करता है नाई, एक पीछे से दर्पण लेके आता है, That means जो रिफ्लेक्शन होता है उसको फिर से री रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। इसे बोलते हैं परिदर्शी बोलते हैं। तो परिदर्शी में दो समतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। परिदर्शियों का उपयोग पनडुब्बियों, टैंकों और बंकरों में छिपे सैनिकों के द्वारा बाहर की वस्तुओं को को देखने के लिए किया जाता है, ठीक है। मतलब परावर्तन का परावर्तन फिर से इसमें हो रहा है परिदर्शी में, ठीक है। अब बहुप्रतिबिंब मतलब जब समतल दो, मान लीजिए दो समतल दर्पण है, उनको भिन्न भिन्न एंगल पे एक दूसरे से चिपका के रखें तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे इसी के बारे में बताया गया है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो समतल दर्पण, दो समतल दर्पण यदि समानांतर रख दिया जाए तो उनके बीच बनने वाले प्रतिबिंब जो है असंख्य प्रतिबिंब होंगे, ठीक है। इस चीज को ध्यान में रखना। एक दूसरे से किसी कोण पर रखे गए दर्पणों के द्वारा अनेक प्रतिबिंबों के बनने की धारणा का उपयोग बहुमूर्तिदर्शी या कैलाइडोस्कोप में भांति भांति के आकर्षण पैटर्न बनाने के लिए किया जाता है। बहुमूर्तिदर्शी को क्या बोलते हैं? कैलाइडोस्कोप बोलते हैं, ठीक है। आप स्वयं भी कैलाइडोस्कोप का निर्माण कर सकते हैं, तो हटाइए, हमें निर्माण करने की आवश्यकता नहीं है। अब इसमें आगे हमारे नेत्रों के बारे में आ, क्या सूर्य का प्रकाश श्वेत है या रंगीन? ऑब्वियस रंगीन है, सात कलर का मिक्सचर है, लेकिन जब ये दोनों, ये सातों कलर मिक्स हो जाते हैं प्रॉपर मात्रा में तो ये वाइट दिखाई देते हैं। हमारे नेत्रों की संरचना क्या है इसके बारे में पढ़ना इंपॉर्टेंट है। नेत्र के बारे में इंट्रोडक्शन कराया गया है कि हमारे नेत्र की आकृति लगभग गोलाकार है। नेत्र का एक बाहरी आवरण सफेद होता है और यह कठोर होता है ताकि यह नेत्र के आंतरिक भागों की दुर्घटनाओं से बचाव कर सके। अब देखिए इसमें ये बताया गया, ये नेत्र का भाग है, ये पीछे तो सारी चीजें हैं, ये रेटिना है, ये प्रकाशिका तंत्र है, ठीक है, लाइट सेल्स हैं, ठीक है, ये परितारिका है, परितारिका को इंग्लिश में आयरिस बोलते हैं, ध्यान में रखिएगा। ये पच्छाभ पेशी और ये कॉर्निया है, ये कॉर्निया जो अगला वाला लेंस होता है ये कॉर्निया है, और ये प्रॉपर हमारा ये लेंस है, ठीक है। तो यही बताया गया है कि परितारिका that means iris नेत्र का वह भाग है जिसमें इसका विशिष्ट, जो किसी इसे मतलब इसका विशिष्ट रंग प्रदान करती है। किसका? मतलब नेत्र का। हम कह सकते हैं किसी व्यक्ति के नेत्र हरे हैं तो वास्तव में उसका आयरिस की रंग ही की ही हम बात करते हैं। परितारिका नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है, that means iris नेत्र पर पड़ने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है, ठीक है। पुतली के पीछे भी एक लेंस होता है, देखिए ये पुतली है, ये वाला, ये जो परितारिकाएं हैं ना, मतलब जो आयरिस है ऊपर और नीचे ये आयरिस है, इसके पीछे एक होल होता है, इसे पुतली बोलते हैं। और पुतली के पीछे जो है यह लेंस की बात कर, करता है, तो जो कि केंद्र में मोटा होता है। अब केंद्र में मोटा लेंस को क्या बोलते हैं? उत्तल लेंस बोलते हैं। आप पहले ही पढ़ चुके हैं, वहीं सातवीं कक्षा की बात कर रहा है। लेंस प्रकाश को आंख के पीछे एक परत पर फोकस करता, फोकस करता है, इस परत को रेटिना बोलते हैं, ठीक है। ये रेटिना इस परत पे फोकस करता है, रेटिना बोलते हैं।
रेटिना पे अनेक तंत्रिका कोशिकाओं का बना होता है रेटिना। तंत्रिका कोशिकाओं द्वारा अनुभव की गई संवेदनाओं को ये जो है दृक तंत्रिकाओं द्वारा, मतलब दृश्य तंत्रिकाओं द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचाता है। और तंत्रिका कोशिकाएं, ये जो प्रकाश तंत्रिका कोशिकाएं हैं, ये दो तरीके की होती हैं, कोन सेल और रॉड सेल टाइप की होती हैं। तीव्र प्रकाश के लिए सुग्राही होती हैं कोन सेल, और जो शालिकाएं होते हैं वो मंद प्रकाश के लिए सुग्राही होते हैं, ठीक है। तो जो कोन सेल्स होते हैं ना, ये तीव्र प्रकाश के लिए सुग्राही होते हैं, और शालिकाएं जो कि रॉड सेल होती हैं वो मंद प्रकाश के लिए सुग्राही होती हैं। और ये सब दो, ये दोनों प्रकार के सेल्स किस में होते हैं, रेटिना में होते हैं, ध्यान में रखना। शंकु रंगों की जो ये शंकु होते हैं कॉन सेल्स, ये रंगों की सूचनाएं भी भेजते हैं। दृक तंत्रिकाओं और रेटिना की संधि पर कोई तंत्रिका कोशिका नहीं होती है, इसे अंध अंध बिंदु बोलते हैं, ठीक है। इस चीज को ध्यान में रखना, बाकी ये सारी चीजें आगे। रेटिना पर बने प्रतिबिंब का प्रभाव वस्तु को हटा लेने के, हटा लेने पर तुरंत समाप्त नहीं होता, ये लगभग सेकंड के सोलहवें हिस्से तक बना रहता है। That means एक बट्टा सोलह सेकंड तक ये विद्यमान रहता है, ठीक है। यदि नेत्र पर प्रति सेकंड 16 या उससे अधिक दर पर किसी गतिशील वस्तु के लिए स्थिर प्रतिबिंब बने तो नेत्र को वह वस्तु चलचित्र की भांति चलती फिरती अनुभव होगी, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, इसमें चलचित्र का कॉन्सेप्ट समझाया गया है जो हम सिनेमा देखते हैं। आगे इसमें बताया गया कि सामान्य नेत्र के द्वारा पढ़ने के लिए सर्व, सर्वाधिक सुविधाजनक दूरी लगभग 25 सेंटीमीटर होती है। अब फिर नेत्रों की देखभाल की बात करी जा रही है कि अपने नेत्र का बढ़िया से ध्यान रखिए। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दिए गए हैं, ध्यान में रखना, यहाँ पूछा जा सकता है। जंतुओं के नेत्र विभिन्न आकृतियों के होते हैं, जैसे केकड़े के नेत्र बहुत छोटे होते हैं, परंतु इनके द्वारा केकड़ा चारों तरफ देख सकता है। इसीलिए यदि शत्रु पीछे से भी उसकी ओर आता है तब भी उसे पता लग जाता है। तितली के बड़े नेत्र होते हैं जो सहस्त्रों छोटे नेत्र से मिलकर बने प्रतिबिंब होते हैं, ठीक है। तो आ, मिलकर प्रतीत होते हैं। तो तितली के नेत्र क्या होते हैं, बहुत सारे नेत्र होते हैं, एक नेत्र नहीं होता है, बहुत सारे नेत्र होते हैं। यह केवल सामने अथवा पार्श्व में ही नहीं बल्कि पीछे भी देख सकती है। उल्लू की बात करी जा रही है, उल्लू भली भांति देख सकता है परंतु दिन में नहीं देख पाता। इसके विपरीत दिन के प्रकाश में सक्रिय पक्षी जैसे चील और गरुड़ दिन में अच्छे प्रकाश देख सकते हैं लेकिन रात में ठीक से नहीं देख पाते। उल्लू के नेत्र में बड़ा कॉर्निया और बड़ी पुतली होती है, ठीक है, पीपल बोलते हैं ना, P U P I L पुतली को बोलते हैं, ताकि नेत्र में अधिक प्रकाश प्रवेश कर सके। इसी के साथ साथ इसे रेटिना में बड़ी संख्या में शालिकाएं होती हैं। उल्लू के रेटिना में बहुत बड़ी बड़ी संख्या में रॉड सेल्स होते हैं, ठीक है। रॉड सेल्स क्या है, ये प्रकाश तंत्र मतलब सेल्स होते हैं, ठीक है। इस चीज को ध्यान में रखना। हमने आगे बढ़ा, क्या चाक्षु विकृति मतलब जिनको आंख नहीं है या ढंग से देख नहीं सकते हैं, क्या वे लोग पढ़ सकते हैं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं ब्रैल लिपि पद्धति के द्वारा, और जिसकी खोज 1821 में हुई थी, लुई ब्रैल ने करी थी। ये खुद क्या थे? ये खुद भी एक दृष्टि बाधित व्यक्ति थे। बस आगे इसमें यही सारी चीज़ें हैं, कुछ ज़्यादा खास तो है नहीं। हमने इसमें देखा आपतन कोण, परावर्तन कोण, अंधबिंदु, ब्रैल, शंकु, कॉर्निया, विसरित या अनियमित परावर्तन, आपतित किरण, आयरिस, कैलाइडोस्कोप, पार्श्व परिवर्तन, परिवर्तन के नियम, पुतली परावर्तित किरण, परावर्तन, नियमित परावर्तन, दृष्टिपटल और शालकाएं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है और आज मैं इसको ख़त्म कर दूंगा। दो चैप्टर का जो भी चैप्टर बचे हुए हैं उसका भी सारांश मैं आपको शाम को प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, और कल से हम नाइन्थ कक्षा की NCERT शुरू कर देंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।